हेलो रोवन कैसे आप सब लोग आई होप आप अच्छे होंगे वेलकम टू अपने कख्षा मेरा नामे ओव और आज की इस वीडियो की सुरुवात मैं अपने लिखी होई एक कविता की कहने का बस इतना मतलब है कि किस्मत हम खुद लिखते हैं और हमारे अंदर ये capability होनी चाहिए कि वो चीज हम खुद लिखे ना कि कोई किस्मत नाम के चीज हमें रोल गए साइद आप बात समझ गए होगे चलिए करते हैं बातचीत आज के इस वीडियो पर देखो भया आज की इस वीडियो में हम पढ़ाने वाले हैं ट्वल्थ physical chemistry का एक सांदार जानदा topic जो की है electro chemistry electro chemistry के अंदर बहुत सारी mystery भया सुरजने वाली है बहुत सारे concept निकलेंगे यहां से बहुत मज़ा आता इस chapter को पढ़ने में numerical based है आराम से समझेंगे और theory भी जितना है उतना ही numerical है ठीक है और इस chapter को पढ़ने में आपको कोई तकलीफ नहीं आएगी क्योंकि इसको समझाने के लिए हमने animation यूज किया है और जहां पर आपको calculations वगरा करानी है वहाँ पर मैंने digital board यूज किया है ताकि interaction भी अच्छा हो पाई जो कि सबसे ज़्यादा जरूरी होता है numerical को करते वक्त I hope आप मेरी बात समझ रहे होंगे और सबसे पहले मैं एक चीज़ बता दू भीया ये electro chemistry के अंदर हम तीन चीज़ें आपको दे रहे होंगे मतलब कि ना ये फुल package होने वाला है यहाँ पर आपको class notes मिलेगा जो class notes होगा उसको लिखने में मैंने 5-6 दिन लगाए है तो मेरे भीया उसको आप एक-एक line एक-एक सब्द पढ़ जाईएगा भरोसा करिए उसको बस print निकालिए print निकाल करके जैसे जैसा आप वीडियो पढ़ते जाएं उस पर mark करते जाएं इस वीडियो को इसी साफ से design किया गया है जैसा कि आपका notes आपको दिया गया है उस notes के अंदर previous year questions 10 साल के डाल दी है तो अलग से previous year question करने की कत्ता ही जरूरत नहीं है मैं जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कत्ता ही जरूरत नहीं है even that NCRT भी पढ़ने की अब जरूरत नहीं है सब कुछ उस notes के अंदर आपको मिल जाएगा और दूसरी सबसे बड़ी चीज़ जो मिलने वाली है वो है NCRT exercise solution उसके अंदर ना 18 question है और उस 18 question को बहुत ही बहतर image यूज करते presentation दे करके अच्छा वाला आपको समझाया गया है तो उसका link भी आपको description में मिलेगा उसको जरूर देखेगा उसको देखने के बाद आपका confidence boost करेगा और कभी भी आपसे इस chapter का कोई भी concept गलत नहीं होगा तो चलिए बातचीत कर लेते हैं अपने इस electrochemistry पर electrochemistry की सुरुवात में हम users पे चर्चा करेंगे तक कि आप ये तो समझो कि जिस चीज को पढ़ने वाले हैं उसका हमारी जिन्दगी में क्या यूज है हम ना पूरी तरह से electrochemistry से घिरे पड़े है सबसे पहला example में आपके सामने प्रस्तुत करूँगा battery का हमारी जिन्दगी पूरी तरह से battery से घिरी पड़ी है जिस video को सूट कर रहा हूँ मैं आपके लिए उस camera में भी battery लगी है इस mic में भी battery लगी है जिस phone से मुझे आप देख रहे हो और ये electrochemistry पढ़ पा रहे हो उसमें भी battery लगी और उस battery का जो concept है वो electrochemistry वाले concept है वही थियोरी है हमारे जो electrochemistry का दिने हम बढ़ते हैं तो पहली चीज तो battery हो गई और battery के एक और बड़ा यूज बताता हूँ एक medical device होती जिसको बोलते है pacemaker pacemaker क्या होता है कि जो हमारा hurt होता है कभी-कभी वो अच्छा function नहीं कर पाता तो उसके लिए उसको लगाया जाता है और उसके अंदर भी battery use होती है तो देख रहे हो जिंदगी को बचाने के लिए भी एक device जो की pacemaker है उसके अंदर भी battery use होती है और वैसे हमारी जिंदगी आसपास और देख लेते हैं है ना जैसे कि आप ले लीजे electric cars Tesla का नाम तो सुनी हुआ है इंडिया की बात कर लें तो Tata Motors आ चुका है उसके भी बहुत सारे electrical vehicles चल रहे है उसमें भी क्या है battery है जिसको आप charge करते हो जिसके थूँ आप चलते हो ठीक है अब इंडिया में भी क्या बन रहे है धीरे धीरे उन ही electric cars के stations बन रहे है दिर दरे आपके आसपास भी वो दिखाई देने लग जाएंगे तो सायद आपको ये समाझ में आया है कि ओ भाई battery का कितना ज़्यादा use होता है अब मैं आपको बताऊंगा एक चीज होती है electrochemistry के अंदर electroplating क्या electroplating electroplating एक method जिससे आप क्या करते हो किसी metal की surface पे एक दूसरी metal चढ़ाते हो वो जो दूसरी metal की layer चढ़ाते है वो जो layer होती है वो बहुत ही sustainable है जल्दी खराब नहीं होती है तो उसकी वज़ा से जो भी आपके घरों में बरतन है वो और बाकी बहुत सारी चीज़ें बहुत आराम से protect की जा सकती है iron के उपर aluminum का layer लगा दो वो भीया iron कभी खराबी नहीं होगा rusting नहीं हो पाएगी और देखो भई एक बात अगर aluminum पे आगे तो मैं आपको बोल देता हूं कि जो हमारा aluminum है वह आपके इसाप से क्या होता है सस्ता है या महिगा है तो आपको कि सर सस्ता है क्योंकि देखो हम देखते देखते हैं अक सा Tiffin Cole के मम्मी क्या देती है रोटियeton देते हैं किसमें लपेट के? इलमुनियम की फाइल में लपेट के देते हैं और सबसे बड़ी बात तो είναι है कि खाने के बाद हम इलमुनियम फाइल फेकते हैं फइकते हैं यहीं से पता चले रही तुम अम्मी कहरी होती अरे ले क्या वहिया उसको अम साफ करेंगी सोकह अगर वह सोंए होती तो क्या क्वेकते नहीं फेकते ना तो तुमें समझमे में रही कि यार आल मुनियम तो बहुत सस्ता है लेकिन गोल तो मेंगा है लेकिन मैं आप से एक चीश कहूंगा कि नैपोलियन के use बहुत कम होते थे उस समय उस समय जो coins बनते थे वो भी gold के बनते थे, aluminum के लिए बनते थे आप कहोगे sir, ऐसा क्या हो गया कि आज की दिन बे इतना ज़ाद मेधा aluminum हमें दिखता है हर तरफ लेकिन हमें gold तो बड़ा मेगा मिलता है ऐसा क्या हो गया है या इसका reason है कि Almonium का extraction आसान कर दिया है Electrochemistry ने Electrochemistry की वज़ा से आज Almonium पाना बड़ा आसान हो गया है इसकी वज़ा से वो चीज बहुत सस्ती दिखते है जो आराम से मिल जाती है वो चीज तो सस्ती हो जाती है ठीक है आई होप अब मेरी बात को पकड़ ले गए होंगे कि आर इलेक्ट्रो केमिस्टी ने तो करीब करीब दुनिया का एक मेजर पार्ट कवर कर रखा है इस चैप्टर को सुरू करें ना उससे पहले में दो टर्म सीखने चाहिए spontaneous reaction and non-spontaneous reaction या इसी को आप बोल सकते हो spontaneous process and non-spontaneous process spontaneous process का मतलब होता है एक ऐसा process जो naturally होता हो जो अपने आफ होता हो उसको spontaneous process कहते हैं जैसे पहाड़ों पर आप जा करके देखेंगे तो वहाँ पर क्या होता है जहरना गिर रहा होता है उपर से नीचे की तरफ क्या आपने पानी को अपने आप कभी नीचे से उपर जाते हुए देखा है नहीं देखा होगा तो इसका मतलब क्या हुआ पानी का उपर से नीचे गिरना एक spontaneous process है अब बात करेंगे non-spontaneous process की एक ऐसा process जो अपने आप से नहीं होता उसके लिए हमें कुछ mechanical force की जरूरत होती है कुछ electrical force या potential difference की जरूरत पड़ती है तो उसको हम क्या बोलेंगे non-spontaneous process बोलेंगे जैसे हमने बोला था कि भाई नीचे से पानी उपर की तरफ नहीं जा सकता तो इसका मतलब यह क्या है non-spontaneous है लेकिन इस process को हम क्या कर सकते है spontaneous में convert करा सकते है जब हम उसके उपर क्या लगा दें force apply करें कोई mechanical force अप्लाई कर दें या electrical energy impose कर दें तो कोई एक non-spontaneous process spontaneous में convert हो सकता है example के तोर पे आप ऐसा ले लें कि घर में मालो यह चिंटू present था चिंटू को उनके ममी ने बोला कि motor से पानी को उपर चड़ाना है तो उसने switch on किया जैसे ही switch on किया motor से जो भी force लगेगा उस mechanical force की वज़ा से पानी नीचे से कहा जाएगा उपर उसके टंकी में भर जाएगा मतलब घर के उपर जो उसके टंकी रखी हुए उसमें भर जाएगा मतलब पानी कहां से गया जमीन के अंदर से निकलते हुए उपर जाकर के भर रहा है इसका मतलब पानी उपर जा सकता है यह process जो कि normally नहीं होता था यहाँ पे हो रहा है तो इसका मतलब एक non-spontaneous process को चिंटू ने mechanical force लगा करके क्या किया उसको करवा दिया इसको क्या बोलेंगे कि हाँ भई यहाँ पे non-spontaneous process हो गया अब हम देखेंगे कि electrochemistry में हम क्या पढ़ने वाले हैं में लिए हमें दो चीज़ें पढ़नी हैं जिसमें से पहली चीज़ देखते हैं कि अगर माली जी एक reaction है A to B जो कि spontaneous है मतलब कि यह खुझ से convert होना चाहता है A, B में तो क्या होगा इस reaction के होने पर क्या होगा chemical energy निकलेगी अब यह chemical energy हम किस तरीके से electricity में convert कर सकते हैं इसके बारे में हम इस chapter में देखते हैं ठीक है तो पहली चीज़ पढ़ लेते हैं The study of production of electricity from chemical energy which is released during the spontaneous chemical reaction यह चीज़ हमने समझ में आ गई दूसरी चीज़ जो हमें देखना होता है इस chapter के अंदर वो होता है कि मालो एक reaction है C2D जो non spontaneous है मतलब कि वो अपने आप से नहीं हो रही है लेकिन यह reaction हमारे daily life के लिए बहुत जरूरी है तो हम क्या करेंगे हम इसके उपर को जोर जबर दस्ती अपलाई करेंगे मतलब हम इस पर क्या करने वाले है electrical energy अगर हम लगा दें या बोले electricity से पास कर दें अगर हम इस पर battery लगा दें तो क्या होगा यह reaction जो कि पहले non spontaneous हुआ करती थी वो भी हो जाएगी तो mainly यह दो चीज़े हमें पढ़ना है इस chapter के अंदर तो second part देखते हैं the use of electrical energy to bring about non spontaneous chemical transformations जो पहले नहीं हो रहा था हम उसको क्या कर रहे हैं by using electrical energy अब हमें कुछ basic definitions आने चाहिए अगर हमें यह chapter समझना है तो आपने 11th में redox chapter देखा था उसी से related कुछ points हमें जरूर सीखना चाहिए अगर हमें electrochemistry समझना है तो मैं यहाँ पर जितने भी terms यूज करूँगा उसको एक बार पहले समझाऊँगा फिर बाद में उसको यूज करूँगा ठीक है चले देख लेते हैं पहला point है oxidation number या oxidation state the total number of electrons that an atom either gains or loses in order to form a chemical bond with another atom is called oxidation number ठीक है अगर कोई atom है वो कितना electron gain करता है या loss करता है वही उसका oxidation number कहलाता है oxidation number से related बस हमें इस chapter में यह दो point जरूरी है पहला point क्या है कि oxidation state of neutral atom और molecule is 0 ठीक है अगर मालीजी हमारे पास क्या दिया है zinc दिया हुआ है जो कि neutral इस पर कोई charge नहीं है तो इसका oxidation number आप क्या लिखोगे या oxidation state क्या लिखोगे 0 लिखोगे copper का क्या लिखने वाले हो 0 लिखोगे H2 दिया हुआ है जब आपको charge atom की बात की जाए तो आप क्या देखेंगे number of charge on it जैसे अगर आपसे पूछा जाए oxidation state of zinc 2 plus तो क्या बोलोगे जो ये positive charges के उपर है वही इसका oxidation state या oxidation number होगा अगर F negative के बारे में पूछा जाए तो ये negative क्या होगा उसका oxidation state या number होगा तो minus 1 हो जाएगा प्लूरीन के लिए और यहाँ पर क्या होगा जिन के लिए plus 2 oxidation number आएगा next हम देखते हैं जो कि है oxidation यहाँ बोला जा रहा है कि loss of electron and increasing oxidation number mainly आप ऐसे समझ सकते हो अगर कहीं पर oxidation number बढ़ रहा है तो हम उसको क्या बोलेंगे oxidation बोलेंगे ठीक है अगर आप बोलो कि loss of electron हो रहा है किसी system में तो उसको हम भी हम क्या बोलते हैं oxidation बोलते हैं जैसे कि यहाँ पर देखिए हमने lithium लिख रखा है lithium में कितने electron है 3 electron माल लिजे कि यह बाहर वाला एक electron क्या हुआ निकल गया अगर यह electron चला जाएगा तो lithium पर कौन सा चार जाएगा positive चार जाएगा ठीक है लेकिन हमने क्या किया यहाँ से एक electron निकाल दिया किसी system से electron का अगर loss हो रहा है तो उस system का oxidation हो रहा है ऐसा बोलते हैं ठीक है अब यहाँ पर देखिए lithium का oxidation number कितना है 0 यह neutral है तो इसके लिए कितना आएगा 0 lithium positive में कितना आएगा plus 1 तो 0 से plus 1 जाना क्या होता है increase in oxidation number इसलिए भी इसको क्या बोलेंगे oxidation बोलेंगे I hope इतनी चीज़ समझ में आए होगी same चीज़ आप यहाँ पर zinc के लिए भी देख सकते हो कि zinc का oxidation number कितना है 0 है इस समय लेकिन यहाँ पर zinc 2 प्लस में plus 2 आ रहा है तो 0 से plus 2 जाना मतलब increase in oxidation number तो इसको क्या बोलेंगे oxidation बोलेंगे second time में reduction reduction का मतलब होता है घटना क्या घटना यहाँ बोला जा रहा है oxidation number अगर किसी भी atom का oxidation number घट रहा है तो हम बोलेंगे उस atom का reduction हो रहा है जैसे देखे एक्जांपल के तोर पे fluorine ले ले लेते हैं ठीक है fluorine में अगर हम एक electron डाल दें बाहर से एक electron लाकर के इसके अंदर डाल दें तो fluorine क्या बन जाएगा f negative बन जाएगा f negative है तो इसके लिए oxidation number कितना आएगा minus 1 यहाँ कितना है 0 तो 0 से minus 1 यह क्या हो गया घट गया ना number तो इसको क्या बोलेंगे reduction बोलेंगे ठीक है तो gain of electron हम इसको क्या कर रहे है electron दे रहे हैं इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे reduction बोल रहे है same way में copper 2 plus अगर हमने इसको 2 electron दे दिया इसका मतलब ने क्या किया reduction करवा दिया अगर आप इससे देखना चाहो तो यह पहले क्या था plus 2 यह था 0 तो plus 2 से 0 जाना reduction of oxidation number है या decreasing of oxidation number है इसलिए इस process को इस reaction को हम क्या बोलेंगे कि यहाँ पे reduction का process हो रहा है अब next पे आते हैं जो की है electrolyte electrolyte होता क्या है a solution that contains ions is called an electrolyte simple सी बात है एक solution जिसके अंदर क्या present हो ions present हो हम उसको electrolyte बोलते है clear है जैसे कि आप देख सकते हो example of cuso4 इसके अंदर हमने क्या किया है copper sulfate बना रखा है तो वो तूट जाएगा copper 2 plus में अन sulfate में तो इसके अंदर क्या present होंगे ions present होंगे किसके ions present होंगे copper 2 plus क्या ion present होंगे और sulfate क्या ion present होंगे clear है यहाँ पे एक चीज़ दिखा गया है कि electrolyte is an ionic conductor बाई जब इनके अंदर ions present होंगे तो हम उसको क्या बोलेंगे ionic conductor बोलेंगे conductor इसलिए बोलेंगे कि अगर हम इससे electricity pass करेंगे तो निश्ची दरूप से conduction वहाँ पर हो जाएगा लेकिन यह conduction करेगा काउन यह ions करेंगे इस वज़ा से electrolyte क्या होता है एक ionic conductor होता है next हम दिखते हैं जो कि है electrode electrode क्या होता है surface at which oxidation or reduction takes place इसको क्या कहते हैं electrode बोलते है active electrode उसको बोलते है जब वो surface तो देता ही देता है उसके साथ वो खुद reaction में involve हो जाता है तो उसको बोलते है active electrode जैसे copper और zinc का electrode active electrode है ये reaction में participate कर सकते हैं और करते भी है clear है अब second type का electrode देखते हैं जो कि inert electrode inert सबसे समझ में आ रहा है कि वो क्या है reaction में involved नहीं होता वो सिर्फ surface provide करता है कि भाई जो भी reaction करवानी हमारे उपर कर लो लेकिन मैं reaction में नहीं involved होंगा clear है okay metals like platinum and gold are used as inert electrode they do not participate in the reaction but provide their surface for oxidation reduction reactions for the conduction of electrons ठीक है मतलब को मिला कि आप बोल सकते हो कि electrode एक ऐसा surface है जिस पर आप conduction of electrons करा सकते हो मतलब electrons को move करा सकते हो oxidation करा सकते हो reduction की process करवा सकते हो ठीक है अगर active की बात करोगे तो वो खुद involved हो जाएगा reaction के अंदर inert की बात करोगे तो वो सिर्फ surface देगा और reaction में involved नहीं होगा अब next देखते है next चीज़ है redox reaction क्या होती है redox में देखे लिखा है redox red मतलब reduction ox का मतलब होगया oxidation मतलब एक reduction oxidation वाली reaction को हम क्या बोलते है जिंक 2 प्लस में जा रहा है अगर जिंक को जिंक 2 प्लस में जाना है तो उसको क्या करना पड़ेगा 2 electron loss करना पड़ेगा लेकिन अगर copper 2 प्लस को copper में जाना है तो वो 2 electron क्या करेगा gain करेगा जो 2 electron ये loss करेगा वही 2 electron ये receive कर लेगा तो यह reaction हो भी जाएगी तो देखें यहाँ पर हो रहा oxidation यहाँ पर क्या हो रहा reduction इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे redox reaction बोलेंगे next point है electrode potential electrode potential क्या होता चलिए देखते हैं यहाँ पर अगर माल लीजे हमने एक क्या लिया है metal लिया ठीक है इनके बीच में एक potential difference आता है और इसी potential difference को इस electrode का electrode potential बोलते हैं potential difference between metal and electrolyte is called electrode potential electrode potential को हम example से समझेंगे हमने आप एक बीकर लिया है और उस बीकर में जिंक SO4 डाल दिया है जिंक SO4 में हमने जिंक की rod डाल दी क्योंकि हमने अभी पढ़ा definition में कि जो metal आप लेंगे उसी metal का metal salt भी होना चाहिए उसी में आपको metal dip करना है ऐसा करते ही क्या होता है जिंक के अंदर एक tendency होती है कि जिंक के rod के जो atom होते हैं वो निकल करके solution में जिंक 2 प्लस में जाने लग जाते हैं ऐसा करते वक्त वो दो electron जो है rod के उपर छोड़ जाते हैं अभी हमने सिर्फ आपको एक atom के लिए ऐसी बात बताई कि जिंक जो है जिंक 2 प्लस में convert हो रहा है लेकिन जिंक की rod के बहुत सारे atom ऐसा कर रहे होंगे कि वो खुद निकल करके कहा जाएंगे electrolyte में और अपने आपको जिंक 2 प्लस बना देंगे और हर बार वो दो electron rod के उपर छोड़ करके जाएंगे तो इस तरीके से जो rod होती है वो negatively charge हो जाती है उस negatively charge जिंक के किनारे किनारे positive charge of जिंक आकर के लग जाता है तो इस तरीके से electrolyte में positive charge दिखता है और आपके rod पर negative charge दिखता है तो इस positive और negative charge के बीच में जो potential difference create होता है उसी potential difference को electrode potential of जिंक बोलते हैं अगर यहाँ पर हम कोई और metal लेंगे तो उसको उस metal का electrode potential बोलेंगे electrochemistry के basic को clear करने के लिए हम तीन experiment की बात करेंगे जो की बहुत basic experiment है उसका समझ में आना बहुत जरूरी होता है चलिए first experiment के बात करते हैं first experiment में हम एक beaker लेते हैं उस beaker में हम blue color का solution लेते हैं जो की copper sulfate का solution होता है copper sulfate का जो यह blue color होता है उसका region होता है presence of copper 2 plus iron इसमें हम जब zinc की rod डालते हैं बहुत पतली सी rod डालते हैं तो क्या होता है कि zinc की rod थोड़ी time के बाद खतम होने लग जाता है और दूसरा change जो देखने को मिलता है इस experiment में वो क्या होता है कि जो आपका blueish solution होता है धिरे धिरे वो fade होने लग जाता है या blue colorless की तरफ बढ़ने लग जाता है थीक है तो हमने अभी बोला था कि ये blueish solution का reason क्या था copper 2 plus का present होना अगर कहा जाए कि वो colorless हो रहा है इसका मतलब वहाँ पर concentration of copper 2 plus क्या हो रहा है कम हो रहा है zinc की rod जो की solid था वो धिरे धिरे क्या हो रहा है खतम होने लग जा रहा है तो इसका मतलब zinc solid जो था वो solution के अंदर जा रहा है और किस form में जाएगा zinc 2 plus के form में जाएगा तो यहाँ पर एक reaction समझ में आ रही है कि zinc जो solid था वो convert हो रहा है zinc 2 plus में और जो copper 2 plus एक्वस प्रजेंट था वो जा रहा है copper में finally हम एक reaction समझ पाते हैं कि भाई जब zinc solid को copper sulfate के साथ मिलाते हैं तो हमें क्या मिलता है जड़े निलता है और copper मिलता है इसका मतलब zinc क्या कर रहा है copper sulfate से copper को हटा दे रहा है इसी वज़ा से वहाँ पे colorless हो रहा है आपका solution और zinc भी खतम हो रहा है लेकिन एक बात सोचो कि अभी हमने जो चीज समझी है वहाँ पे electron involve हो रहा है जब हम ये बोलते हैं कि zinc जो है zinc two plus बना रहा है तो दो electron निकाल रहा होगा और जब हम ये बोल रहे हैं कि copper two plus जो है copper में जा रहा है तब वो दो electron receive कर रहा होगा भाई ये जो electron घूम रहे हैं क्या हम इस electron को wire में उतार पाएंगे क्या अगर आप इस electron को wire में लेकर के नहीं आ पाएंगे केवल इस solution के अंदर ही वो present रह जाएगा तो कभी भी हम electricity generate नहीं कर पाएंगे इसका मतलब इस experiment में हमें कहीं भी electricity बनते हुए नहीं दिख रही है थोड़ा सा भी current बनता हुआ नहीं दिख रहा है क्योंकि जो भी process हो रहा है सिर्फ solution के अंदर है जब तक हम wire के अंदर electron का movement नहीं कराएंगे हमें current नहीं मिलेगा अब हम experiment 2 देखते हैं experiment 2 में experiment 1 की थोड़ी सी जो कमी थी उसको हम दूर करने की कोसिस करेंगे उसके लिए हमने थोड़ा सा दिमाग लगाया कि देखो भाई पहले की तरह हम नहीं करेंगे कि हमने एक बीकर लिया उसमें copper sulfate लिया उसमें हमने zinc की rod डाल दी ठीक है अब हम ऐसा नहीं करने वाले हम क्या करेंगे दो बीकर लेंगे ठीक है यह जो दो compartment हमने बनाए इसको हम bolt meter के तरू क्या कर रहे है connect कर रहे है जब हम connect करते हैं तो हम देखते हैं कि bolt meter में तो थोड़ा सा deflection आ रहा है अगर deflection आ रहा है इसका साफ मतलब है कि कहीं ना कहीं current तो flow हुआ है अब हमें यह explain करना है कि आखिर कर यह bolt meter के अंदर deflection कैसे आता है यहाँ पर current क्यूं बह गया यह electron का flow कैसे हो गया यह चीज हम यहाँ पर समझेंगे तो इसको समझने के लिए हम पहले zinc की जो compartment है उस पर focus करेंगे होता क्या है कि zinc की rod को जब हम zinc sulfate में डालते हैं तो zinc की rod से एक zinc निकलता है मतलब zinc का atom निकलता है कहां जाता है zinc two plus के form में solution के अंदर जाता है और ऐसा करने पर उसको दो electron निकालने पड़ेंगे और वो दो electron कहां छोड़ कर आता है उसी zinc की rod पर छोड़ कर आता है अभी मैंने सिर्फ एक atom की बात की ऐसा बहुत सारे atom कर रहे होंगे ऐसा करने पर क्या होगा कि जो zinc की rod होगी वो धीरे धीरे क्या होगी पतली होने लग जाएगी क्योंकि इसके atom निकल निकल करके कहां आ रहे हैं solution के अंदर आ रहे हैं और solution में zinc two plus का क्या होगा charge बढ़ता जाएगा और क्योंकि electron के बीच में रिपलसन होता है तो यहां पर electron के रिपलसन की वज़ा से यह electron इस wire में flow करते हुए copper वाले compartment में जाएंगे और copper की rod पर फैल जाएंगे मतलब ऐसा बोल सकते हो कि zinc की rod से electron निकलते हैं और copper वाली rod पर जा करके पूरी तरह से फैल जाते हैं इसका मतलब क्या हुआ कि अगर इस पर electron पहुँच रहे हैं किस पर copper की rod पर तो उसके electron की वज़ा से जो copper sulfate के अंदर Cu2 प्लस प्रजंट था वो क्या करेगा electron लेने के चकर में उस rod की तरफ बढ़ेगा अगर rod की तरफ जाएगा तो copper 2 प्लस को दो electron मिलेगा और इस copper की rod पर ये जो आपको atom solution के अंदर दिख रहा होता है वो उसके उपर जाकर के चिपक जाता है neutral होकर के मतलब copper as a atom जाकर के copper की rod पर चिपक जाता है तो क्या देखने को मिलता है कि जो copper की rod होती है वो धीरे-दीरे मोटी होने लग जाती है क्योंकि इस पर solution से निकल निकल करके copper 2 प्लस इसके उपर चिपक जाते है लेकिन यहाँ पर जो zinc की rod होती है वो धीरे-दीरे पतली होने लग जाती है तो इस तरी के समको एक electron का flow मिलता है जहाँ पर electron zinc से चलते हुए copper के compartment की तरफ बढ़ते है और बीज में bolt meter मिलता है इसलिए थोड़ा सा deflection उसको सोक कर देता है लेकिन क्या यह current लगातार बहते रहेंगे जबावे नहीं भाई जब circuit ही complete नहीं है तो बस एक बार electron flow हो सकता है दुबारा नहीं ऐसा काम हो पाएगा इसलिए एक बार सिर्फ deflection मिलता है बार बार यहां नहीं मिलता चले experiment 3 की बात करेंगे experiment 3 में हमें यह सोचना है कि आखिर कर हम circuit को कैसे complete कर सकते है electron के flow को लगातार कैसे बनाए रख सकते हैं उसके लिए हमें एक जुगाड सूचता है तो हम उसको उस जुगाड का नाम रखते हैं salt bridge यह जो salt bridge होता है यह यू आकार का एक tube होता है इस tube के अंदर अगार-अगार paste भरा होता है और इस paste को मिलाते हैं caseal electrolyte के साथ आप caseal ले सकते हो NaCl ले सकते हो इस जुगाड को हम अब यूज करेंगे experiment 2 के अंदर जो जो experiment 2 में था वो same process हम रखेंगे बस हम जिंक और copper के compartment को connect कर देंगे by salt bridge bridge का कामी क्या होता है दो लोगों को जोड़ दोना दो सिरों को जोड़ देना तो उसने क्या किया compartments को connect कर दिया इस तरीके से ये salt bridge हमने जिंक और copper के compartment के बीच में लगा दिया clear है जैसे ही ये salt bridge लगाते हैं हम ये देखते हैं कि हमारे bolt meter में लगातार deflection maintain रहता है इसका मतलब यहाँ पर लगातार electron का flow चल रहा है आप या इसको बोल सकते हो क्योंकि electron flow को हम ही क्या बोलते हैं current बोलते हैं उसके उल्टे direction में current बह रही होती है अब हमें ये explain करना है कि आखिर कर इस salt bridge ने ऐसा क्या कर दिया कि bolt meter में लगातार deflection आ रहा है ये जो लगातार current इसमें बह रहा है इसको हम समझते हैं electro neutrality principle से नाम सुनने में थोड़ा आजीव लग रहा है लेकिन बहुत छोटी सी चीज है देखिए क्या हो रहा था कि zinc निकल करके zinc two plus के form में solution में आ रहा था इसका मतलब क्या हुआ पहले ही zinc वाले compartment में जो solution था वहाँ पर zinc two plus तो present ही था लेकिन अब लगातार और zinc two plus आते जा रहे हैं तो zinc two plus की concentration क्या होगी वहाँ पर बढ़ती जाएगी अगर zinc two plus की concentration बढ़ती जाएगी इसका मतलब solution में खूब सारा positive चार जा जाएगा इसका मतलब वो अब neutral नहीं रहा भाई वो पहले zinc sulfate के form में था तब तो वो neutral था लेकिन अब खूब सारा zinc two plus आपने बढ़ा दिया इस वज़ा से इसका solution कैसा हो गया positive हो गया solution के इसी positive को कम करने के लिए हमने salt bridge में electrolyte डाल रखा था zinc compartment में जैसे ही zinc two plus iron का concentration बढ़ता है मतलब positive charge बढ़ता है तुरंत ही salt bridge बोलता है भाई chlorine भाई तुम निकल करके जाओ और इस positive charge को कम कर दो तो सोचो कि chloride iron जब आएगा और जब जडन two plus से मिलेगा तो उसको neutral कर देगा तो उसके उस compartment में क्या हो जाएगा neutrality maintain हो जाएगी तो आप इसी को बोलते हो कि यहाँ electro neutrality principle की वज़ा से salt bridge के अंदर से chloride iron निकल करके कहा आ जाता है जिंग की compartment के अंदर आ जाता है और जिंग का compartment neutral हो जाता है क्योंकि जिंग की compartment में लगातार जिंग two plus iron बढ़ते जाएगे तो उसमें क्या होगा chloride iron भी आता जाएगा तो इस तरीके से एक flow बन जाएगा अभी हमने सिर्फ जिंग compartment को देखा था अब हम बात करेंगे copper compartment के बारे में देखे, copper compartment में क्या हो रहा था copper के compartment में copper two plus लगातार copper की rod पर जाकर के बैट रहे थे neutral हो रहे थे तो इसका मतलब क्या हुआ जब copper two plus चला जाएगा तो इसमें सिर्फ सल्फेट आयन बचेंगे किसमें? इसके में हमने जो solution भर रखा था वो ठीक है? इसके electrolyte में concentration of sulfate आयन बढ़ने लग जाएगा इसका मतलब ये negatively charged होने लग जाएगा अगर ये negatively charged होने लग जाएगा अब electro neutrality maintain करने के लिए salt bridge बोलेगा भाई K plus ऐसा करो तुम इनके solution में घुच जाओ जब K plus इनके solution में आएगा जहाँ पर sulfate पहले से ही present था तो इन दोनों के बीच में क्या होगा? गड़ बंदन होगा जिसकी वज़ा से electro neutrality maintain हो जाएगी साथ आपको समझ में आ रहा होगा कि salt bridge क्या करता है? तो आप बोल सकते हो कि वो electron की neutrality maintain करता है या positive या negative charge का balance बनाए रखता है जहाँ कहीं भी negative charge जादा हो जाता है वहाँ वो positive charge भीज देता है और जहाँ कहीं भी positive charge जादा हो जाता है वो वहाँ पर negative charge भीज देता है एक बार हम current के flow की direction देख लेते हैं electron हमारे यहाँ negative से चलते हैं और positive terminal की तरफ जाते हैं अगर electron का flow ऐसा होगा कि वो negative से चलके positive की तरफ जाएंगे तो current क्या होगा? positive से negative की तरफ flow करेगा इसका मतलब current copper की तरफ से zinc की तरफ flow करता है अब हम बात कर लेते हैं अखिर कर यह electron के flow होने के या current के लंबे time तक बहने के पीछे जो circuit का completion था वो कैसे हुआ? देखिए electron चलते हैं zinc से वो जाते हैं wire में wire के थूँ जाते हैं वो copper वाली rod पे तो यहाँ तक तो electron चलते हैं ठीक है? क्योंकि electron हम इसा क्या होंगे metallic conductor के उपर ही चल पाएंगे वो solution के अंदर तो चलेंगे नहीं solution के अंदर क्या चलता है? आइंस चलता है ठीक है? अगर हम आइं के movement की बात करें तो यहाँ पे copper 2 plus जो है copper की rod पे जाकर के बैठता है और salt bridge जो है उसकी तरफ क्या भेजता है? K plus भेजता है और CL negative है दूसरे वाले compartment में जहाँ पर खूब सारा zinc 2 plus बढ़ रहा था तो देखें यहाँ पर zinc 2 plus निकल रहा था तो उसकी तरफ के अभी यह क्लूराइड आइन जहाँ पर copper sulfate में copper 2 plus की concentration घट रही थी वहाँ बढ़ गया concentration of K plus given by salt bridge तो इस तरीके से हाँ पर ions और electrons मिलकर के circuit को complete कर देते हैं बस आपको एक चीज यहाँ पर आद रखने है कि हमारे ions जो होंगे वो solution के अंदर घूमेंगे लेकिन जो हमारे electrons होंगे वो circuit के अंदर जाएंगे wire के अंदर जाएंगे और electrode के उपर ही present रहेंगे तो इस तरीके से हमारा circuit complete हो जाता है और हमारे voltmeter में deflection लगातार बना रहता है अब हम देखेंगे galvanic cell या voltaic cell क्या होता है जो ये combination आपको दिख रहा है इसी combination को हम galvanic cell या voltaic cell कह सकते हैं यहाँ जिंक की जगा पे कोई और metal हो सकता है और copper की जब पे कोई और भी metal हम ले सकते हैं तो इस तरीके का कोई भी example क्या कहलाएगा galvanic cell कहलाएगा लेकिन galvanic cell की condition ये है कि जब दो electrode connect किये जाएं और यहाँ पर electron का flow अपने आफ होने लग जाए current का flow अपने आफ होने लग जाए तो उसको हम galvanic cell बोलेंगे मतलब यहाँ पर chemical energy किसमे convert हो जाए electrical energy में convert हो जाए या electricity में convert हो जाए तो हम उसको बोलेंगे galvanic cell इस combination को बोलेंगे इस system को बोलेंगे galvanic cell जहाँ पर chemical energy किसमे convert हो रही हो electrical energy में convert हो रही हो क्योंकि यह combination जो है वो galvanic cell का एक example है तो हम यहाँ पर एक चीज कह सकते हैं कि देखो भाई जिसको हम anode बोल रहे हैं वहाँ पर zinc जो है oxidize हो रहा है इसका मतलब anode पर हमेशा क्या होता है oxidation होता है इस बात को याद रख लें कि anode पर हमेशा oxidation होता है और cathode पर हमेशा reduction होता है और यह anode और cathode किसको बोला जाएगा galvanic cell में जो negative electrode होगा उसको हम anode बोलते हैं और जो positive electrode होगा उसको हम cathode बोलते हैं इसका first point देखते हैं जहाँ पर लिखा है oxidation at anode and reduction at cathode जो आपका anode होगा वो negatively charged होगा और जो cathode होगा वो positively charged होगा लेकिन ऐसा कहां होगा ऐसा galvanic cell या voltaic cell में होगा अब हम बात करेंगे use of salt bridge की salt bridge का क्या use है अभी हमने देखा था कि जो salt bridge होता है वो compartments को connect करता है जो anodic compartment है और जो cathodic compartment है उन दोनों को connect करने का काम करता है salt bridge की वज़ा से ही cell circuit complete हो पाती है और ये current जो है इसमें flow हो पाता है second point पर आते हैं it maintains the electrical neutrality within the internal circuit इसको मैं अच्छे से समझा चुका हूँ third point पर आते हैं it prevents diffusion of solution from one compartment to another compartment यहां का solution कभी भी salt bridge के थुरू इस वाले compartment में नहीं आएगा और यहां का copper sulfate कभी भी इस वाले compartment में नहीं आएगा ऐसी हमने बिवस्था कर रखी होती है salt bridge के अंदर ठीक है तो यह तीन इसके main use हैं जो यहां पर हमें देखने को मिले हैं next point is representation of cell अब भाई हर बार तो हम यतना बड़ा बड़ा figure तो बनाएंगे नहीं तो वो salt bridge को represent करेगी किसके इस salt bridge के क्योंकि यह double line किसको represent कर रहा है salt bridge को represent कर रहा है इसका मतलब हमें cell का notation बनाना है तो वहां पर आपको एक bridge बनाना है bridge के left side में anode बनाना है और right side में आपको kathod बनाना है अगर आपको याद करने में कठिनाई हो रही हो तो मैं इसको simplify कर देता हूँ सिर्फ आपको बोलना है A, B, C क्या बोलना है A, B, C A का मतलब हो गया Anode ठीक है And B का मतलब Bridge C for Cathode Simply आपको याद हो गया A, B, C से हमें Cell Representation बनाना होता है अब हम थर्ड पॉइंट पे आते हैं Single Line Represents the Face Boundary यह Face Boundary सब्द का मतलब समझते हैं देखे यहाँ पर Jink का जो Rod आपको दिख रहा है यह Jink की Rod कैसी होती है Solid होती है ठीक है इसको हमने कहाँ पे Dip कर रखा है Equus Solution में Dip कर रखा है मतलब यह Liquid है तो Solid और इस Liquid के बीच में जो Boundary है उसको बोलते हैं Phase Boundary और उस Phase Boundary को Single Line से Represents किया जाएगा जब हम Cell का Represents बना रहे होंगे तो सिर्फ यह 3 पॉइंट से हम Cell को Represents कर सकते हैं हमें हर बार इतने बड़े Figure बनाने की जरूरत नहीं होती अब हम पहले देखते हैं कि Daniel Cell क्या होता है देखो अगर किसी भी Galvanic Cell को इस तरीके से डिजाइन किया जाए कि वहाँ पर जिंक जो है अनोड बन जाए और कॉपर जो है कैथोड बन जाए तो उस Galvanic Cell को Daniel Cell कहते हैं और अब तक हम इसी combination को पढ़ते आए हैं तो इसका मतलब जो यह Galvanic Cell लिखा गया है यही Daniel Cell है अगर मैं आपसे बोलूँ कि Daniel Cell का representation समझाईए कैसे लिखेंगे उसको चलिए लिख करके देख लेते हैं representation बनाने के लिए simply हमें A, B, C लिख करके करना चाहिए तो oxidation की जो reaction है वो bridge के इस side होगी जो reduction की reaction है वो bridge के इस side होगी ठेक है यहाँ पर zinc की rod को G204 में डाला गया है तो इसको कैसे लिखेंगे zinc solid फिर हम बनाएंगे phase boundary फिर लिखेंगे G204 क्योंकि यह क्या है aqueous तो aqueous और solid के बीच में क्या होगा phase boundary होगी फिर हमने एक half cell लिख दिया half cell लिखने के बाद हमें क्या बनाना पड़ता है bridge बनाना पड़ता है तो हमने यहाँ पर bridge बना दिया फिर इसके बाद हम इस half cell की बात करेंगे जिसमें हमें दिख रहा है कि copper sulfate है तो हम लिखेंगे copper sulfate ठीक है यहाँ पर लिखेंगे copper sulfate यहाँ पर aqueous फिर phase boundary बनाएंगे और phase boundary बनाने के बाद यह phase boundary किसके साथ है copper के साथ है तो इस तरीके से cell combination हमारा पूरा हो जाता है कि zinc solid फिर phase boundary जड़ने सो 4 aqueous फिर हमें बनाना पड़ता है salt bridge फिर cuso 4 aqueous इसके बाद हम बनाएंगे phase boundary फिर copper जो यह notation दिया गया यही इस cell का representation है ठीक है इसको और अच्छे तरीके से ऐसे बोल सकते हो कि देखो भाई zinc solid किसमे जा रहा है zinc 2 plus में जा रहा है और यहाँ पर copper 2 plus किसमे जा रहा है copper में जा रहा है इसका मतलब जो हमने cell representation बनाया वो obviously सही है अब अगर आपको cell का representation दिया जाए तो इस cell representation से हम क्या-क्या ग्यान पा सकते है मतलब हम यहाँ से क्या-क्या पता कर सकते है वो चीज हम देख लेते है पहले cell reaction में हमारा दिमाग जाना चाहिए ब्रिज के जो left side में लिखा गया है वो anode पर reaction होती है और अधर जो होता है वो reaction cathode पर होती है मतलब cathodic compartment इधर है और anodic compartment left side में है हमें यह देखना है कि यहाँ पर कौन सी reaction हो रही है तो देखे जिंक solid किसमें convert हो रहा है जिंक 2 plus में convert हो रहा है मतलब यहाँ पर oxidation हो रहा है इस वजह से इस वाले half cell को क्या बोलेंगे oxidation half cell बोलेंगे और oxidation कहाँ पर होता है anode पर होता है इस तरीके में समझ में आया कि इस side में जो reaction होने वाली है वो oxidation reaction होगी और यह reaction कहाँ पर होगी anode पर होगी अब आते हैं राइट साइड में राइट साइड में अगर हम देखे तो हाँ पे copper 2 प्लस किसमें जा रहा है copper solid में इसका मतलब यहाँ पे reduction हो रहा है और reduction हमेशा कहा होता है कैथोड पर होता है अगर आपको इतनी कहानी याद ना हो रही हो तो मैं आपको एक trick के माध्यम से पूरा याद करा देता हूँ simply आपको bridge देखना है bridge के left side में आपको क्या लिखना है loan इससे सारी समस्या solve हो गई देखे क्या यहाँ पर L for left O for oxidation A for anode ठीक और N for negative N for negative इसका मतलब क्या हुआ कि galvanic cell में left side में bridge के left side में जो चीज लिखी गई है वो oxidation की reaction है और oxidation की reaction anode पर होती है और anode कैसा होता है negative होता है तो यह चार fact आपको सीधा याद होगे कि left side में oxidation oxidation कहा होता है anode पर anode का sign क्या होता है negative आप सुझों कि इस वाले side के बारे में तो आपने कुछ बताया नहीं अगर यह left है तो यह क्या हो जाएगा right हो जाएगा अगर यहाँ पर O है मतलब oxidation है तो यहाँ पर reduction हो जाएगा अगर यह anode है तो यहाँ पर क्या होगा net cell reaction के लिए हमें दोनों half cell की reactions को जोड़ना पड़ता है तो देखिए reactant side में इधर क्या है zinc solid और इधर क्या है copper 2 plus तो दोनों चीज़ हमने लिख दी plus क्या लिखेंगे दो electron क्योंकि यह वाला दो electron next product side में देखें तो क्या दिखेगा zinc 2 plus और यहाँ पे zinc 2 plus है यह copper solid तो यहाँ पे copper solid है लेकिं यहाँ देखे zinc 2 plus के साथ क्या था दो electron तो इधर भी दो electron पहले भी हम इधर दो electron लिख चुके हैं तो यह दो electron दो electron एक दूसरे से cancel out हो जाएंगे और हमें क्या मिलेगा यह net cell reaction मिलेगा तो इस तरीके से हमने यह देखा कि आप किसी figure को किस तरीके से cell में represent कर सकते हैं दूसरा हमने यह सीखा कि अगर आपको cell notation दिया जाए तो इस cell notation से आप किस तरीके से net cell reaction लिख सकते हैं अब मैं electrode potential के representation के बारे में पढ़ना है इसको हम दो तरीके से represent कर सकते हैं पहला representation होता है oxidation potential के थ्रू और दूसरा representation होता है reduction potential के थ्रू oxidation potential में यहाँ पर आपको oxidation के process दिखती है इस वाले part में हम reduction के reaction देखते हैं देखें यहाँ पर क्या हो रहाँ जिंक से Gynk 2 प्लस बन रहा है एक phase boundary बनानी होती है तो हमें यहाँ पे समझ में भी आता है कि देखो भाई जिंक किसमें जा रहा है जिंक 2 प्लस में इसका मतलब oxidation हो रहा है तो यह जो representation है यह oxidation potential का representation होगा अगर मैं बूलूँ कि हमारे पास जिंक 2 प्लस है और वो जिंक में convert हो रहा है उसके लिए representation बनाईए तो आपको लिखना चाहिए पहले यह लिखना चाहिए क्योंकि potential लिख रहे है फिर हम लिखेंगे कि हमारे पास जिंक 2 प्लस था वो convert हो गया जिंक में तो यह जो चीज होगी यह क्या होगी reduction potential होगी चले next point देखते हैं जहां पर लिखा है कि if concentration of iron is unity then electrode potential is called standard electrode potential अगर आपके electrolyte की concentration क्या आ रही है unity आ रही है जैसे one molar आ रही है तो हम electrode potential को ही standard electrode potential बोलेंगे अगर E not लिखा है तो वो क्या होगा standard electrode potential को represent करेगा अगर simple E लिखा है तो वो सिर्फ electrode potential को represent करेगा IUPAC के convention के हिसाब से standard reduction potential जो होता है वही standard electrode potential होता है मतलब हमारा main survey सरवा कौन है यह है standard reduction potential हम इसको थोड़ी सी कम अहमियत देते हैं लिख को ज़्यादा अहमियत देते हैं क्योंकि IUPAC के हिसाब से एक ही चीज को दो बार represent करने से अच्छा है कि हम एक को क्या मान ले standard मान ले एक में ही हम पढ़ाई करें समझें उस चीज को तो समझना क्या होगा हमारे लिए आसान होगा चलिए next हम बात करेंगे cell potential की कि cell potential क्या होता है potential difference between two electrodes of a cell is called cell potential एक cell में क्या होता है cathode होता है और anode होता है इनके electrode potential के बीच में जो potential difference आएगा उसी potential difference को cell का cell potential बोलते हैं अगर हमें उसको calculate करना है तो हम कैसे निकालते हैं E cell is equal to E of cathode minus E of anode इसका मतलब हमें याद रखना है कि E cell is equal to C minus A cathode minus anode ठीक है cell के representation में cathode कि side होता है right side होता है और anode की side होता है left side होता है तो कभी-कभी आपको ऐसा भी formula मिलेगा कि E R minus E L ठीक है cathode पर कौन सी reaction होती है reduction की reaction होती है तो आपको लिखा मिल सकता है कि E reduction minus E oxidation क्योंकि anode पर क्या हो रहा होता है oxidation हो रहा होता है ठीक है अगर माल लीजे यह जो आपने electrolyte लिया है उसका concentration क्या है unity है one आ रहा है तो इसमें जहां पर E ही लिखा है सिर्फ वहाँ पर आप E naught लिख देंगे हर जगा तो क्या हो जाएगा वो standard electrode potential बन जाएगा उस तरीके से आप cell का standard electrode potential भी calculate कर सकते हो तो E naught cell किसको represent कर रहा है cell का standard electrode potential बता रहा है तो E naught cell is equal to E naught cathode minus E naught anode और cathode किदर होता है right side में anode कहां पर होता है left side में same way में यहाँ पर reduction और यहाँ पर oxidation लिख लेंगे अगर आपको याद करने में तकलीफ हो रही है तो आप simple सी बात लगाईए L O A N ठीक है तो आप यहाँ दिख जाएगा कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है anode और यहाँ पर क्या रहेगा तो L देखें anode L and oxidation ठीक तो यह simply याद भी हो जाएगा जिस side A रहेगा उसी side L उसी side O रहेगा अब तक हमने जो सीखा उसको मैं Daniel cell के माध्यम से जल्दी से उसको समझा देता हूँ कि आपके paper में क्या-क्या पूछा जाता है ठीक है यह Daniel cell है जिसका representation यहाँ पे लिखा गया है कभी-कभी आपको paper में cell representation दिया जाता है और बोला जाता है इस cell representation को देख करके यह बताईए anode पर कौन से reaction हो रही है cathode पर कौन से reaction हो रही है या वहाँ totally क्या cell reaction हो रही है या पूछा जा सकता है कि cell का जो electrode potential है वो क्या होगा या अगर concentration 1 molar दे दिया गया है तो पूछा जाएगा E not cell की value कितना आएगा चलिए देख लेते हैं अगर इसका representation यह है तो हमें क्या लिखना है reaction at anode लिखना है anode पर कौन से reaction होती है oxidation की reaction होती है oxidation की reaction कहाँ पर हो रही है zinc की हो रही है तो zinc किसमे जा रहा है zinc 2 plus में वही चीज हमने यहाँ पर लिख दिया है इसके बारे में आपसे पूछा भी जाता है आपके board के examination में ओके देखे हमें क्या करना है zinc plus copper 2 plus plus 2 electron लिखना है इस side ठीक है reactant के side यहाँ पर क्या लिखना है zinc 2 plus plus 2 electron plus copper लेकिन यह 2 electron and 2 electron कट कर जाएंगे तो finally cell reaction में यह बचेगा जहाँ पर लिखा होगा zinc plus copper 2 plus और इधर क्या होगा zinc 2 plus and copper ठीक है हम e cell के value calculate करेंगे e r minus e l होता है ठीक है अभी हमने देखा था थोड़े देर पहले r क्या है right को बता रहा है और l क्या left को तो यहाँ पर देखे इस चीज में जो bridge बना हुआ है इस bridge के left side में क्या लिखा है यहाँ पर zinc लिखा हुआ है तो zinc वाला part लिख देना है left side में right side में copper वाला लिखा है तो यहाँ पर copper लिख देना है लेकिन ध्यान रखना यह क्या होगा reduction potential होगा ठीक है यह भी क्या होगा reduction potential होगा तब ही हमने क्या लिखा हुगा, copper 2 plus 2, copper, zinc 2 plus 2, zinc, यहाँ पर कहीं भी oxidation वगारा मत दिखाना, यहाँ पर हमें simply क्या दिखाना है, standard reduction potential के form में लिखना है, जो IUPAC convention के हिसाफ से fix है, ओके, अगर हमसे बोला जाए कि iron की जो concentration है, वो one molar है, तो इसी वाले formula में, बस आपको जहाँ प जाता है, तो आप इसको आसानी से calculate कर पाते हो, यहाँ पर दिया गया है, E naught copper 2 plus 2 copper is equal to 0.34 volt, and zinc 2 plus 2 zinc is minus 0.76 volt, तो हम क्या करेंगे, यह value यहाँ पर ला करके put करेंगे, तो हमें E naught cell की value मिल जाएगी, जो की मिलती है 1.1 volt, इसका मतलब जो आप यह Daniel cell देख रहे हो, या जो इस cell क E naught value जो होगा, वो कितना होगा, 1.1 volt होगा, और इस fact को हम आगे use करने वाले हैं, कि Daniel cell का, जो E naught cell की value होती है, वो कितना होता है, 1.1 volt होती है, अब हम बात करते हैं, electrochemical cell की, electrochemical cell जो होता है, तीन तरीके से देखा जा सकता है, पहला होता है galvanic, दूसरा है reversible cell, तीसरा है electrolytic cell, हम हमें इनके और इनके बारे में थोड़ी जानकारी लेनी है, लेकिन हमने जो पढ़ा है, उसको एक बार यहाँ पर देख लेते हैं, हमने क्या पढ़ा, कि galvanic cell जो होता है, वो chemical energy को electrical energy में convert कर देता है, भाई जो cell के अंदर reaction हो रही थी, उससे हमने क्या किया, बल्ब जला दि अगर हमने force और battery कुछ भी नहीं लगा रखा है, तो वो अपने आफ हो रही है, वो reaction खुद से हो रही है, इसलिए हम उसको क्या बोलेंगे, spontaneous reaction बोलेंगे, और thermodynamics में हमने पढ़ा था, spontaneous reaction के लिए, delta G is equal to negative होता है, हम galvanic cell के अंदर क्या करते हैं, पावर को produce करते हैं, तबी तो बल्ब जला पा रहे हैं, ठीक है, तो ये तीन पॉइंट यहां के लिए है, हम बात करते हैं, रिवर्सिबल सेल के, देखो, रिवर्सिबल सेल किसी काम का नहीं है, यहाँ पे कोई net reaction होता ही नहीं है, ठीक है, इसको मैं image के मादिम से आपको समझा दूँगा, चलिए, next देखते हैं, जो कि है, electrolytic cell, electrolytic cell, reverse of galvanic cell होता है, ठीक है, galvanic cell का सब कुछ उल्टा कर दो, क्या बन जाएगा, electrolytic cell बन जाएगा, यहाँ पे हम बोलते थे कि chemical energy, electrical energy में जाती है, तो हमें यहाँ पे क्या बोलना है, कि electrical energy, chemical energy में जाती है, इसका just उल्टा, तो यही पार्ट हु करेंगे, हम बाहर से battery लेंगे, और उसके power को खाएंगे, मतलब electrolytic cell खाएगा, साथ इतनी बास समझ में यह हो, कि galvanic cell क्या होता है, reversible क्या होता है, electrolytic क्या होता है, हम galvanic cell, reversible और electrolytic cell पर विस्तार से चर्चा करेंगे, अच्छे से आपको समझाएंगे, देखिए, हमें इतने पार्ट के बारे में अच्छे से जानकारी है, हमने देखा था, zinc जो है, वो anode का काम करता है, और copper जो है, cathode का काम करता है, जो current होता है, वो copper से चलता है, जो electron का flow होता है, वो कहां से चलता है, zinc की तरफ से copper की तरफ चलता है, और इसका reverse, मतलब ultra जो direction होगा, वो किसका direction होग करेंट का डिरेक्शन होगा इसके बारे में हम पहले से पढ़ चुके हैं सीख चुके हैं अब मैं कह रहा हूं कि भाई मैं बाहर से एक बैटरी लगाना चाहता हूं किसके उपर इस सेल के ऊपर बाहर से एक बैटरी लगाना चाहता हूं लेकिन बाहर जो बैटरी हमने लगाई उसकी छंसका कितनी है 1.1 W से कम है जब कि जो ये सैल है, जो ये डैनियल सैल है ये डैनियल सैल 1.1 W एcally अपना पावर रखता है इतना EMF रखता है, इतना E-cell रखता है लेकिन बाहर जो हमने बैटरी लगाई हूई है वो बैटरी कि पावर जो 1.1 W से कम है मतलब कि यह जो बैटरी है वो ज़्यादा पावरफुल नहीं है लेकिन यह वाला पावरफुल है अब आप बताओ कौन रूल करेगा जो पावरफुल ज़्यादा होगा अगर यह पावरफुल ज़्यादा है वो similar reactions अभी भी होंगी अगर बाहर जो हमने battery लगाई है उसकी छमता उसकी आवकात 1.1 volt से कम है तो चलिए इसको पढ़ करके यहाँ पे देख लेते हैं when e external is less than 1.1 volt then electrons flow from zinc rod to copper rod ठीक है zinc rod से copper rod की तरफ electrons यहाँ पे flow करते हैं और current क्या होता इसका ultra flow करता है हमने पढ़ाता कि zinc क्या होता है dissolve होता है क्यों क्योंकि zinc 2 plus बनाता है और copper क्या होता है इसके उपर जा करके बैठता है तो देख सकते हो क्या लिखा second point कि zinc dissolve at anode and copper deposits at cathode ठीक है तो जैसा पढ़ा था galvanic cell में simply वही हमें देखने को मिलता है अगर external battery की आउकात हमने कम लगा रखी है इस वाले cell से हम reversible में आते हैं reversible में क्या होता है कि जो हमारा external battery होती है उसकी छमता उतनी ही होती है जो की हमारे cell की होती है मतलब daniel cell के उपर हमने क्या लगा दिया एक दूसरा daniel cell लगा दिया तो बताओ क्या वो कोई reaction करवा पाएगा क्या उसके अंदर कोई current बहेगा जवाब है नहीं अगर यहां से electron जाने की कोसिस करेगा तो उल्टा वो क्या करेगा electron को वापस कर देगा इसका मतलब यहां पर current का flow नहीं होगा और आपके इस bolt meter में कोई deflection नहीं आएगा और यहां पर current क्या आएगा जीरो आएगा तो यह पढ़कर देख लेते हैं वन यह external is equal to 1.1 volt तो यहां पर लिखा हुआ है कि no flow of electrons और current second लिखा हुआ है कि no chemical reaction obviously chemical reaction होती तो current बहले था लेकिन यहां पर chemical reaction भी क्या हो गई है रुख गई है इस वज़ा से यह हमारे काम का नहीं होता reversible अब हम बात करेंगे electrolytic cell की देखें यहां पर क्या था 1.1 volt से कम था यहां पर 1.1 volt के बराबर हो गया आपका external ठीक है लेकिन अब हम क्या कर रहे है 1.1 volt से जादा चमता वाला जादा उकात वाली बैटरी लेकर के आए अब यह क्या करेगा अब यह यहां पर भीम बनेगा मतलब यह अपना rule चलाएगा यहां पर क्योंकि इनकी चमता कितनी है 1.1 volt की और बाहर वाले बैटरी की चमता 1.1 volt से जादा है जैसे माल लिजे कि यहांपर कैसा है 2 volt है लेकिन यहांपर 1.1 volt है तो यहांपर किसआ चलेगा 2 volt का चलेगा ठीक है तो 2 volt क्या करता है इनकी सारी reaction को जो पहले हमने reaction पढ़ रखी थी सब उल्टा कर देता है उल्टा कैसे करता है जैसे हमने पढ़ाता है कि यहाँ पर जिंक क्या होता है एनोड होता है तो यहाँ पर क्या होता है जिंक कैथोड होता है यहाँ पर हमने देखाता है कौपर क्या होता है कैथोड होता है लेकिन यहाँ पर कौपर क्या होता है एनोड होता है ठीक है इस बात को आप याद रखें होगा यह चीज यहां भी होगी यहां कैथोड पर क्या होगा reduction होगा और यहां पर anode पर भी oxidation होगा ठीक है इतनी बात समझ में आनी चाहिए हम यह देख लेते क्या लिखा है कि when e external is greater than 1.1 volt then electrons flow from copper to zinc जो पहले हम पढ़ते थे कि zinc से copper की तरफ electron flow कर रहा अब क्या होगा copper से electron zinc की तरफ बहेगा तो current क्या होगा इसका ultra flow करेगा देखे अब की बार electron कहां से जा रहा है यहां से electron इस तरफ आ रहा है तो current कहां जाएगी इस तरफ जाएगी clear है okay second point देखते हैं कि zinc is deposited at the zinc electrode and copper dissolves at copper electrode इसका मतलब क्या हुआ कि अब की बार यहां का जो zinc 2 प्लस था वो क्या करेगा जिंग के उपर जाके बैठेगा और copper निकल करके कहां आएगा copper solution के अंदर आजाएगा aqua solution के अंदर आजाएगा तो I hope आपको सारी चीजें clear हुई हूँ galvanic cell, reversible and electrolytic cell के बारे में अब हम construction of standard hydrogen electrode की बात करेंगे यहां पर कुछ ऐसा देख सकते हूँ आप यहां पर एक beaker होगा जिसमें HCl one molar ले रखा है या आप कोई भी acid ले सकते हो लेकिन वो one molar होना जरूरी है और उसके अंदर यह tube होता है उस tube के अंदर हम hydrogen gas को one bar के pressure पर इसमें flow कराते हैं और इसमें एक देखेगा छोटा सा और tube होता है उस tube के अंदर platinum की wire लटकी होती है और उस platinum की wire से हम आगे चलके connect करते हैं platinum की electrode को ठीक है जब आप H2 gas को इसके अंदर flow कराते हो तो वहां से क्योंकि नीचे आपने क्या भर रखा है उसके surface को समझते हैं platinum electrode की surface पे ये जो electrons present है वो उस electrons की तरफ जो solution के अंदर H plus था वो H plus आते हैं अगर वो H plus उस electron की तरफ जाएंगे तो वो क्या बन जाएंगे अब देखेगा H plus क्या करेगा electron पाकर के hydrogen मतलब neutral hydrogen बना देगा एक hydrogen हो गया दूसरा H plus अगर electron की तरफ जाता है वो भी एक दूसरा hydrogen हो जाएगा तो दो hydrogen मिल करके वहाँ से H2 gas liberate हो जाती है यही यहाँ platinum की surface पे हो रहा होता है अभी आपने construction of standard hydrogen electrode देखो भया सीखा है animation में वहाँ पे कुछ reaction भी देखी है लेकिन यहाँ मैं आपको थोड़ा और elaborate करके समझाऊँगा और ज्यादा मज़ा आएगा ठीक है भई हमारा topic भई standard hydrogen electrode देखो भई यह प्रस्तुत करते हैं हम अपना एक छोटा सभीकर जिसके अंदर क्या भरा हुआ है भई हमने हम क्या लगाते हैं एक देखो यह platinum की वायर लगाते हैं और उसी वायर से एक electrode लटका देते हैं ठीक है बात समझाँगी और लटका कहा हुआ है इस solution के अंदर लटका हुआ है जो solution है SCL का हमने concentration fix किया हुआ है one molar को दिक्कत तो नहीं है अब यहाँ पे हम क्या हाल तो नहीं है मेरे भाई one bar भी important है और यहाँ one molar भी important है क्योंकि हम एक standard चीज तैयार कर रहे हैं और इसी standard के हिसाब से हम बाकी जितने भी elements हैं metals हैं कुछ और gases हैं उनके electrode potential को निकालने की courses करेंगे तेक है तो पहले हम standard बना लेते हैं देखो क्या होगा यहाँ पर ह्टू गैस जाएगा इसके अंदर तो यहाँ पर क्या होगा बुल बुले निकलेंगे बुल बुले निकलेंगे यहाँ पर देखे आपको bubbles यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं अच्छा यह क्या है यह अभी बताया मैंने क्या है यह प्लाटिनम इलक्ट्रोड है यह क्या है प्लाटिनम इलक्ट्रोड है आपको सुरुवात में ही मैंने पढ़ाया हुआ है कि जो अमारा प्लाटिनम इलेक्ट्रोड होता है ये एक इनार्ट इलेक्ट्रोड है सर ये इनार्ट इलेक्ट्रोड का क्या मतलब होता है इनार्ट इलेक्ट्रोड का मतलब है ये खुद रेयक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते ये खुद रेयक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते लेकिन अपने surface पर oxidation होने देते हैं, reduction भी होने देते हैं, मतलब यहाँ पर redox की reaction कराई जाएंगी, कहाँ पर platinum के इस surface पर, लेकिन ये खुद involve होने वाला नहीं है, ये वो लोग हैं, जो मार जगड़ा कहीं चल रहा होता, सांती से देखते हैं, और और ज़्यादा भिलवाने की कोशिस करते हैं, बट अपने खुद मार जगड़े में नहीं उतरते हैं, बात वज में आ गई भाई, ये हमारा है platinum electrode in art, अच्छा जी, अब हमें समझना ये है actually, कि भाईया, ये जो हमारा platinum electrode है, इस पर कौन सी reaction हो रही होगी, कैसी reaction हो रही होगी, उसके लिए देखिएगा भिया, ध्यान से सुनिएगा इस line को, इस one molar SCL के अंदर, मैं आप से पूछू काउन सा iron present होगा, तो आप कहोगे इसके अंदर H plus present होगा, कलर बदलना पड़ेगा, तब आपको अच्छे सो दिखेगा, है ना भई, यहाँ पर क्या होगा, H plus present होगा, क्या present होगा, H plus present होगा, तो देखो भई, हमारा जो ये, ये आप system देख रहे हो न, ये system हो सकता है, हो सकता है, कैथोड का काम कर ले, और जरूरत पढ़ने पर, एनोड का भी काम कर सकता है, इसका मतलब ये हुआ, कोई special character नहीं रखते कि, हमेसा एनोड ही रहेंगे, हमेसा ये cathode रहेंगे, ऐसा आप किसी के लिए भी नहीं कह सकते, ये जरूरत पढ़ने पर, जरूरत के हिसाब से एनोड बन जाते हैं, और जरूरत के हिसाब से cathode बन जाते हैं, कुल मिला के मेरे कहने का मतलब ये है, कि यहाँ पर oxidation की भी reaction होगी, अब चलिए पहले देखते हैं, oxidation की reaction को, किसको देखते हैं, oxidation की reaction, चलो भी या, oxidation, अगर oxidation की reaction होगी, तो कैसे होगी, उस संभावना को हम तला सहिए, देखो क्या होगा, H2 गैस हम पास करेंगे, H2 जो है, जिसमें convert हो जाएगा, जब H2 जो है, convert हो जाएगा, 2 time H+, में, और सा साथ वो 2 electron निकालेगा, तो इस process को आँ oxidation बोलोगी, क्योंकि मेरे भीया, hydrogen का यहाँ पर oxidation number 0 है, लेकिन यहाँ पर oxidation number plus 1 है, और अगर oxidation number 0 से plus 1 हो रहा है, मतलब बढ़ रहा है, तो यहाँ पर oxidation हो रहा है, अच्छा जी, अगर oxidation होगा, तो यह reaction होगी, और अगर उसी platinum के electrode पर reduction हो रहा है, reduction हो रहा है, तो reduction कैसे होगा, इसका just ultra reaction आपको लिखना होगा, ऐसा होगा मेरे भाई, कि जो solution के अंदर का H plus है, किसका, solution के अंदर का H plus हो, तो कैसे लिखते हो, लिखोगे H plus, फिर लिखते हो aqueous, क्या लिखोगे, aqueous, H plus कहा है वहाँ या, solution के अंदर था, अब वो क्या करेगा, दो electron को लेकर के, क्या बना देगा, H2 gas बना देगा, क्या बना देगा, H2 gas बना देगा, समझ में नहीं आई बाद, दुबारा बता देता हूँ, ये जो H plus है, वो जाएगा platinum के पास, platinum की surface पे जाएगा, और platinum की surface पर उसको मिलेंगे 2 electron, वो क्या करेंगे, 2 electron खा करके अपने आपको H2 बना लेंगे तो भाईया यहां पर क्या हो रहा है प्लस वन ऑक्षिडेशन रखने वाला H+, Convert हो रहा है जीरो ऑक्षिडेशन के H2 के अंदर मतलब यहां पर हो रहा है अच्छा सर एक बाद यहां eqos लिखा यहां नहीं लिखेंगे क्या अरे लिखेंगे यार लिख मैरे बहरी लिख दो मेरे भाई यहां यहां प्लस की बात जब भी करोगे एक वस्लिक होगे क्योंकि आप नहीं जो एसिड लिया हुआ है वो कहां पर है पानी के अंदर है भाई मोलर की बात तो जानते हो ना पानी में मिलाया गया है अच्छा यह टू गैस रहेगा यस जी जरूर रहेगा तो यह दो रेक्शन पॉसिबल है इस प्लैटिनम इलेक्ट्रोड के ऊपर बट यह भाईया खुद इन्वालब नहीं होते हैं क्या आपको इतनी बात समझ में आगई यसर समझ में आगई है अब आपको कुछ चीजें द दिखाने की कोशिस कर रहा हूं यह जो अपने पॉइंट लिया है वुस पॉइंट में यह क्या है यह जो दिख रहा है यह क्या भी यह प्लैटिनम के एटम से जो एक दूसरी के साथ मिल करके वह प्लैटिनम इलेक्ट्रोड को बना रहे हैं अच्छा प्लैटिनम के यहां देखिए दो इलेक्ट्रोन निकाल रहे है और साथ साथ क्या निकल रहे है एच प्लस निकल रहे है तो यह कौन सा काम हो रहा है एच टू जा रहा है सर्फिस पर क्या निकाल रहे है दो इलेक्ट्रोन निकाल रहे है यहां देखिए दो इलेक्ट्रोन निकाल रहे है और वो भाई आपने आपको H plus में convert कर लेगा, तो देखें, यहां से H plus दूर जाता हुआ, आपको दिख रहा होगा, और जो H plus दूर जा रहा है, अरे इसी solution के अंदर जा रहा है, क्योंकि यह solution और platinum का इलेक्ट्रोड दिर्मूफरे के साथ touch में है, बात समझ में आगी, यसर यह ब platinum की surface पे, और जब platinum की surface पे जाएंगे, तो वहाँ पे पहले से मालों electron present है, तो उन दोनों electron को, जो यहां पे present है, उन दोनों electron से यह दोनों H plus जाके गड़ बंदन कर लेंगे, और जैसे ही गड़ बंदन होगा मेरे भई या इनका, यह अपने आपको क्या बना लेंगे, H2 gas बना लेंगे, और जैसे ही H2 gas बनेगा, यह बुलूले के रूप में आपको H2 gas दिख जाएगा, बात समझ में आगी क्या, यस, पूरे reaction feel आ रही है, आ रही है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, अब आज आईए आगे, आगे देखेंगा, आगे आपको इसका पढ़ना होता अच्छा जी, यहाँ पे हमें, यह पढ़ना होता है, representation, representation of the half cell, भाई यह जो है, यह complete cell तो नहीं है, यहाँ पे आभी, यहाँ पे ना तो कोई anode बना, ना कोई electrode बना, जब दोनों बन जाएंगे, तभी तुमको cell बोलोगे, अब एक हिस्से को तो half cell ही बोलते हो, यहाँ पे आपको क्या पढ़ना है, representation, कैसे बताएंगे, भाई हर बार तुम इतना figure तो बनाऊगे नहीं, पेपर में ऐसा तो होगा नहीं, यह figure आएगा, और उस पर सवाल पूछा जाएगा, डारेक्ली, क्या होगा, इसको लिखने का क्या तरीका है, वो देखेगा, देखो बेरे भा बात तो समझ में आती है, प्लैटिनम क्या है, सॉलिड है, अच्छा जी, प्लैटिनम सॉलिड जो है, क्या रेक्शन करवा रहा है, अगर मैं पहले वाले को लेगा, यह मैं इसको नमबर A देदू क्या, बोलो भई, A दे देता हूँ, B दे देता हूँ, तो देखो भी, A वा अपने H2 gas लिया है, उसका आपको pressure लिखना पड़ेगा, प्रेसर लिखना पड़ेगा, तो क्या लिखोगे, वन बार लिखोगे, क्या लिखोगे भई, वन बार लिखोगे, यह लिख दिया, H2 किसमें convert हो रहा है, मेरे भईया H+, में convert हो रहा है, अच्छा, तो यहाँ पर आ आगे इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है हमने पहले बताया कि यह जो reaction है ना वो platinum की surface पे होती है इस वज़ा से platinum solid फिर हमने यह बताया कि जो h2 है वो h plus में convert हो जाती है तो देखो भया h2 h plus के अंदर convert होता हुआ हम दिखा रहे हैं तुमको और जैसे ही तुम यह चीज देखोग तुरंत तुम्हारे दिमाग में यह figure क्लिक करेंगा और इसके साथ साथ यह पहले reaction क्लिक करेंगे अब आपको ना तो reaction बताने की जरूत है ना तो यह figure दिखाने की जरूत है चिर्פ आपको यह notation देने लेकिन आपको क्या सिखाया गया था कि जब दो different phases हुँगे तो वहाँ और phase boundary बनाएंगे और phase boundary सिर्फ एक line ही तो है एक line बना देंगे भाई यहाँ पे solid है यहाँ पे gas है तो दोनों के बीच में एक phase boundary होगी यह gas है यह क्या है भाई यह तो liquid है तो gas और liquid के बीच में भी एक phase boundary होगी तो रटने की कोशिस मत करना electro chemistry सबसे प्यारी चीज है भाई सबस कुछ समझा जा सकता है तो यह भाईया इस oxidation वाले के लिए यह लिखा जाएगा आपके इस standard hydrogen electrode का representation मैं आपसे बोलूं कि क्या आप अगला लिख पाओगे इस साहे था आप जबाब दोगे हाँ अरे भाईया कुछ नहीं है platinum का surface है अच्छा लिख लेता हूँ platinum का surface है तो यह सोचना surface लिखा है मैंने solid लिखा है अब अगली लाइन क्या बना है मैंने phase boundary अब यहाँ पर एक बात देखो यहाँ पर इस वाले के लिए बात कर रहा हूँ h plus कि समय का नवाइट हो रहा है h2 में मतलब यहाँ पर reduction हो रहा है लिखने का तरीका भी होता है h plus h2 में जा रहा है तो यहाँ पर क्या लिखोगे h plus यहाँ पर लिखोगे aqueous इतना लिख दिया ओके इसके बाद आप क्या करोगे दुबारा phase boundary बनाओगे तभी तो h2 gas लिख बोलो आनंद आया क्या बोलो इतनी बाद समझ में आई क्या कि यहाँ पर oxidation माले के लिए यह representation और reduction माले के लिए यह representation होगा standard hydrogen electrode का standard सब्ध हम इसलिए कह रही हैं क्योंकि हमने अपना concentration 1 molar लिया हुआ है और यहाँ पर 1 bar का pressure apply कर रहे है h2 gas के दूब बाद सुपड उपर clear है ज आईए आगे आजाते हैं आगे अच्छा हमें आपे थोड़ा सा ना representation और देखना है मतलब यह तो cell का representation है अब मैं आपको electrode potential की representation पर लेकिया आना हूँ ठीक है भाई सिंपल सी बात है कोई ज्यादा दुख दर्द समस्या वाली बात नहीं है पहला मैं आपको पढ़ाँगा standard reduction potential किसका standard hydrogen electrode का अगर हम standard reduction potential लिखे तो कैसे लिखेंगे लिखने का तरीका देखेगा हमने बोला है standard मतलब यह लिखते वक्त not लगाना पड़ेगा E not का मतलब क्या होता है यहाँ पर हमने standard conditions लिख हुई है अच्छा जी लिख दिया हमने क्या बताया standard को ऐसे लिख दिया अब अगला reduction potential मतलब हमें reduction वाली reaction लिखनी पड़ेगी अच्छा reduction का हो रहा है reduction वाला यह है इसके लिए आप क्या लिखोगी reduction में h plus कहा पे जा रहा है h2 में भाई तुम यही तो लिखते हो मेरे भाईया बोलो न h plus किसमें जाता है h2 में reduction की समय तुम ऐसा ही लिखते हो तो इस समय जो आप यह देख रहे हो e naught h plus 2 h2 यह standard hydrogen electrode का क्या है standard reduction potential है reduction potential का मतलब हुआ कि reduction होगा और reduction में h plus को h2 में जाते हुए देखा है अच्छा जी अब आजाते हैं आगे आगे हमें पढ़ना है standard oxidation potential इसको किस तरीके से लिखोगे तो इसको लिखने का तरीका बताता हूँ standard बोला तो क्या लिखोगे e naught अब कह रहा है oxidation potential तो भाईया oxidation कहा हो रहा है यहाँ h2 किस में जा रहा है h plus में तो लिखोगे h2 slash h plus simple है बलकि मैं कहूँ simplest है यार कुछ नहीं है यहाँ पर हमने देख देखके नकल मार के लिख दिया है कि भाई किस तरीके से कौन किस में convert हो रहा है तो यह notation है क्या है यह notation है अब आते हैं main बात पे बहुत ही important बात है यह OP level की बात की जा रही है यह OP level की बात की जा रही है कि भाईया जो IUPAC है उसने ही तो इसी को क्या माना हुआ है इसको अपना standard माना हुआ है जो system आप देख रहे हो और इसने कहा कि इस standard hydrogen electrode का standard hydrogen electrode का जो standard reduction potential है reduction potential का मतलब क्या है इसका मतलब है लिख दो भाईया क्या लिखेंगे h plus class h2 वो कितना होगा 0 होगा दुबारा सुनेंगे मेरे भाई दुबारा सुनेंगे IUPAC कहता है कि जिसको तुम standard अभी बना के दिखा रहे हो उसके लिए आप क्या लिखोगे standard reduction potential को 0 लिखोगे और मेरे भाई standard reduction potential को ऐसे ही तो लिखते हैं E0 h plus 2 h2 यह लिख दिया और और दूसरे चीज standard oxidation potential भी क्या होगा ये भी 0 के बराबर होगा ये आईउपेसी कहते हैं और ये बहुत important चीज है भाई येस कभी मत भूलना क्या बोल रहा हूँ मैं कि आईउपेसी कहता है कि भाईया हमने जिसको standard बोला है उसकी वजह होगी ना कोच वजह ये है कि इन इस setup के लिए हम standard reduction potential को 0 लेंगे और standard oxidation potential को भी 0 लेते हैं अब तो clear है super duper clear यहाँ पे इससे जादा कुछ सीखना नहीं है अब आएए अगले पेज पर अगले पेज पर क्या होगी है measurement of electrode potential सर किसका अरे बाकी element तो है यार अभी हमें सिर्फ किसका पता चला है standard hydrogen electrode का electrode potential पता चला है बाकी element कितने है यार उनका तो पता करना है तो हम क्या करेंगे हम standard hydrogen electrode के सहारे बाकी element का निकालने की कोशिस करेंगे क्योंकि हमारा standard set हो गया है उसके respect में बाकी लोग calculate किये जाएंगे कि कितने पानी में है इनका कितना electrode potential आता है कोई दर्द कोई परिशानी कोई समस्या नहीं होगी इस बात में समझ में पूरा आ रहा होगा अच्छा जी यहां पर लिखा है measurement of electrode potential चलिए मैं कोई ऐसे माल लेता हूँ कि कोई एक metal है और उस metal का मेरे को क्या निकालना है electrode potential निकालना है ध्यांग दिजेगा हमने कोई एक metal लि है तो उस समय क्या करेंगे वो तरीका सिखिएगा वो तरीका सिखिएगा वही चीज इंपॉर्टेंट है यहां पर हम क्या करेंगे उस metal का electrode बनाएंगे और उसको उसी के solution में ले जाके dip कर देंगे क्या बात कर रहे हैं अरे हमने यह बोला कि जिस metal का electrode potential निकालना है ना उसी का हम क्या ले लेंगे एक electrode ले लेंगे और उसको ले जाकर कि उसी के salt solution में उसको dissolve कर देंगे सर बात कुछ पची नहीं बात कुछ पची नहीं थोड़ा दिखाओ तब समझ में आता है यह देखो भया हमने क्या लिया है एक beaker लिया इस beaker में मैं ले ले रहा हूं मैं ले ले दिया बस that's it कुछ नहीं है कुछ नई बात नहीं है इस metal के इस metal का हमने क्या लिया और उस sulfate को हमने पानी के अंदर डाल दिया तो भया यह क्या हूँ अच्छा अब हम क्या करेंगे इसमें dip कर देंगे उस metal को यह जो भाई साब को आप देख रहे हो ना इतने प्यार से इत metal M सुरुवात कैसे करी हमने लिया metal मतलब जिसका में पता करना है उस metal का हमने लिया salt solution और उसी में हमने लाके dip कर दिया है उस metal electrode को पहले का हमने पढ़ चुका इसका मतलब पता है इसको थोड़ा सा salt form में बोलें तो पता क्या बोलते हैं कहते हैं यह इस metal का half cell है क्या है इस metal का हाफसल तो लिख देता हूं में मेटल हाफसल मेटल हाफसल यह कौन सा मेटल है अरे वही मेटल है जिसका हमें इलेक्ट्रोड पोटेंशियल निकालना है तो हमने क्या बोलना चाहिए भीया कि मेटल का हमें पहले बनाना चाहिए हाफसल और जैसे ही हाफसल बन जाए इस हाफ हापसल को standard से ले जाकर कि connect कर दो, couple कर दो, चोड दो, तब जाकर के हमें एक electrode potential मिलेगा पूरे cell का और उसी के थूँ हम इस metal के हापसल का electrode potential निकाल ले जाएंगे, बात पची नहीं क्या, अच्छा ये लो भई, ये देखो, ये हमने लिया metal का हापसल, बगल में इस पडोसी को तो पहचानते हो, अरे इस पडोसी को देखो भाई, देखो भाई, इसके अंदर क्या डाल रहे हम, डाल रहे हम, डाल रहे है H2 at 1 bar, बार-बार बोलने से याद होती हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ, यहाँ पे हम जो solution लेते हैं, वो हमने 1 molar SEL ले रखा है, और आपको मैं अभी से बता दूँ, यहाँ पे जो हमने metal लिया हुआ है, यहाँ पे भी हमने 1 molar, 1 molar concentration of metal 2 plus ले रखा है, metal 2 plus क्यों लिखा है हमने, क्योंकि sulfate पे 2 negative होता है, तो metal पे 2 plus आ जाएगा, तो इधर भी solution कैसा है, 1 molar है और यह तो 1 molar है ही, अच्छा, यह तो standard वाला था, अब हम क्या करेंगे, standard hydrogen electrode के साथ, इस भाई साहब के हाप cell को connect कर देंगे, couple कर देंगे, गडबंधन कर देंगे, एकदम ब्या कर देंगे, भीया इनका, अच्छा, इनके connection को कैसे करेंगे, देख लोगे, connection को करने का तरीका क्या है, हमने इनको wire से जोड़ दिया, हमने यहाँ पर voltmeter लग connection मगरा, so करेंगा, बाट समझ में आगी, अच्छा जी, यह पूरा setup हमें बनाना पढ़ता है, बलकि पढ़ेगा ही, और इसी के थुरू हम इसका हम क्या करेंगे, electrode potential निकालने की courses करेंगे, बाट समझ में आगी, यस, अब हम ध्यान से सुनिएगा इस line को, अब हम क्या इस cell का representation लिखेंगे, अब इतना बड़ा जो लिखा गया है, उसको अगर हमें represent करना हो, ठीक है, तो representation करना हो, तो हम लिखेंगे, देखो, यह क्यों है, C, standard hydrogen electrode, यह वो है, यह standard hydrogen electrode है, और उधर हमने क्या लिया हुआ है, इधर हमने क्या लिया हुआ है, मेटल का हाफसल लिया हुआ है, मेटल का हाफसल लिया हुआ है, तो देखो भईया, इसको देखके समझना आ रहा है, कि भईया, मेटल का हाफसल और बीच में हमने लगा दिया salt bridge, और इधर लिया हमने standard hydrogen electrode, तो हमने क्या किया है, दोनों चीज़ों को couple कर दिया है, जोड दिय है, किसके साहरी जोड़ा है, salt bridge के साहरी जोड़ा है, मेरी बात गसमर्थल करोगे, एक तम सही, अच्छा जी, अब देखो न, अभी हमें पता नहीं है, कि ये metal का न, करेक्टर कैसा है, क्योंकि मैं हर बार metal, metal लिख रहा हूँ, अभी मुझे पता नहीं है, ठीक है, जब पत चलेगा, तो उसको निकालने के अलग-अलग conditions होंगी, जो अभी थोड़ दर में आपको पढ़ाई जाएगे, चलो, ये मैं मान लेता हूँ, तुम्हारे लिए, ये मान लेता हूँ, कि ये जो metal है, वो metal यहाँ पर कैथोड बनाता है, और कैथोड बनाता है, तो मानलो, इस पर क्या आएगा, पॉजटिव चार्ज आएगा, ये बात मैंने मानी है, कि ये जो metal है, इस समय, ये कैसा काम कर रहा है, कैथोड का काम कर रहा है, अगर ये कैथोड का काम करेगा, तो इस वाले पर क्या आएगा, नेगटिव आएगा, ध्यान दीजिएगा, इधर क्या आए तब जो है थोड़ दिर बात पढ़ा दूँगा अभी फिलहाल मैं ये मान रहा हूँ कि यार ये जो चीज है ना ये मैं कैथोर्ड कितना भी हैप कराना चाहता हूँ अब अगर ये कैथोर्ड हो गए भाई साब तो इनको मजबूरी में क्या बनना पड़ेगा अनोड बनना पड़ेगा बाट सुपर दूपर क्लियर है अच्छा इसी लिए इसी लिए जो हमने रिप्रजेंटेशन लिखा इसको तुरा धान से देखो इस सॉल्ट ब्रिज के ले या एनोड बुला है ठीक आब हमने जो रिप्रजेंटेशन लिखा है उसके लिए मैं क्या मूल रहा हूँ लेप्ट साइड में हम चा कराएंगे ऑक्सिडेशन की रियक्शन कराएंगे और कहां पे होगी ये कैसा भी हैब करेगा ये प्लैटिनम इस समय कैसा भी हैब करेगा समझ में भी हमें आ रही है अच्छा ये मार हटा तब ये पहले से आप जानते हैं अब मैं इसकी थोड़ी सी ना यहाँ पर रियक्शन लिख लेता हूँ आजए लिख लेता है अगर ये ध्यान दीजेगा यही तो बात है जो मैं उझे आप से पूछनी है कि ये जो एनोड ह इसकी रियक्शन हम यहाँ पर कैसे लिखेंगे बताओ कैसे लिखेंगे यहाँ पर हमें क्या कराना चाहिए यहाँ पर हमें ऑक्सुडेशन कराना चाहिए इस प्लाटिनम की खोपड़ी पर हमें ऑक्सुडेशन कराना चाहिए तो हम लिखेंगे इसके रिप्रजेंटेशन क हम लिखेंगे platinum solid हम क्या लिखेंगे इसके representation को लिखेंगे platinum solid इसके बाद हम बनाएंगे phase boundary हमें क्या कराना है oxidation अगर oxidation कराना है तो हम कैसे लिखेंगे H2 gas at 1 bar H2 gas at 1 bar और इसके बाद हम लिखेंगे H+, अभी तो पढ़ाया याद अभी तो पढ़ाया कि Oxidation वाले को कैसे लिखोगे H+, और इसके बाद लिखोगे Equus, रटना माद दुबारा बता देता हूँ यहाँ पर देखो, यह तो solid है इसी के surface पर reaction हो रही है H2 जो है H+, में जा रहा है मतलब 0 oxidation state प्लस 1 में convert हो रहा है तो नीचे दुरूप से oxidation हमें दिख रहा है तो यह चीज तो standard hydrogen electron का क्या हो गई representation हो गई इसके बाद हम क्या बनाएंगे बोलो इसके बाद हम बनाएंगे यह phase boundary क्या बनाएंगे इसकी बनादेंगे हम phase boundary phase boundary के बाद हम क्या लिखेंगे यह भाई साब के हाँ क्या हो रहा होगा यह cathode है cathode पे क्या होता है reduction होता है तो reduction किसका होगा भाई इसके metal का यहाँ पर 2 plus present है तो metal के 2 plus का यहाँ पर क्या होगा reduction होगा तो metal का 2+, कहां पर है, पानी के अंदर है, तो यह aqueous लिखा है, ठीक है, aqueous के बाद हम क्या करेंगे, यह बनाएंगे, और लिखेंगे metal solid, भाई, मेरी बाद का समर्थन कर रहे हो क्या, यहाँ पर, आप क्या देखरों, metal 2+, metal में जा रहा है, मतलब reduction हो रहा है, और यहाँ पर H2 2+, में जा रहा है, मतलब oxidation हो रहा है, तो यह जो चीज बनाई गई है, जिसमें मैंने metal को cathode माना है, उसका representation इस तरीके से लिखा जाएगा, क्या बात समझ में आई है क्या, एकदम आई होगी, मेरी समझ से कोई दुख, दर्द, परेशानी नाम की चीज नहीं होगी, अच्छ लिखेंगे, फिर क्या करेंगे, फिर complete cell को लिखने की हम कोसिस करेंगे, करेंगे ना, अब उसको यार लिख लेना, मुझे लगता होँचीज आपको आती होगी, या थोड़ी दिर बाद अभी मैं बता भी दूगा, लेकिन मेरा main point था measurement of electrode potential, मेरेको तो इसका क्या निकालना था, electrode potential निकालना था, तो आओ भीया, निकालते हैं, देखो, यहाँ पे जो volt meter है, वो कोई deflection सो करेगा, और यहाँ से हमें E naught cell की value पता चले होगी, मालो E naught cell की value, plus X volt आ जाती है, क्या आती है, plus X volt आ जाती है, ध्यान से सुनिएगा, मैंने क्या किया, मैंने metal का hapsel लिया, फि कैसे जोडा और salt bridge लगाया, इस volt meter में एक deflection आया, X volt का, ठीक है, X volt का यहाँ पे क्या आ गया है, volt meter के अंदर deflection आ गया, अभी जो deflection दिखरा है ना, वही तो E naught cell होगा, क्योंकि अब तो cell बन चुका है, पहले hapsel था, hapsel था, जोड दिया, full cell हुआ, तो यहाँ पर E naught cell हमें मिल गया है इस वाले cell का, अच्छा जी, तो देखेंगा, कैसे निकालते हैं E naught cell, कुछ याद आ रहा है formula, आपको पढ़ाया गया है, क्या पढ़ाया गया, कैसे पढ़ाया जाता है भी या, E naught, कैसे हो तब या, cathode minus anode, cathode minus anode, यही तो करते हो, cathode minus anode, यहाँ पर आपक्या ब जो है E naught, जो मैंने cathode लिखा है, इसको आप क्या निक सकते हो, अगर representation की बात करो, तो इसको represent करना हो, देखो मैं बहुत सारी चीदी एक साथ ही सिखा देना चाहता हूँ, और बहुत इस simple simple way में, है ना, complex नहीं करेंगे अपन, इस चीज का representation क्या होगा, इस चीज का representation होगा, आप देख लीजी, कैसे लिखोगे, metal 2 plus convert हो रहा है metal में, भोलो यही लिखोगे क्या, भाई इसका reduction potential इसी तरीके से लिखा चाहता है, और यही तो है E naught cathode, अच्छा, minus, minus, E naught anode है, तो E naught anode, इसके लिए कैसे लिखोगे भाई, लिखोगे तू, H plus किस में जा रहा है, H2 में, अब आप कहोगे, कि एक सरव बाब बताओ, यहां तो H2 H plus में जा रहा है, तो आपको switch करके लिखना चाहता, नहीं, नहीं, फॉर्मूला भूल गए लगता है, अरे फॉर्मूले में जो कुछ भी लिखा जाएगा न, वो standard reduction potential होगा, यह भी standard reduction potential है, इस तरफ का, और यह जो ह जीज़ है न, यह होता है, जीरो के बराबर, यह होता है, जीरो के बराबर, अभी पढ़ाता, standard reduction potential of standard hydrogen electrode age, जीरो कौन कहता, आयूपेसी बाबा कह दिये, इसलिए हम लिखेंगे, E naught cell, जो की बराबर है, E naught cell, जो की बराबर है, वहां से देख लीजिए, प्लस X वोल्ट के, वह बराबर हो जाएगा, E naught of metal 2 plus slash M के बारे में, अब आपको जवाब मिल चुका है, अरे सार, मेरे को यही तो निकालना था, मेरे को metal का क्या चाहिए, standard reduction potential चाहिए, और यहने को metal का standard reduction potential है, और वह बराबर आ रहा है, X वोल्ट के, किसके? X वोल्ट के बर इसका जवाबा को मिल लिया, कि भया मुझे इसका निकालना था, निकालने का तरीका हमने ये बनाया, उसको एक आपसल बनाया, हमने लाकर के standard hydrogen electrode के साथ कपल करवा दिया, गडबंधन कराया, E naught की value को चेक कर लिया, चेक करने के बाद ये वाला simple सा formula लगाया, और हमें पता चल गया कि इसका standard reduction potential कितना होगा, है ना जबर्द सची, यस सर, आइए, ये line पढ़के देखे क्या लिखा है, लिखा है कि if the connections, क्या लिखा है ने, concentrations, if the concentration of the electrolyte in both compartment in unity, ये line देखो इंप्रेंट है, दोनों में unity लेने ची, तो मैंने यहाँ भी 1 molar SCL रखा है, और यहाँ पर भ then the cell potential is equal to, तो इस वाले, इस वाले cell का जो reduction potential होगा, standard electrode potential होगा, वो किसके बराबर हो जाएगा, इस वाले, इस वाले cell के द्वारा निकले हुए reduction potential के बराबर हो जाएगा, दुबारा बोल देता हूँ, कि ये कहना ये चाह रहा है, ये line, कि यहाँ पर इसका standard reduction potential उतना ही जितना यहाँ cell की, जितना यहाँ overall cell की value लिखी होगी, बोल्ट मेटर के अंदर, यहाँ पर जो भी E naught cell comment किया जाएगा, वही value इसके लिए होगी, और यही तो लिखा गया है, कि E naught cell is equal to E naught metal 2 plus 2 metal, मेरी समझ से कोई दिक्कत नहीं होगी, ये दोनों चीजें बराबर हैं, यही वो कहना भी चाह रहे हैं, इसका standard hydrogen electrode का, जिसमें आपको platinum का यहाँ पर electrode दिखेगा, और उपर से H2 gas पास होते हुए दिखेगा, और क्योंकि gas आएगा कहाँ पर aqua solution में, तो यहाँ पर आपको कुछ बुलबुले भी दिखाई देंगे, लेकिन जो आपने aqua solution ले रखा है, वो one molar लेना है, क्योंकि हमन standard hydrogen electrode की बात की थी, ठीक है, अब हम standard hydrogen electrode को copper के compartment के साथ कपल करेंगे, जैसे हम इन दोनों को wire के through भी जोडते हैं, और इन दोनों की solution के बीच में salt bridge लगाते हैं, हमें bolt meter के अंदर एक permanent deflection देखने को मिलता है, और वो deflection कितने का होता है, 0.337 volt का होता है, जिसको अक्सर आप दे इस पूरे cell का cell potential मिल जाता है, क्योंकि भाई जो चीज वोल्ट मेटर में दिखती है, वो पूरे cell की होती है, वो कितना आया, यहाँ पर 0.34 volt आया, तो यही 0.34 volt, यह पूरे cell का क्या आएगा, E0 cell आएगा, मतलब standard electrode potential आएगा, अब हम देखेंगे, इस E0 cell से हम copper का standard electrode potential कैसे वैसे तो आपने मेरे भाईया सीख लिया है कि किस तरीके से electrode potential निगाला जाएगा, लेकिन एक बार मैं थोड़ा सा quick revision देगर के तुरंत zinc पर कूद पड़ूँगा, बस भाईया यहाँ पर एक बार देख लीजी, यह क्या दिया गया, यह हमने लिया standard hydrogen electrode और यहाँ पर मैंने जोड देंगे, इनका गटबंधन करा देंगे, और जैसे ही गटबंधन कराएंगे, अभी हमने animation में देखा था, कितना आता है, 0.34 volt आता है, अब हमें यह पता चल चुका है कि इसका भाईया, जो cell है, उस cell का E naught cell value, क्या क्या क्या, इस पूरे cell का, जो E naught value है, वो बराबर है 0.34 volt के, यहाँ पर हमें क्या लिखना चाहिए, क्योंकि यह cell का है, तो E naught cell लिख देना चाहिए, बोल्ट मेंटर के अंदर यह चीज़ हमें दिख गई, अच्छा, अब हमें निकालना किसका, इनका निकालना है, आईए, पहले मैं आपको इसका representation दिखानगा, ठीक है, हर बा फिर हम बनाएंगे face boundary, उसके बाद हम लिखेंगे कि यहाँ पर copper 2+, copper में convert हो रहा है, जहाँ पर यह copper solid है, और यह भईया, aqueous condition में है, ठीक है, यहाँ पर copper aqueous condition में है, तो भईया, मैं यह चीज़ एक बार लिख देता हूँ, नहीं तो confusion में कहीं आ जाओ, यहाँ पर क्या है copper 2+, यह भी भईया, यहाँ पर 1 molar है, यहाँ पर जो H+, वो भईया हमारा 1 molar है, यहाँ से हम H2 gas pass कर रहे हैं, आप वो चीज़ से आप थोड़ा सा परचित हो चुके हैं, आईए, आईए मैं इसका आपको E0 से लिखना दिखाता हूँ, E0 is equal to क्या होता है बोलो, बोलोगे, तो बते हो कि right में से left को घटा दो, क्या, क्या, E0 right minus E0 left, तो भईया एक बाँ बताओ, एक बाँ बताओ, right side में को है, right side में है copper, तो उसकी जगा पर आप यही पर लिख दीजिए, copper 2 plus slash copper, क्योंकि हम यहाँ पर क्या लेते हैं, standard reduction potential of यह लेंगे, जो की है copper का, ठीक है, अब इध frozen electrode है, वो तुम्हारी आवकात नाप रही है, कौन, यह C, C को इधर लिख दो भई, C को कहा लिखोगे, इधर लिखोगे, H plus slash H2, लेकिन जो नाप रही हैं आवकात, उसका भी आपको क्या लिखना है, reduction potential ही लिखना है, अच्छा सर, समझ में बात लग रहा है, आ रही है, 0.2, 0.34 volt, लिख देंगे, यस, जरूर लिख देंगे, इसके बाद देखो क्या होगा, यह वाला पार्टो 0 के बराबर है, यह वाला पार्टो 0 के बराबर है, इसका मतलब दुआ, कि E not copper 2 plus slash copper is equal to 0.34 volt, बोलो, बात समझ में आई क्या, देखो, हमने क्या किया, copper का electrode potential, calculate करके आपके सामने ला दिया है, actually बहुत ही आसान सी बात है, ऐसा कोई बड़ी बड़ी चीज नहीं पढ़ा रहा है, बहुत छोटी सिंपल बात है, क्योंकि हम धीरे धीरे एक एक स्टेप उठते जाएंगे, ठीक है, फिर हमें मजा आता रहेगा, अच्छा, अभी हमने किस का जिंक के सरण में आ चुके हैं, हमें इस जिंक का क्या निकालना है, इस जिंक का इलेक्ट्रोड पोटेंसियल निकालना है, उसके लिए हमने क्या किया, जिंक की रॉड को अपने ही सॉल्ट सुलूशन के अंदर डिजॉल्व कर दिया, अपने ही सॉल्ट सुलूशन के अंदर रखी हुई है कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए और अभी जो रॉड लिया है वो रॉड कैसा भी या वो है जिंक की रॉड क्या है वो है जिंक की रॉड अच्छा जी अब इसको कपल किसके साथ कराएंगे कपल किसके साथ कराएंगे standard hydrogen electrode के साथ ये standard hydrogen electrode है जिसके साथ हम zinc के compartment को क्या कर रहे है zinc के hap cell को couple करने की कोसिस कर रहे है तो यहाँ पर notation आप directly बना सकते हो हर बार ज़्यादा कोसिस करने की जरूरत नहीं है थोड़े से मैं समझ में आ जाएगा कि देखो हमने यहाँ पर लिद्या standard hydrogen electrode और इस साइड हम क्या लिखते हैं oxidation लिखते हैं तो हम लिखेंगे zinc जो है zinc 2 plus में convert होगा यहाँ पर aqueous होगा और यहाँ पर solid होगा आपके मन में यह सवाल आना चाहिए और अगर नहीं आ रहा है तो भया मजबूर करो अपने दिमाग को कि यार सर आपकी बार आपने zinc इधर ले लिया बड़ी मर्जी है आपकी जब मन करता है आप इधर switch कर लेते हो metal को जब मन करता है उधर switch कर देते हो एक बार standard hydrogen electrode तुम यहाँ लगाते हो और उधर copper वाले में तुमने गुरू left में लगाया था ऐसा कैसे चलेगा इसका reason actually मिलेगा जबाब इसका कहाँ पे electro chemical series के अंदर जो की आगी आने वाला है अभी बस आप मेरे इस बात का समर्थन कर दीजिए कि zinc जो है वो standard hydrogen electrode के साथ क्या बनता है बोलो anode बनता है क्यूं बनता है उसका जवाब दूँगा बट अभी के लिए आप मेरे इस बात का समर्थन कर दीजिए कि standard hydrogen electrode के साथ अगर zinc लगाया जाएगा तो वो anode होगा लेकिन उसी standard hydrogen electrode के साथ अगर आप copper लोगे क्या लोगे क्या लोगे क्या लोगे क्या लोगे तो वो copper भीया बन जाएगा कैथोड क्यापर से कैथोड बनाएंगे जिंक से anode बनाएंगे किसके साथ standard hydrogen electrode के साथ अभी इस बात का समर्थन करिए बात में पूरी बाते में समझाओंगा अच्छा जी अब होगा क्या जैसे तुम इनको कपल करोगे यहाँ पर एक deflection आएगा एक कुछ value आएगी वो value मिलती है 0.76 volt और यह जो हमने 0.76 volt लिखा है यह इस cell का क्या है E naught cell है E naught cell is equal to 0.76 volt हो जाएगा बोलिए आप मेरी इस बात का समर्थन करते हैं क्या सायद हाँ हमने कोई तकलीप तो आपके लिए रखी नहीं simple simple lineagram clear करता जा रहा हूँ अच्छा ऐसी बात है तो आईए एक बार देख लेते हैं इसका representation मैंने यहाँ पर लिख रखा है और इसके हिसाब से अगर मैं क्या लिखूँ E naught से लिखूँ तो मुझे क्या लिखना चाहिए मुझे लिखना चाहिए right में से left को घटाएंगे क्या right में से left बताए right side में कौन है आप कहोगे sir वो है C है और यहाँ पर क्या होगा H plus slash H2 minus क्या है standard hydrogen electrode का reduction potential हमने यहाँ लिख दिया minus of हम यह लिख दिनगे जो की होगा जो की होगा यह बोलो यह बात समझ में आई है कहीं से दुख दर्द तकलिप नहीं होनी चाहिए यार इतना बहतरीन animation दिखाया यह सब भी animation ही है जो आप देख रहे हो PPT पे इसको बनानी में 5-5 घंटे लगे हैं पूरे figures को बनानी में समस उतना इसी को जतना मैंने यूज किया उतनी को मैंने खुद बनाया है बहुत अच्छा कासा time गया है भाई ठीक है क्योंकि सिखाना हमारी आदत में है आईए E naught cell की value तो वहाँ से चापेंगी मेरे भाई value लिख लो क्या लिखा है 0.76 volt यह क्यों लिखा हमने यारे यही तो है E naught cell यहाप लिख दिये अच्छा यह जो भाई साब है इनका तो 0 हैगा ऐसा कौन कहेंगे गया है भाई 0 आएगा अरे IUPAC बाबा ने convention दे रखा है वो मानना पड़ेगा हमें अच्छा चलो मान लेते हैं अगर कह रहे हो सर आप तो minus of E naught zinc 2 plus slash zinc is equal to 0.76 volt E naught zinc 2 plus slash zinc is equal to minus 0.76 volt अगर तुम्हें पूरी बात समझ में आ रही है अब तक की तो chat में जरूर लिखके दाना मैं हर एक comment पढ़ता हूँ हर एक comment पढ़ता हूँ क्योंकि मैं ये देखना चाहता हूँ मुझे improvement की कहां जरूरत है ठीक है भाई अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हें समझ में आ रहा है इस वाले जिंक का electrode potential जो की है होगा minus 0.76 volt सो परड़ पर clear है सर कोई दिक्कत नहीं आ रही है पूरी बाते समझ आ रही है अच्छा अगर मैं एक सवाल पूछू यहाँ पर चलो एक सवाल देता हूँ बताईए यहाँ पर cell reaction कैसे लिखा जाएगा यहाँ का cell reaction कैसे लिखा जाएगा मैंने बोला ना जितनी cell reaction मिले उसको एक बार देख लो जितनी भी फोटो मिले उसके लिए cell reaction लिख दो तो दिमारा दिमाग क्या होगा practice कर जाएगा अच्छा खासा इसके बाद हम इसा ऐसे चुटकियों में करते जाओगे आप देखो cell reaction निकालने की ना पहले ना पहले पहले आपको half cell reactions लिखने चाहिए क्या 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 half cell reactions लिखने चाहिए तो देखो भई पहले हम चलो यहाँ से सुभात कर देते zinc से ठीक है तो यह हमने लिया anode और अगला हम ले रहे है cathode पहला क्या है anode दूसरा हम क्या ले रहे है cathode anode हमने zinc का लिया तो zinc में क्या होगा बताइए zinc का क्या होगा यहाँ पर oxidation zinc जाएगा zinc 2 plus में और अंदर से अपनी निकाल देगा 2 electron बोलो बात का समर्थन करते हो क्या anode पे oxidation ही तो होता है यह तो पता है न मेरे भाई यह सर हमें पता है loan नाम की एक चीज LOAN तो left side में oxidation anode और negative यह बात हमें समझ में आती है cathode हमने किस के लिए बनाया है किस से बनाया है standard hydrogen electron से तो भाईया यहाँ पे cathode पे होता है reduction तो reduction के लिए आप लिखोगे 2 time H plus with 2 electron यहाँ पे बन जाएगा H2 gas अगर आप यहाँ पर phase वगारा लिखना चाहते है जरूर लिखेगा H plus के साथ आप aqueous लिखे क्योंकि आपका H plus कहाँ पे है जोडोगे तो यह भाईया 2 electron इस 2 electron से क्या हो जाएंगे cancel out हो जाएंगे ऐसा होने की condition में हम लिखेंगे zinc यह लिखेंगे zinc और साथ में लिखेंगे solid और उसके साथ यह लिखेंगे 2H plus जो की convert करके बना रहा है zinc plus 2 जो की है aqueous condition में और साथ में H2 gas बन जाएगा क्या बन जाएगा H2 gas बन जाएगा जिस तरीके से मैंने लिखा है यहाँ पे नहीं लिखते हैं यहाँ पे हटा दीजे ठीक है भाई बात समझ माँआगे या सर हम यहाँ पर cell reaction को आराम से लिख सकते हैं कोई समस्या नहीं है और इतना जितना हमने सीखा ना अरे इतना आ गया ना तो आगे कुछ नहीं बचा है अब हम सांदार जांदार चीज एक बार चीखने वाले हैं देखो भया अब हम आ चुके हैं नस्ट equation पर क्या नस्ट equation नस्ट equation एक ऐसा topic पहले इसको हटाते हैं रुकिये रुकिये यार कुछ तो लग रहा है यहाँ पर हम सीखने माने नस्ट equation किया देखो भया नस्ट बाबा ने बहुत अच्छा काम किया एक नंबर का सांदार जिंदावाद काम किया इन्होंने देखो हम अब तक हर बार आपसे यही कहते हैं कि ना वो जो बॉक्स है वो जो आपका बीकर है ना उसमें ना जो solution लेना तो वो solution वन बोलर ही लेना अब आप भी थक गया सर हर बार वन बोलर अगर मैं concentration को बदल दूँ तो इस cell पर क्या प्रभाव आएगा काउन बताएगा नर्स्ट बाबा बताएगे दुबारा सुनेंगे अगर मैं temperature को standard ना रखूँ 25 degree ना रखूँ मैं क्या रख दूँ कुछ बढ़ा दूँ या कुछ घटा दूँ तो उस cell के potential पर कितना फरकाएगा वो आपका cell खराब हो जाएगा कि ज़्यादा actively काम करेगा अगर हमें ये पता चल जाए कि ये cell ना इस temperature पर अच्छा परकॉम करती है तो यार हम उसी temperature आज़ पास बना देंगे और cell का अच्छा कारकरम चलता रहेगा electrode potential of the cell मतलब क्या E cell ध्यान दीजिएगा electrode potential of the cell E cell temperature भी या T temperature T and concentration of the metal ion मतलब लिखा जाएगा concentration of metal प्लस ये इस तरहे किसो देख लेजिए इनके बीच में एक relation बताता है क्या करता है एक relation बताता और उसी relation को ही nast equation बोला जाता है क्योंकि नर्स्ट बाबा एक scientist है तो उनको इजद बख्षने के चकर में ये नाम दिया गया है आगे आईए भी या अच्छा आगे नहीं आईए इसको पहले समझाई देता हूं आगे पहले ये समझाई देता हूं कि यहाँ पर हम कैसे लिखेंगे क्या लिखेंगे इन्होंने क्या बोला था आईए आईए लिखेंगे कैसे लिखेंगे nast equation की पहली line कि E cell is equal to E cell is equal to E not cell E cell is equal to E not cell minus RT by NF into ln Q यह क्या लिख रहे हूं सर बढ़ा जीव लग रहा है अरे Q को सुना होगा तुमने किसमे किसमे chemical equilibrium में अरे वही वाला Q है reaction percent नाम की एक चीज होती थी लेकिन यह जो लिखा गया है यह किस के लिखा गया है किसी cell reaction के लिखा गया है मेरे भाई यह relation किस के लिखा गया है यह लिखा गया है cell reaction के लिखा cell reaction के लिखा यहाँ पर मैं एक general cell reaction पर चर्चा करूँगा सुनना, दो मिनट दे दो, सारी लाइन दिमाग में उतार दूँगा, कि सल रेक्षन मैं एक जनरल ले रहा हूँ, जैसे AA प्लस BB, इसके बाद आएगा CC प्लस DD, कुछ याद आ रहा है, कुछ याद आ रहा है chemical equilibrium की, थोड़ी मोड़ी याद आई क्या, यस आ रही होगी, यह जो cell reaction है, यह मैंने एक general cell reaction लिया है, इस cell reaction का, अगर मैं कहूँ, कि तुम न, यहाँ पर लिख दो, reaction कोशंट Q की value, ठीक है, reaction कोशंट क्या होता है, वो मैं समझाना चाहता हूँ, reaction कोशंट Q की value, तो यह जो reaction कोशंट Q है, ऐसे लिखा जाता है, कुछ, कि concentration of C, जो product आपका C बना हुआ है, उसका concentration, इसके बाद power में लिखेंगे C, वो जो छोटू सा C है न, उसकी खोपड़ी प चोटा वाला D, ठीक है, अच्छा, कुछ-कुछ यादा रहा होगा, बराबर यादा रहा होगा, यहाँ पर आगे आप समझ गए होंगे, कि उपर हमें क्या लिखना होता है, उपर हमें product के concentration का multiplication, और नीचे reactant का लिखना होता है, A की खोपड़ी पे A रहेगा, B की को किसी भी time का क्या है, concentration है, हो सकता है reaction की शुरुवात हो रही हो, तब भी आप यहाँ पे रख सकते हो, हो सकता है equilibrium में पहुच गई हो, तब भी आप रख सकते हो, reaction खतम होने वाली हो, तब भी उन concentration को आप रख सकते हो, तो उस particular time का, जो reaction concentrate होगा, वो इस तरीके से लिखा जाएगा बात का समर्थन करते हैं जरूर करिएगा और यही रेक्शन को सेंट क्यूं है आप कहोगे एक बात बताओ गुरू यहाँ पे जो आपने यह लिखा है यह तो कहीं से सेल रेक्शन लगी नहीं रहा है अरे यार जनरल है अभी लिखके तुम्हें दिखाऊंगा वो भ से पुराना आदमी है यार आर कहता है कि मैं अलग नहीं हूँ मैं वही हूँ जो तुम कहते हो गैस कॉंस्टेंट क्या जो तुम कहते हो गैस कॉंस्टेंट अच्छा असर यह वही वाला है उसका तो हमें वैल्यू पता है 8.314 जूल केल्विन पहले लिखेंगे जूल इनवर्स मूल इनवर्स जूल केल्विन इनवर्स मूल इनवर्स बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं चीज को आर की वैल्यू यह होगी अच्छा आर यह हो गया टंप्रेचर टी है इसके बारे में तो मैंने ऊपर ही लिख रखा है टंप्रेचर है भया उस समय का अच्छा एन क्या है यह है ना सांदार बात एन क्या है खी एन जो है यह है number of number of electron number of electron involved in this reaction इस reaction को कराने में कितने electron का लेंदेन हुँ रहा है मेरे भईया, जब आप पढ़ते थे तो अभी ये पीछे, जो पढ़ाया था जो भी पढ़ाया था उसमें भईया, जिंक वाले चंडिशन में 2 इलेक्ट्रॉन का लेंदेन होता था और वही हम कट करते थे तो उस समय भया N की value 2 होगी जिंग के case में copper के case में भी 2 होगी रटना नहीं है यार आपको reaction में दिखा दूगा बट आप अभी समझिए कि जो N है वो है number of electron involved in this cell reaction बोलो सांधार बात होगी क्या अब एक चीज जो दिख रही है वो थोड़ा अजीब लग रही है सर वो लिखा है F और हमने कभी F के बारे में सुना नहीं है तो चलो यहाँ पर पढ़ाता हूँ F के बारे में F F होता है वह या Faraday's constant Faraday's constant constant देखो या Faraday's scientist का नाम है उन्होंने समझ लो एक constant बता दिया उनको इजद बक्सने के चक्कर में हमने इस F का नाम रख दिया है Faraday's constant यह होता क्या है F होता क्या है समझेगा ध्यान से 1 Faraday 1 Faraday is equal to is equal to charge on बहुत सिंपल सी बास है charge on 1 mole electron 1 mole electron देखो वह या क्या बोल रहा हूँ मैं 1 Faraday बराबर होता है 1 mole के electron के उपर कितना charge है अरे सर यह तो निकाल सकते है निकाल के एक बार बताईए अच्छा जी यहाँ पर देखो अगर हमारे पास 1 mole electron है तो बताईए हमारे पास कितने electron अरे सर यह तो बचपन की बाते हैं बचपन की बाते हैं पचपन में क्यों पूछ रहे हो multiply 23 हो जाएगा एक mol में इतने electron होंगे और लिखा कैसे जाएगा यहाँ पर unit लिखेंगे तो हम लिखेंगे mol inverse क्या लिखेंगे? साथ में लिखेंगे mol inverse क्योंकि एक mol में इतने electron होते है और एक electron पर कितना charge होता है? अरे सर वो भी जानता हूँ में 1.6 into 10 की पावर minus 19 कूलम होगा बो लिख सकते हैं क्या? और जैसे ही यह multiply होंगे एक जबाब मिलेगा खूबसूरत सा और वो जबाब आता है 9,6 4,8,7 ध्यान से सुनिएगा क्या आएगा? इसको जब आप multiply करोगे अरे घर बैटके आराम से multiply कर लो multiply करोगे आएगा 9,6,4,8,7 क्या लिखा जाएगा? कूलम मूल inverse देख लो भाईया यह लिखा जाएगा तुरंत नोट डाउन करें इस चीज़ को यह लिखा जाएगा लेकिन एक बाद बताओ पेपर में न जब तुमसे पूछा जाता है तो तुम्हें इतना अजीब अजीब नंबर देखके ना परिसानी होगी इसलिए भाईया इसको थोड़ा और simplify कर देते हैं यह करीब करीब बराबर है 9,6,5, double, 0 कूलम मूल इनवर्स के बोलो बात ठीक है क्या बोलो बात ठीक है क्या अरे 13 ही तो बढ़ाया यार उतने को तो neglect कर सकते हो जब तुम calculations करोगे क्योंकि इस chapter से maximum आपको numericals ही दिख रहे होंगे ठीक है तो क्या आपको यह समझ में आया है यह जो formula हमें दिया गया उस formula के अंदर Q क्या है reaction quotient है R क्या है gas constant है T क्या है temperature N क्या है number of electron है F क्या है Faraday है और एक Faraday जो है 96500 Coulomb mole inverse के बराबर होता है अब कहोगे सर E naught cell के बारे में तो बताया है नी अरे मेरे बुद्धु भया इतना तो आपको पता ही इतने देर से calculate करा रहा हूँ ठीक है तो देख लो भया यह है हमारा नौस्ट equation अब हमें क्या दिख रहा है इसको ध्यांच देख लेजे ध्यांच देख लेजे E cell E cell बदल जाएगा अगर आप temperature बदलोगे E cell बदल जाएगा अगर तुम Q बदलोगे मतलब की concentration बदलोगे क्योंकि इधर concentration का ही तो time है और किस तरीके से बदलेगा वो हम इस equation में रख करके निकाल लेंगे बात simple बोल रहा हूँ कि नहीं यस जनाब एकदम simple सी बात है अच्छा जी आप देखो तोड़ा अगर solve करें न तो इस तरीके से लिखेंगे इसको लिखेंगे E cell is equal to E cell is equal to E naught cell minus RT ln Q अगर मैं ln को log में लिखू तो कैसे लिखते हैं 2.303 लिखते हैं क्या मैं यहाँ पर directly लिख रहा हूँ 2.303 लिखेंगे यस और इसके लिखते ही यह ln Q अब क्या हो जाएगा log Q हो जाएगा यह सब तो पता ही होगा यार अच्छा जी यहाँ पर देखो जो T लिखा जाता है यह जो T लिखा जाता है वो temperature है मान लिजी मैं कह रहा हूँ मान लिजी यहाँ पर T क्या है 25 डिग्री है 25 डिग्री सेल्सियस है मतलब की 298 केल्विन है अरे यह तो आता ही होगा यार केल्विन में कैसे convert करेंगे 273 जोड देंगे ना भाई या सर यह सब आता है सर कहां फस रहे होगा आप अच्छा यह रख देते हैं यह भाई साब 298 यहां पर रख देंगे अच्छा नीचे आप देखो हर सल रियक्षन के लिए N की वैल्यू अलग अलग होगी कहीं पर एक इलेक्ट्रॉन का लेन देन होगा तो N की वैल्यू वन होगी कहीं पर दो इलेक्ट्रॉन का लेन देन होगा तो n की value 2 होगी, हो सकता है 3 electron का lane देन हो, तो n की value 3 होगी इसका मतलब n यार बड़ा जबरदस्त variable है इसका मतलब हम इसकी कुछ value नहीं रख सकते n रख देते हैं, अभी अभी मैंने फैराडे की value निकाली है एक फैराडे की value हमने क्या निकाली हमने निकाली है f कहा गया भाईया, यह यह वाला रखते हैं अभी फिलाल यह वाला रखते हैं 9, 6 4, 8, 7 अच्छा, कुछ बाकी रह गया क्या, r, r यहाँ पर multiply नहीं किया मैं कर देता हूँ, multiplied by यह वाला नकल मार लो यार 8.31 1, 4 कहोगे सर्यार नकल्ची बना दोगे इस तरीके से हैं, अच्छा जी यह जो भारी भरकम सा दिख रहा है जब आप इसको solve करोगे, क्या करोगे solve करोगे, तुम्हें करना नहीं है बस तुम्हें जानना है कि कैसे आया है हमने जब यह सारी values यहां पर रख दी और उसको solve किया तो हमें कुछ मिला हमें कुछ मिला जो आपको बताया जाएगा, क्या? हमें जो मिला वो आपको बताया जाएगा कि यहां पर आएगा 0.059 divide by n into log cube देख लो यह, यह मिला हमारा formula, यह छोटू हो गया कि नहीं बाकी सारे लोग गायब कर दिये, मैंने यह दिखा दिये मैंने temperature क्या रखा, ध्यान रखना इस समय मैंने temperature ठोड़ा fix कर दिया हमने सोचा यार हर बार 25 degree ही पूछते ही, और actually आपके paper में 25 degree ही पूछा जाता है और 25 degree के अलामा कुछ होगा न, तो भाया कुछ नहीं करना T की जगा पे वो temperature रखना, बट Kelvin में रखना रखलोगे क्या, यास, रख देंगे अब यह हमारा final formula है कि E cell is equal to E naught minus 0.059 divide by N into log Q अच्छा, एक बाब बताओ सब इस से आसान होगा क्या solve करना नहीं, थोड़ा सा तो कठीन हो, लेकिन कोई बाब नहीं देखो, अगर और ज़्यादा simplify करना चाहूँ न, तो क्या करो यह लिखा है 5,9, क्या मैं इसकी जगापे 6 लिखतू क्या मैं इसकी जगापे 6 लिखतू, भाई, यह 9 है तो थोड़ा-थोड़ा ठीक लग रहा है, कि हाँ सर लग रहा है, हमें याद रह जाएगा आप काओगे सर उपर वाले से solve करूँ या नीचे वाले से, तो actually बात यह है कि रखना तो तुम्हें यहीं चाहिए, लेकिन मैंने आज तक यह देखा है मैंने master's करी है chemistry में, IIT से, तो मैं तुम्हें बता दू, कि भाईया मेरे यह 6 रखोगे, कभी बहुत बड़ा अंतर नहीं आता और आपके paper में, जो भी जवाब मिलेगा ना, वो एकदम, एकदम मैं कह देता हूँ, सही मिलने वाला है मतलब, नहीं मिलने के तो चांस ही नहीं है, वो जो options बनाएंगे न, चार, उसमें आपको दिखने लग जाए, तो कि बहुत करीब options इन case में बनते ही नहीं है वो teacher मान के चलता है कि बड़ा-बड़ा multiplication है, थोड़ा-थोड़ा ज़ादा gap दे दो मैंने बोल दिया है कि मैं master's तक की chemistry की बात कर रहा हूँ, कहीं दिक्कत नहीं आए मुझे ये रखने से लेकिन कोई नहीं जैसा हम रखते हैं, अगर आपका दिल करें तो भईया ये रख लिया करो, लेकिन मैं तो भईया यहीं रख करके अपना काम चला देता हूँ तो बोलो भईया, nurse equation का ये oversimplified form दिख गया है क्या, अब तुम्हें क्या करना है, अब तुम्हें cell reaction लिखना है, उस cell reaction से क्यों लिख देना, और देख लो कितने electron का transfer चल रहा है, and लिख देना, मामला खतम, यही है nurse equation, आई ये स्वागत करते हैं अंगले page पे, ये क्या है भ ये कोई metal है, जो की aqueous condition में है, वो N electron लेता है, और अपने N plus को satisfy करके neutral हो जाता है, और metal solid हमें मिल जाता है, इसके लिए हमें क्या लिखनी है, nurse equation लिखनी है, तो मानलो अगर हमें इस दुरुबात करनी है, इस cell का, इस half cell के लिए, तो हम लिखेंगे, E cell is equal to E naught, E naught cell, E cell is equal to E naught cell minus 0.059, देखो यार सुरुवात में ही आदप नहीं खराब कराऊंगा, वो मैं practice के time आपको सिखा दूँगा, divide by N, इसके बाद आप लिखोगे log, अब क्या लिखते हैं बताओ, बताओ क्या लिखते हैं, log क्यू लिखते हैं, और N लिखते हैं, भाई, N तो यही चाप दिया अच्छा, log क्यू क्या होगा, क्यू में क्या होता है, पहले product side लिखते हैं, क्यू में हम लिखेंगे product, तो लिखेंगे MS, M S, divide by, क्या लिखेंगे, M N, plus aques, aques, यह लिखेंगे, बो बात ठीक है क्या, बोलो बात ठीक है क्या, सर समझ नहीं आया, सर समझ नहीं आये, क्यों कहां से लाए हो, अरे ये जो लिखा है ना, इसके लिए पहले क्यों अलग से लिखाता हूं, क्यों क्या होता है बता हूं, अरे ये होता है, product की concentration उपर लिखी जाती है, product की concentration उपर लिखी जाती है, और नी का है in chemical equilibrium कि भाया किसी solid का concentration आपको क्या मानना है 1 मानना प्यावर solid का प्यावर liquid का concentration हमेशा आपको 1 लेना है अच्छा इसका मतलब क्या हुआ कि Q is equal to हो जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि Q is equal to हो जाएगा 1 by concentration of MN plus x बोलो बात ठीक है क्या यह हो जाएगी अब हम क्या करेंगे हाप इलाके पुप करतेंगे कुछ नई कहानी नहीं करनी है यह चीज बस हटानी है इसकी जगापर 1 लिख करके अपने घर पे सो जाना है that's 8 यह रहा 1 भया मिल ग लगाईए भया copper 2 plus के case में लगाईए यह वाली भाई साब इसी की तरह तो है यहाँ पर देखो solid मिल रहा है यहाँ पर आयन है two electron बस भया डारेक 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 इसी में रख दो क्या लिखोंगे E cell is equal to E naught cell minus minus of 0.059 divide by divide by two यहाँ पर दो electron का लें देन हो रहा है तो अभी तो यह दो electron लेकर करके अपने आपको neutral कर रहा है तो यहाँ लिखोंगे two अच्छा यह लिखने के बाद क्या लिखोंगे log लिखोंगे भया लॉग ठीक अब लिखोंगे one by concentration of this one by concentration of अभी यह देखों copper तो solid है तो copper solid का तो उने ऊपर one लिख दिया और इस भाई साब को नीचे लेकर चलिए इज़द से उतार दीजिए इनको यहाँ पर copper two plus लिख देंगे तो यह होगा nursery question of this reaction ठीक है सम्मान दीजिए इनको बात समझ में आ रही है भाई यह सर आ रही है बलो मेरे इस बात का संपून समर्थन है क्या यसर आगे बढ़ जाईए एकदम सही समझ में आ रहा है अब आपके सामने हमने रखा हुआ है nursery question of the daniel cell अरे इसको पहचानो यार पहचानो है कौन ये यही तो हमारा असली dawn है पूर एकदम सुरू से लेके हम daniel cell daniel cell पढ़ते रहते हैं ठीक है यह क्या है यह गैलवैनिक cell है यह बोल्टाइक cell है बस यहाँ पर यह fix कर दिया जाता है बस यहाँ पर यह fix कर दिया जाता है कि यहाँ पर जिंक जो होगा वो एक anode होगा और जो हमारा copper होगा वो एक cathode होगा यह fix कर दिया जाता है बाकी metals नहीं होगे अगर हम daniel cell सब्द यूज कर रहे हैं तो daniel cell actually क्या है एक ऐसा cell है जहाँ पर यह जो copper है वो cathodic compartment में होगा और यह जिंक जो है anodic compartment में होगा मामला इतना ही है अच्छा ऐसा होने की condition में इस किसल reaction तो यार बच्चे बच्चे को पता है क्योंकि यहां तक चले आये वो पढ़लिक करके तो बच्चे बच्चे को पता है अब किसल reaction यही होती है बताने की कोई कास जरूरत नहीं है अरे जिंक anode था तो जिंक का क्या होगा जिंक का क्या हो नोतू होता है औरह 로 कॉपर का हो बोलो भाई रहा है उसमें कोई कोई दिक्कत की बात नहीं है समझ में पूरा आ रहा होगा टा मेरी को निखना था मैं बहुति को निखना था मैझ मज़े ship देना अगर तुम अगर तुम अच्छा एक बाह बताओ यह 1.1 वोल्ट कैसे आया होगा क्या बता सकते हो 1.1 वोल्ट कैसे आया होगा अरे निकालना सिखा चुका हो वीडियो में आरे भाई इसका मतलब यह है कि हमने यहां पर कंसेंट्रेशन 1 मूलर सल लिया हुआ है और यहां पर यहां पर क्या लिखना चाहिए हमें जिंक लिखना चाहिए क्या लिखना चाहिए और यहां पर हमें concentration of copper 2 plus लिखना चाहिए बोलो बात ठीक है क्या बोलो भई बात ठीक है क्या और ये concentration अगर हम 1 molar ले और ये भी हम 1 molar ले तो इस cell के द्वारा जो E0 cell आता है वो 1.1 volt आता है ये तक बाते हम ने समझ रखी है लेकिन अब हम यहाँ पर इस jink का concentration इस jink का concentration अब हम 1 molar नहीं लेंगे जिंक 2 plus की concentration अब हम 1 molar नहीं लेंगे हम copper 2 plus की concentration 1 molar नहीं लेंगे हम पग गए है 1 molar molar देख करके अब हम इसके अंदर हम या तो molar टी घटा देंगे या तो molar टी बढ़ा देंगे दोनों के condition में कुछ कर देंगे मतला हम 1 molar नहीं रखना चाहते अब ये standard condition नहीं है अब ये e-cell का standard condition नहीं है आप मेरी इस बात से सहमेत होंगे अच्छा अगर मेरी इस बात से सहमेत हों तो आप ये भी तो कहिए कि sir अगर आपने concentration बदल दिया तब तो e-cell की value बदल जाएगी और अगर e-cell की value बदल गई तो क कुछ होगा मेरे को नहीं पता क्या होगा बट ये है कि वह 1.1 बॉल्ट नहीं होगा क्योंकि हमने concentration बदल दिया है तो e-cell की value बदल जाएगी बात का समर्थन है जरूर होना चाहिए आईए आईए आपको बताता हूं यहां पे माल लिजिए कि e-cell की value e-cell की value आ जाती है कितन है तो नहीं किसी को नहीं होनी चाहिए अच्छा जी अब हम अगर e-cell लिखें देखो जो जो समझा रहा हूं हर एक line important हो सकता कोई line repeat होके भी आ रही हो लेकिन तुम्हें एक सब्द आना चाहिए वो important है e-cell is equal to e-cell minus of 0.059 divided by n और इस सरे n कैसे लिखेंगे देखो भई यहां copper two plus था वो copper में जाते वक्त वो दो electron खा गया copper यह zinc जो है zinc two plus में जाते वक्त अपने अंदर से उसने दो electron निकाल दिये ठीक है और यही electron जो zinc ने निकाले थे वही copper खाया था इसका मतलब यहां पर lendेन कितने का है दो electron का तो निश्चित रूप से यहां पर आपको लिखना च क्या लिखना चाहिए n is equal to two लिखना चाहिए क्या लिखोगे n is equal to two लिखोगे बोलो लिखोगे क्या या sir जरूर लिखेंगे है ना समर्थन में है आप अच्छा जी अब अगला क्या है log log concentration of क्या लिखेंगे product तो भया product में यह तो copper लिख रखा है इसको तो आप one मानेंगे क zinc tune plus क्योंकि यही चीज तो aqueous होगी और aqueous वाले कही concentration लिखना है यहाँ पर देखो यह तो solid है यह भाई साब aqueous है तो बस आपको क्या करना इसको छोड़ दीजिए इसको लिख लीजिए नीचे आप लिखेंगे concentration of this क्योंकि product कोई तो नीचे लिखेंगे ना भई yes यह रह यहाँ पर concentration 1 molar नहीं है अच्छा तो e cell की value आ जाएगी यहाँ पर अच्छा मैं आपसे पूछों कि यह जो e naught cell है यह कितना होगा क्या यह बदल जाएगा अरे भाई e naught cell की value ही तो यहाँ पर लिखा था मैंने कितना 1.1 तो देखेगा e cell की value मैं वहाँ से लिख देता हूँ plus x volt plus x volt और अभी मैंने जो लिखा था न 1.1 volt यह कब का था जब हमने concentration 1 molar लिया हुआ था तब का था न इसका मतलब यह e naught cell होगा minus of 0.059 divided by 2 into log zinc 2 plus divided by copper 2 plus अब देख लो आपको ध्यान से सुनिएगा paper में आपको इसकी value दी जाएगी e cell की value दी जाएगी यहाँ पे इसकी value दी जाएगी यहाँ तक की बात clear है और इसमें से इन दोनों में से किसी एक की value दी जाएगी दूसरी आपको निकालनी होगी यहाँ दूसरा सवाल यह होगा कि यह दोनों values दी जाएगी और आपसे पूछेगा बताईए x की value क्या होगी तो क्या आप निकालनी ही पाएगे जरूर निकालनी जाएगे तो नस्ट equation क्या करने को बता रहा है वह आपको e cell निकालने को बता रहा है अलग अलग concentration of zinc 2 plus and copper 2 plus में बलो बात का समर्थन है क्या यह सर अब आईए एक सवाल करा देता हूँ यह सवाल करते ही आपका दिमाग खुल जाएगा यह question एकदम ही पीछे वाले पर based है कोई अलग से बुद्धी नहीं लगानी है यह पूछा गया था डली 2011 में तीन नंबर का क्या लिखा है यह cell लिखा हुआ है cell के साथ अब देखो एक नई चीज जुड़ी है जो है concentration में टू मोलर है इसका मतलब है कि जीन गूपलस जो है और कितने मोल है ऑई यह TOM काहां पर यह तू के ओन्ध तो समझने में कोई दिख्कत नहीं हो रही में नहीं होंगी है अब लिखाए कि write the equation for the half cell ये देखो यार ये तुम्हें आता है इसमें कोई दिक्कत नहीं है हाफ सल लिख ले जाओगे अरे सर नहीं आता एक बार बता दीजिए चलो भी या पहला लिख के दिखाता हम कैथोड कैथोड कहां रहता है बताई कैथोड किसका बनता है आपको पता है जिंक और क ये convert हो जाता है copper में किसमें copper में और क्या होगा solid होगा यहां पर दो electron यहां पर इसने दो electron लिए होंगे तक इसका reduction हुआ होगा अगली चीज़ है अगली चीज़ है यह जा रहा है जिंक 2 प्लस में और 2 प्लस होगा एक्वस कंडिशन में और साथ में 2 इलेक्टोन निकल रहा होगा तो भाईया यह मैंने लिख दिया इसका हाफ सल लिख दिया अगर आप कंसेंट्रेशन पीछे वाले सवाल कोई भी पिला दिया है कुछ नहीं है यह 0.059 डिवाइड बाइड वाइड टू आप देखो यार 59 को केल्कुलेशन के वक्त आप क्या कर सकते हो 6 आराम से कर सकते हो यह दो भाईया मैंने लिख दिया अच्छा इसके बाद लॉग लिखेंगे यह जो आपने हापसल के थ्रू क्या लिखा है हापसल लिखा है उसके थ्रू आपको क्या लिखना चाहिए सेल रियक्षन लिखना चाहिए और जैसे ही आप सेल रियक्षन लिखें तुरंत आप इसके उपर कमेंट कर पाएंगे तो चलिए भी या लिख देता हूँ, cell reaction क्या होगा, आपको होगे sir, zinc होगा, इसके बाद लिखा जाएगा copper 2+, with 0.5 molar, ये convert हो रहा है, zinc 2+, में 2 molar के साथ, साथ में होगा copper solid, बोलो बात का समर्थन करते हो क्या, मैंने कुछ नहीं किया, इसको जोड दिया, ये लिखा, ये लिखा इसकी concentration छाप दी, इसको लिखा, उसको लिखा, और दो electron को, इस दो electron के साथ cancel कर दिया भई, और ये जो cancel हुआ है, यही तो n की value है, number of electron involved in this reaction is 2, मतलब आपको क्या लिखना है, इसके बाद नीचे यहाँ पे 2 लिखना है, लिख दिया क्या, एकदम clear है, sir clear है, super duper clear है, आब इ concentration किसका लिखेंगे, zinc 2 प्लस का, क्योंकि product side में वही है, तो बताइए क्या लिखा जाए, तो zinc 2 प्लस का मैं direct लिख देता हूं, ऐसा करता हूं, अब मैं direct लिख रहा हूं, ठीक है, भाई, कोई समस्या, कोई परिशानी शायद नहीं होगी, क्योंकि 2 प्लस को आप यहाँ पे divide by 0.5, is equal to क्या हो जाएगा, log, log, इसको क्या लिखते हो बताओ, अरे ऐसा करो, 2 को multiply कर दोगे, तो आएगा 4, ठीक है, log 4 आया, अब log 4 को लिखने का तरीका क्या लिखोगे, लिखोगे log 2 की power 2, मैं यहीं बता रहा हूं, log के tongue सीख जाओ, आगे बस direct मैं बताऊँगा, ठीक ह तो यार, log 2 आपको आना चाहिए, नहीं आता तो बताऊँगा, नहीं आता तो बताऊँगा, ऐसा नहीं नहीं बताऊँगा, log 2 की value होती है, मेरे साथ बोलो 0.3, अगर direct बोलना है, तो 0.3 और आपके level पे 0.3 sufficient है, otherwise क्या होता है, गो भी लिख दूँँगा, 2 multiplied by 0.301 होता है, यह log 2 की value है, log 2 की value होती है, 0.301, multiply कर लिया, तो इसकी value क्या निकल करके आएगी, इसकी value निकल के आएगी, 0.602, कोई दिक्कत तो नहीं है, इसकी जगा पे मैं directly यह put कर दूँ, directly यह put कर दूँ, यह sir कर दीजी, इसमें क्या बड़ी बात है, E cell is equal to E naught cell, बताए E naught cell की value क्या समझा रहा है, पीछे value दी गई थी, तो तुम्हें paper में भी दिया जाएगा, ऐसा नहीं नहीं दिया जाएगा, आपको दिया जाएगा E naught cell, E naught cell for this is 1.1 volt, यह given होगा, रटे नहीं मारने हैं, यह given होगा, ठीक है, ओके, यह आपको given होगा, दिया जाएगा, तो आप directly यहाँ इसकी value put कर दो, अरे सरकुछ तो बचा ही नहीं, 1.1 minus 0.06 divided by 2 multiplied by इसकी जगा पे तो क्या लिख दिया हमने 0.602 लिख दिया, यह जो भी है, इसका आप करेंगे अपने घर पे बैट के calculation, यहाँ पे multiply y कर लेना, आपको जबाब मिल जाएगा, जो भी आएगा, वो आप लिख लीजिएगा, मल्ड application कर लो यार घर पे, अच्छा जी नहीं, तो फाल्तू के time हमें इस पे लिखाने पड़ेंगे, concept आपको पकड़ में आ रहा है क्या, एक दम से आ रहा है, आपने जो सीखा, हमने एक question में लगा के आपको दिखा दिया, आपको मजा आया, अच्छा जी, अब आ जाती हैं आगे, ये question करिएगा, ये question करिएगा, पढ़िए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा गया है, कि जिंक rod is dipped in this smaller, this smaller solution of, okay, जिंक SO4, अच्छा, इसका मतलब ये कह रहे हैं, कि हमने एक लिया हुआ, यहाँ पर बना देता हूँ, मैंने एक लिया हुआ है, जेडन SO4, जेडन SO4 का solution, किसका लिया है, जेडन SO4 का solution, और इसका जो है concentration हमने ले रखा है, 0.1 mole का, 0.1 mole का ले रखा है, इसके अंदर present है, और इसी के अंदर हमने जिंक की rod डाली हुए, अच्छा, हाफसल बना रहे हैं, यह क्या कर रहे हैं, हाफसल बना रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर क्या हो, ठीक, तो इन दोनों के बीच में क्या होता है, electrode potential का gap आता है, यहाँ पर पढ़ा था ना में शुरुवात में, यहाँ पर क्या आएगा, gap आएगा potential का, जिसकी वज़ा से इसके उपर क्या दिखेगा, electrode potential दिखेगा, लेकिन यहाँ पर पता है क्या एक condition द 0.1 molar, हम अब यह नहीं लिख सकते, क्योंकि हम यह तब लिखते थे, जब पानी में जाने के बाद, G904 पूरी तरह से टूट जाता है, अब उसने condition लगा दी, कि जो salt लिया है तुमने, G904 वो सिर्फ 95% टूटता है, वो पूरा नहीं टूटता, अच्छा, अगर वो पूरा नहीं टूटता, तो concentration किस तरीके से लिखा जाएगा, देखिएगा, यह जो हमने लिखा, यह तो भीया गलत है, क्योंकि यह इस बात को मान के लिखा जाता है, कि 100% dissociation हुआ है, तो इसको लिखने का क्या तरीका है, यह तरीका है, आप क्या करूँ, लिखो कि कितने mole थे, 0.1 mole per liter थे, उसका केवर 95% ही तो टूटा है, तो 95%, ठीक है, तो concentration multiplied by 95, और यह percent कर दिया, तो यह आ जाएगा, इसको calculate करके, तुम्हें समझ में आएगा, कि यह होगा, 0.095 molar, यह होगा न, अरे भाई, यहाँ पर 0.1, यहाँ पर क्या हो जाएगा, multiply करने पर 3 digit पीछे point से, यह र अब तुम्हें जो concentration रखनी है न, वो point 1 मत रख देना, अब तुम्हें यह रखना पड़ेगा, मेरे भीया, अच्छा, यह बात थी क्या, यस, और इन्होंने temperature को देखेगा, temperature 298 Kelvin है, तो कोई ड़की बात नहीं है, उस formula में मेरे 25 degree रखा था, 298 Kelvin ही, रखा गया था, calculate the electrode potential, य यहाँ पर चल रही है, E cell की बात, इस समय concentration देख लो, यह 1 molar तो है नहीं, अच्छुली concentration तो यह दिख रहा है, 1 molar तो है नहीं भीया, अगर 1 molar यह नहीं है, तो यहाँ पर E cell ही लिखो गया, यही calculate करने के लिए, आपको यही calculate करके बताना है, क्या लगाएंगे, E cell निकालने क भी लिख सकते हो तुम, है ना, क्या होगा, जिंक 2 प्लस दो इलेक्ट्रोन ले रहा होगा, और वो खुद को जिंक सॉलिड में convert कर रहा होगा, यह reaction हो रही होगी, अब इस reaction के लिए हमें क्या लिखा है, नस्ट equation, तो यहाँ पर लिखोगे E naught, फिर लिखोगे जिंक 2 प्लस और भया, आपके जो final result होगे, उनमें कोई खास फर्क नहीं आने वाला, जो फर्क आएगा, वो आपका जो point होगा, दस्मलाव होगा, हिंदीम बूलते हैं, उस तो क्या बूलेंगे, उसके तीन digit पीछे दिक्कत आएगी, कोई बात नहीं, वो पूछता ही नहीं है, अच्छ लिख सकते हैं, जिंक 2 प्लस, मामला ठीक लगा रहा है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर कौन सा जिंक 2 प्लस की concentration रखोगे, यह रखोगे, इसके बाद आप solve करने की कोसिस करोगे, अच्छा जी, इनॉट सेल भी रख देते हैं, क्या होगा, माइनस 0.76 वोल्ट, और यहाँ पर इसको calculate करेंगे, तो कितना आएगा, 0.03, यही आएगा ना, calculate करकर देखो, जो फायदा है कि नहीं, 6 कलके नहीं, आपको दिख रहा है, क्या 2 से कट रहा है, वाँ भाई, इसको कैसा लिखेंगे, log concentration of this है, तो log 1 by b, यह जानते हो क्या, log 1 by x कर लो, 1 by x को कैसा लिखते हैं minus log x लिखते हैं, यह log का character है भाई, क्या, कि जब log 1 by x लिखा हो, आप उसको log x के form में लिखना चाहेंगे, तो सामने आपको minus लगाना पड़ता है, अच्छा जी, इसका मतलब हो, अगर मेरे को लिखना हो, log concentration of zinc 2 plus, तो मुझे सामने क्या लगाना पड़ेगा, minus sign लगाना लो, यह minus sign इस minus के साथ multiplication में है, तो भाईया यह plus हो जाएगा, आइए, बात समझाते हैं, और clear करते हैं, यहाँ पर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और यह तो भाईया multiplication में हैं, यह दोनों multiplication में हैं, अब value रख दो, और अपनी घर पे बैटके, आराम से calculate कर लेना, कि 0 0.03 multiplied by log of this, यह value यहाँ पर लिख दो, 0.095, क्या 0.095, यहाँ से calculation के बाद आपको ESL की value मिल जाएगी, सर्थोना calculation भी करा दिया करिए, देखो गईया, आपको notes दिया गया है, उसके notes मेंना, एक एक line मैंने calculate करके लिखी, खुद ही लिखिये मैंने, और मैं तो यह कहूंगा, यह video देखते वक्त, आपके पास, उस notes का printed form जरूर हो, यार, तभी तुम आनंद उठा पाओगे, मैं उसी sequence में पढ़ा रहा हूँ आपको, उसी sequence में पढ़ा रहा हूँ, जो हमारी यह animated video है, वो सब कुछ उसी sequence में बनाई गई है, जिस sequence में मैंने आपके लिखा हूँ है, उसको पढ़ने के बाद आपको कुछ भी पढ़ने के जरूरत नहीं है, previous question लगाने के जरूरत नहीं है, क्योंकि हमने इतने previous question उसमें करा दिये हैं, कि तुम्हारा दिल खुस हो जाएगा, उसके अलावा जरूरत नहीं है, concept बहुत ही अच्छे level का आपको समझ में आ जिस तरीके से मैंने P-Block में बोला था, और P-Block के अंदर बच्चों ने बोला था कि भाया रटना पड़ता है, लेकिन बाद में जब वीडियो देखा तो मैंने comment देखा यार, प्यारा comment करके रखा हुआ था आपने, कि भाया मैंने 4 दिया, पूरा करके आया हूँ, एक भी P-Block के question गलत नहीं हुए, हमारी reactions हमें यार थी, exam के hall तब, इस तरीके से यहाँ पर भी होने वाला है, बहुत ही प्यारा chapter है, बहुत मज़ा आता है, ठीक है, तो यह calculation की जो बात है, वह वहाँ पर आप notes में देख सकते हो, वैसे यहाँ पर हई क्या यार, इसको multiply करना है, य थोड़ा gap देखे बनाएगा, क्योंकि log वाले form को बहुत अच्छे से बचा जानता नहीं है, तो वहाँ पर थोड़ा gap जरूर रखते है, exact points नहीं होते है, मतलब वह जे ही बगरहे में डालते हैं, बहुत ही कम gap वाले options आप में निगरे लेगा, तो देखो इसको लिखने का तरीका बताता हूँ, लिखा 0.095, तो यह 5 है, तो इस 9 को आप क्या करोगे, तो यह हो जाएगा 1, ठीक है, तो अगर आप इसको लिखोगे, तो क्या लिखा जाएगा, log, अरे 1 इसलिए कह रहा हूँ, actually क्या हो जाएगा, 95 की जापे मैं 100 लिखना चाह रहा हूँ, but that's it, ठी कुछ अलग से नहीं होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 0.1 हो जाएगा, अरे इतना तो मैठ आता ही होगा, अब यह क्या लिखा, log 0.1, इसको कैसे लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो, तुम log 10 की पावर minus 1, यही चीज तो थे 10 की पावर minus 1 मतला 1 by 10, और यह क्या है, 0.1 अब इसके लिखोगे, तो क्या लिखोगे, minus 1 into log 10, बोलो लिखोगे क्या, minus 1 आगया जाता है, log की अगली प्रापर्टी, यहाँ पर हमने यूज कर दी है, वो भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, अगर लिखा जाए, log 10 की पावर x, तो यह हो जाएगा, x into log 10, और आप जा रखना होगा, इसका मतलब finally हमें minus 1 आएगा, तो इसको solve करने पर आप समझो minus 1 आया है, अच्छा, minus 1 आया है, चलिए जी, यह चीज नोट कर लीजी, मैं इसको यहाँ से हटा रहा हूँ, यहाँ समय इस चीज को हटा रहा हूँ, ओके, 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 ठीक है, यहाँ पर आप क् minus में हो जाएगा, वो किस में हो जाएगा, minus में आजाएगा, अब देखो, minus यह भाई साब भी है, minus यह भाई साब भी है, इसका मतलब यह भाई साब लोग जुड़ेंगे, और जुड़ने के बाद लिखे जाएगे, minus 0.7 में तो कोई फरक नहीं पड़ रहा, यह 6, 3 के साथ जुड़के 9 हो जाएगा, और आप अपने नोट में जब मिलाएंगे, तो आपको लगेगा क्या रहे, यह तो दम करीब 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 का माम लाग है, एकदम सही है, एक्दम सही है, एक्ड़ी क्या होता है, लाष्ट में जीरो बन आता है, तो थोड़ी से बुद्धी लगा होगे तो calculation छोटा हो जाएगा को सही जबाब मिल जाएगा ठीक कोई दिकत तो नहीं होनी चाहिए आगे आ जाते हैं यहाँ पे देखिएगा आगे क्या अगे क्या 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 इन्होंने देखो भया लिख रखा क्या 298 कल्वन मतला इन्होंने 25 डिग्री रख रखा है आप से इसी पर पूछा भी जाता है हर बार पूछा जाता है अब आए यह इन्होंने रेक्शन बताई हुए है और यह बताना यह चाहरे हैं कि जो आरन 2 प्लस है उसकी concentration इतनी है और क्रोमियं 3 प्लस की concentration भया इतनी है अच्छा इसके इन्होंट वैल्यूज दिए गए हैं जो कि हमें required होंगी, जरुवत पड़ेगी, हमें निकालना क्या था पता है, EMF निकालना है, इसका मतलब यह 4 है, नर्स्टी क्वेशन लगाऊँ है, और आपको जबाब ऐसे दड़ाक से दूँ, लेकिन EMF निकालते हैं वक्त हमें किन चीजों की जरुवत पड़ेगी, N की जरुवत पड़ेगी, और किसकी जरुवत पड़ेगी, E not cell की जरुवत पड़ेगी, बोलो पड़ेगी की नहीं, यस पड़ेगी, and किसकी जरुवत पड़ती है, क्यों की जरुवत पड़ती है, तो चलिए निकाल लेते हैं सब कुछ, भया N निकालना है, N कैसे निकालनेंगे, पहले लिखेंगे half cell, half cell लिखेंगे, ठीक है, किस पे, cathode वाली लिखते हैं पहले, समझाता हूँ, cathode वाली, cathode पे क्या होता है, reduction किसका हो रहा है, यहाँ पे चेक करिये, reduction को किसका हो रहा है, chromium तो oxidize जो कि 3 plus हो रहा है, और यह प्लस 2 जो है, लग रहा है, यह neutralize हो रहा है, तो नि लिखेंगे, यही तो लिखेंगे ना भीया, या सर, अगला होगा anode, और anode चिला के बोल रहा है, भीया, anode का मतलब हो रहा है, हमारा oxidation करवादो, किसका oxidation हो रहा है, chromium का, तो आप लिखोगे chromium, क्या लिखोगे chromium, और यह क्या solid है, यह भाई साब chromium plus 3 में convert हो रहे हैं, और 3 electron निकाल रहे हैं, बाट ठीक है, अच्छा, अब हमें इसके cell reaction की जरूरत होगी, cell reaction की जरूरत होगी, cell reaction कैसे निकालते बताइए, cell reaction में क्या अगर ना, इनको जोड़ देना है, लेकिन जोड़ते वक्त एक साउधानी वरत नहीं होती है, कि यह जो electron है ना, यह दोनों इधर cell reaction में कोई electron दिखता नहीं है, यह cell reaction है हमारा, इस cell reaction में कहीं भी आपको electron नजर नहीं आएंगे, तो हमें क्या करने, इलेक्टोन बराबर करने का तरीका क्या है? बराबर करने का तरीका क्या अब हाई आठ फुए ल marketers रीकिस चीज़ से बराबर किया जा सकते अगर हम डू को multiply कर दे थ्रीं से तो ये हो जाएगा six और ठ्रीी को multiply कर दे त्विंसे तो ये भी हो जाएगा six कोई दिक्कत फो नहीं होनी भी नी चाहिए है ना आप देखो आप यह 6 electron और यह 6 electron कट जाएंगे और देखो कैसे लिखा जाएगा 3 fe 2 plus उपर वाले से चाहो तो मिला सकते हो 3 fe 2 plus plus यह वाले चीज हमने उपर से लिख दी अब यह 2 multiply किसे हुआ chromium से तो लिखा जाएगा 2 chromium यह convert हो रहा है 3 fe में 3 fe में plus यह क्या लिखा है 2 2cr 3 plus me 2cr plus 3 me अब समझ में आया है क्या आनन्द आया कि किस तरीके से यह चीज आई थी और यही चीज उपर लिखी भी गई है अच्छा यहां से हमें पता चल चुका है n की value बताएगे क्या होगा अरे sir n की value जब 3 से multiply करोगे तो 6 होगा इसका मतलब n is equal to 6 आएगा 6 electron इधर था 6 electron इधर था उसी के lane देन की वज़ा से यह reaction हो पा रही है तो यह number of electron जो involved है वो total 6 है है क्या यस तो n की value निकाल दी हमने अब हमें क्या चीए क्यू चाहिए भाई क्यू चाहिए बाकि आप खुदी निकाल दूगे यार ज्यादा ज़रूत पढ़ती ही यह साम निकाल के मैं चेक करा दूंगा formula आपको आता है रखना मजा आ जाएगा आपको अच्छा जी यहां होता है concentration of product side concentration of product side divide by concentration of this अब यार यह chromium तो solid है इसका लिखने की ज़रूत नहीं है यह वाला iron solid इसके लिखने की ज़रूत नहीं है इसका तो one ही लिखने वाले हो ना भी यह तुम हाँ यहां पे लिखोगे concentration of chromium plus 3 का यहां पर कर दोगे square बाठीक है क्या अरे chromium plus 3 का square कर लिखोगे F2 plus concentration of F2 plus 2 की power 3 देख लो भई मामला ठीक लग रहा है इसका तो भाई साब को लिखने ज़रूत नहीं है यह तो one हो जाएंगे और one का square करोगे one ही आएगा यह one का cube करोगे one ही आएगा तो लिखने ज़रूत नहीं है भाई साब को लिख दो जो सामने लिखा जाता यह power में चला जाता है जो इसके सामने लिखा है वो power में यहां पर 3 में दिखेगा और यहां पर दिखेगा 2 दिखेगा power में बात एक्दम समझ में आ रही है पिक्चर क्लियर लग रही है क्या यस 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 पूरी लाइन क्लियर है अब हमने क्यों निकाल दिया अच्छा अभी निकाला कहां सर अभी तो values रख दीजिये हाँ अब देखेगे chromium plus 3 का concentration यह है अब फ़ड़ा निकाल लेते calculation फोड़ी कर लेते क्या लिखा गया है chromium plus 3 का square मतलब इसका square अब एक बाह बताओ इस 0.01 को 10 की पावर में लिखोगे तो क्या लिखोगे 10 की पावर माइनस 2 लिखोगे लिखोगे क्या बोलो 10 की पावर माइनस 2 लिखोगे अच्छा जी और यह भाई साब क्या लिखोगे 0.1 को क्या लिखोगे 10 की पावर माइनस 1 लिखोगे इसमें कोई बहुत बढ़ा गुणा अगर इत्तो है नहीं भीया हाँ यह उठा के यहां रख दो आईए आईए स्वागत करते हैं मापका यह क्रोमियम वाला उपर लिखना भीया 10 की पावर 10 की पावर माइनस 2 यहां पर करा दो स्क्वाइर डिवाइड भाई भीया 10 की पावर माइनस 1 यहां पर क्या होगा 10 की पावर माइनस 1 और इस वाले का नीचे वाले का क्यूब करा दो नीचे वाले का क्यूब है उपर वाले का square एक गम सही लग रहा है अब अगर तुम इसका करोगे square तो क्या हो जाएगा 10 की पावर माइनस 4 उपर हो जाएगा और नीचे 10 की पावर माइनस 3 तो overall आएगा 10 की पावर माइनस 1 इसको solve करोगे तो क्या आएगा 10 की पावर माइनस 1 आएगा चलो QQ value भी मैंने आपको बता दी है N पता चल चुका है अब हमें E naught cell निकालना है E naught cell निकाल लो है E naught cell में क्या होता था बोलिए E naught cell में cathode minus anode तो cathode iron से related है भई या तो iron वाला या है यह है iron वाला minus 0.44 volt एकदम सिंपल भया दिल पर मतले ले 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 लेक्ट्रो कमिस्ट्री को कि हमें नहीं आएगा ऐसी कोई चीज ही नहीं है इदर जो नहीं आएगा है ना अच्छा जी तो हमने लिखा cathode minus anode अच्छा एनोड भाई साव है इसका मतलब हुआ minus 0.74 volt यहाँ से आप calculate कर लेंगे तो आपको क्या मिलेगा यह देखेंगे तो plus हो जाएगा अच्छा घट जाएगा यहाँ पर calculation करिए 7 हाँ यहाँ पर आ जाएगा 0.36 volt आ जाएगा एक बार इसको देख लीजेगा क्या यह चीज आ रही है यहाँ पर क्या 0.36 आ जाएगा है न यह वाला plus हो जाएगा नहीं 3 0 आ रहा है क्या 3 0 आ रहा है 0.30 यहाँ पर आ जाएगा एक बार देख लेते भईया यह हो जाएगा plus 7 4 7 4 में से भईया 4 4 गटा आना है यहाँ पर 0 लाना है और यहाँ पर 3 लाना है कि E naught cell is equal to यह हो जाएगा क्या हो जाएगा यह हो जाएगा अच्छा तो E naught cell पता है Q पता है N पता है क्या आप EMF निकाल पाओगे हाँ सर निकाल ले जाएगे फॉर्मूला आता है E cell is equal to E naught मतलग 0.30 वोल्ट यह हो जाएगा E naught cell minus 0.06 divide by क्या लिखोगे अरे यही 6 लिखोगे भईया नीचे N की value लिखते है न N हो गया 6 into log log Q Q क्या है यह है 10 की power minus 1 यह बहुत ही आसान दे दिया है इनोंने अब देखो क्या करना है मेरे भईया minus 1 को आप ले आओगे आगे तो यह minus 1 और यह हो जाएगा plus plus हो जाएगा और यही कट जाएगा तो देखिए भईया एक बार यहाँ पर calculate करके आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर हो जाएगा 0.30 volt और minus minus plus हो चुका है plus हो चुका है और log 10 की value तो 1 होती है नहीं आया समझ में बता देता हूँ देखो यह भाई साथ तो आगे आएंगे तो minus 1 इस से साथ plus हो जाएगा और log 10 जो होता है उसकी value 1 होती है अच्छा जी इसका मतलब गए बस इतना part बचा है तो यहाँ पर क्या करोगे यहाँ पर आप देखोगे 0.01 इतना आता है लिखने की जरूत नहीं हम कर ले जाएंगे जरूर कर ले जाएए भाईया जरूरत है इसकी आपको ही हम तो paper दे चुके जो हमें देना था यहाँ पर आईए 0.31 volt इस सेल की value आ गई है दिखलो आसान था calculate भी हो गया है सारी चीज़ें clear हुई है क्या और भाईया तुम्हें अगर ये सवाल समझ में आ गया है विस्वास मानिये इससे कठीन सवाल वाल कुछ नहीं आता यही है जो है इमका limit ही यही है बोड़ वालों का ठीक है भाई ओके जी अब बढ़ जाता है एक सांदार टॉपिक पे जो की है relation between e-cell and delta G अब हम थोड़ी सी thermodynamics introduce करेंगे इस electrochemistry के अंदर कि आखिर कर हमारी जो cell reaction है कब होगी कब नहीं होगी मतलब feasibility कब होगी कब नहीं होगी feasible है या नहीं है ये वाली बात हम कहां पता करते थे thermodynamics में पता करते थे और हम कहते थे अगर नहीं याद आ रहा हो तो कोई बात नहीं मेरे भाई बताता हूँ हम कहते थे कि अगर delta G की value negative है तो वो चीज वो चीज होगी वो process होगा वो cell reaction होगा मतलब feasible है इस condition में बोला जाता है कि reaction हमारी feasible होगी लेकिन कब जब delta G negative हो सर ये delta G ही नहीं जानता मैं अरे भया वही Gibbs free energy है यार अगर किसी reaction के लिए Gibbs free energy negative आती है तो वो reaction होती है और यही Gibbs free energy positive हो जाए मतलब वो reaction कभी नहीं हो सकती ऐसा thermodynamics कहता है है ना अच्छा जी इसका इससे क्या लिए ना देना है अब वो सब जाता हूँ अब यहां पर लिखा है अब हमारे पास एक cell का setup है समझ लेजी हमारे पास क्या है एक cell का setup देखता हूँ cell का setup लाया हूँ क्या हाँ यह देखे हमने एक नहीं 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 थोड़ा सा अगे निकल गए सेल का सेटप नहीं है हमारे पास भी यह है, कोई बात नहीं, मैं आप बना के समझा देता हूँ, थोड़ा सा हमारी आर्ट थोड़ा ना बहुत अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है, इसलिए, ओके आप यहाँ पे देखिए, आप ऐसे समझें कि कोई सेल है, यह हमारा चोटो मोटो सा बनाते ताकि बेज़ती हमारी कम हो गाई, एक यहाँ पर रख दिया, यह वोल्ट मीटर ले लिया, इनको इनको कनेक्ट कर दिया, यह भाई साब यह क्या है, यह हमारा जुगाड, जुगाड अमने बीच में डाल दिया, तो यह हमारा सेल है, अच्छा जी, इस सेल का जो ई सेल होगा, इस सेल का जो ई सेल होगा, क्या आप उस ई सेल को देख करके यह जज़ कर पाएंगे, कि यह सेल रेक्शन होगी या नहीं होगी, दुबारा बताता हूं, किसी सेल को देख करके, क्या आप यह जज़ कर पाएंगे, कि यह जो सेल है, यह तुम्हें इल electrical energy में convert होगी या नहीं होगी उसके लिए ये चीज ये टॉपिक पढ़ाया जा रहा है आपको बस क्या देखना है इसल की वैल्यू देखना है कैसे वो आते हैं में टॉपिक पर देखो यह होगा क्या आपने पढ़ा है physics में क्या पढ़ा हुआ है कि मालीजी हमारे पास जैसे म लोड़ी ले लूँ उनके बीच में हमने एक potential का गैप रखा ठीक है अगर वो potential का गैप जो है हम पहले मानते तो न physics में कुछ भूल गया हो क्या अरे 11 में ही पढ़ लेते हो साइद 11 में यह चीज नहीं पढ़ जाती है नहीं नहीं आपके term 1 में था यह सवाल और यह चैप् गैप की वज़ा से मूव कर रहा है तो उस समय जो work done होता है हम पढ़ते हैं क्या लिखा जाता है charge multiplied by potential gap that's right यहीं लिखते हैं और हमें इसी की जरूरत अब यहां यहां पर यहां पर यह जो electrode है और यह जो electrode है इन दोनों electrode के बीच में क्या होता है potential gap होता है और वही potential gap E cell के form में voltmeter में दिखाई देता है इसका मतलब जब potential gap की बात की जाएगी तो तुम E cell लिख सकते हो यह दोनों के बीच में जो potential charge घूम रहा है कितना mole charge घूम रहा है उसको बताने का तरीका था हमारा nf n क्या है यहां पर n लेलो number of moles of electron ठीक है और यहां पर f क्या है एक mole पर कितना charge है एक mole electron पर कितना charge है तो total charge कितना होगा nf होगा यहां पर total charge कितना होगा बहुत जरूरी चीज़ पढ़ा रहा हूँ इतना clear सब्द आना चाहिए हमें कि भईया इस cell के अंदर जो potential gap है उसी को तो E cell कहते हैं वही voltmeter नापता है और वही हमारा भईया यहां प क्योंकि यह total charge है n number of mole है और F जो है यहां पर एक mole electron पर charge है मतलब 1 faraday है सुपर डूपर क्लियर अब दो कोई समस्या कोई परिसानी कोई दर्द नहीं होना चाहिए यह समझने की बात थी मैंने यहां पर लिख दिया है अच्छा जी यहां पर total charge वाली बात हो वही potential gap यह बूल जाएं यहां पर मैं लिख देता हूँ यह क्या है potential difference potential difference यह potential difference है दो electrode के बीच में और यहां पर charge कितना है इतना है तो हम यहां पर लिखेंगे कि हमारा यह जो cell है वो कितना काम कर रहा है work done is equal to क्या हो जाएगा बताइए work done is equal to क्या हो जाएगा q मतलब nf q मतलब nf total charge multiplied by potential difference मतलब e cell आज तक सायद आपने इसको रटा होगा मैं आपको इदम बकूबी समझाना चाहूँगा समझने वाली बाते हैं यार क्या nf charge को घुमा रहे हो आप किस potential difference है e cell के potential difference है तो work done is equal to इतना हो जाएगा और अगर यह cell हमारा काम कर रहा है वो charge को घुमा रहा है मतलब मा काम हो रहा है और अगर काम हो रहा है हमारी reaction feasible है तो इसके लिए delta G क्या होगा negative होगा और जब जब work done होगा तो वो work done बराबर होता है वो work done बराबर होता है decrease in, decrease in gives free energy, decrease in gives free energy के बराबर होता है जितना gives free energy घटता है actually उतना ही काम होता है यह हम thermodynamics के अंदर पढ़ते हैं अच्छा जी तो work done की जगा पर हमने लिख दिया decrease in delta G तो लिखा जाएगा is equal to nf e cell बोलो लिख सकते हैं क्या बखू भी लिखिए सर बखू भी लिखिए अच्छी बात है अब decrease in delta G को देखो कैसे लिखेंगे decrease है तो minus sign लगाएंगे minus delta G is equal to nf e cell यह बच जाएगा अब मैं कहूंगा कि बताईए delta G is equal to क्या होगा तो आप क्या बोलेंगे minus nf e cell बोलो भाई मेरी इस बात का आप समर्थन करेंगे क्या जरूर सर जरूर आपने हाँ पर derivate करके दिखाया है तो निश्यतरूप से यह सरव सकते है कि delta G is equal to minus f e cell होगा होगा जिक्कत तो नहीं है यसर नहीं है अब मैं आपको एक दूसरी लाइन पर यही से लेके जाना चाहता हूँ देखो भीया कोई reaction feasible तब थी जब delta G negative था delta G negative था तो delta G की सामने क्या लिखा नेगटिव लेकिन delta G इस formula के हिसाब से negative cover रह पाएगा जब भाया हमारा ये जो e cell है ना वो e cell क्या रहेगा positive रहेगा अगर ये e cell positive रहेगा तभी हमारा delta G negative होगा भाया ये positive है n तो negative हो नहीं सकता क्योंकि more है या f तो faraday तो constant की value है तो nf में से कोई negative नहीं हो सकता E-cell negative हो सकता है लेकिन अगर वो negative हो गया तो ये negative से multiply करके data G positive हो जाएगा मतलब वो reaction feasible नहीं होगी तो reaction की feasibility के लिए reaction की feasibility के लिए एक condition और बन गई वो क्या है? वो है कि हमारा E-cell क्या होना चाहिए? हमारा E-cell positive होना चाहिए अब इसको कहने का language बदल देंगा तुम्हें सब समझ में आ जाएगा feasibility की एक condition मैंने बनाई क्या बनाई? कोई cell line सुनना, कोई cell तभी काम करेगा कोई cell तभी काम करेगा जब E-cell positive होगा simple सी line अपने लिए हमने निकाल लिया देखो वह ये तो था thermodynamics से हम electro chemistry में लगाने जाएंगे तो हम क्या बोलेंगे अभी जड़ डेल्टा जी कहेंगे तो समझ नहीं आएगा बात लेगिन आप अब ही अभ्यस्त हो चुके हैं किसके लिए? E-cell के लिए अब मैं कह दूँ आप से कि ये cell ना तभी काम करेगा जब E-cell की value positive होगी अगर E-cell की value negative हो गई तो मेरे भाईया ये cell काम का नहीं है ये chemical energy को electrical energy में convert नहीं करेगा मेरे इस बात से सहमत है? भरपूर सहमत रही है भाईया एकदम सही सी बात पढ़ाई गई है अच्छा अभी मैंने जो कुछ भी लिया है ये किसी भी time के लिए है लेकिन अगर मैं लेकिन अगर मैं standard condition की बात करूँ किसकी standard condition की बात करूँ तो यही formula कुछ नहीं करना है अलग इसी formula में क्या लिखना है delta G not is equal to minus F आप समझ चुके होगे यहाँ पर E not cell लिखा जाएगा तो देखे इस standard condition के लिए आपका formula बन जाएगा ये और बाकी हर time के लिए formula यही रहेगा बद्धान रखिएगा E cell अगर positive है तभी delta G negative है तो कुल मिला के कोई cell काम तभी करता है जब उसका overall bolt meter के अंदर जो value दिखती है वो positive होती है अब आप समझ गए है क्या यस सर सब समझ में आ रहा है वाद अच्छा अब एक चीज और पढ़ाना चाहूंगा एक चीज thermodynamics में हम और पढ़ते हैं क्या पढ़ते हैं वो delta G not से related होता है हम पढ़ते है delta G not is equal to minus RT lnk जैसे भाई जगो कोई cell reaction होगी कोई cell reaction होगी उस cell reaction के लिए अगर वो equilibrium के phage पर पहुच जाए तो वहाँ पे हम लिखते हैं क्या लिखते हैं है equilibrium constant लिखते हैं तो यह जो K है यह है equilibrium constant यह हम पढ़ते हैं यह वैसे thermodynamics के चीजे नहाँ दुबारा बता दे रहा हूं यह क्या है equilibrium constant है ध्यान रखिएगा यह क्या है वहिया यह equilibrium constant देल्टा G0 is equal to minus RT lnk होता है तो यह formula ही है सर इसको क्यों बढ़ाया अरे मैं चाहता हूँ कि आप किसी cell reaction के equilibrium constant को आप relate कर पाएं किससे E0 cell से अभी देखे हो जाएगा अब डेल्टा G0 की जगा पर आप यह value यहाँ पर चाहब दीजिए minus an F E0 cell is equal to is equal to क्या लिखा जाएगा minus RT अब इसको log में करोगे तो हो जाएगा 2.303 इसके बाद लिखा जाएगा log K क्या है भाया equilibrium constant है equilibrium constant कैसे लिखा जाता है याद आ रहा है अरे उसी reaction constant की तरह लिखा जाता है बस reaction constant किसी भी time के concentration को रख सकता है अपने formula में लेकिन यह जो होता है कि वो केवल और केवल equilibrium के time के concentration को लिखता है यह सारी बाते पुरानी है वैसे है ना आईए E0 cell आपको दिखाता हूँ E0 cell is equal to हो जाएगा यहाँ से यह देखो 2.303RT क्या 2.303RT divide by यहाँ से क्या जाएगा NF मैंने minus और minus भया cancel कर दिए है आप मेरे समर्थन में होंगे इस बात के कर दीजिए सर यहाँ पर लिखेंगे log k जहाँ पर k क्या है equilibrium constant है अब देखो अब देखो मज़ेदार बात इस formula को use करके किसी भी temperature पर किसी भी temperature पर आप equilibrium constant और E0 cell की value को निकाल सकते हों बस एक इसमें से पता हो अगर आपको E0 cell पता है तब आप के निकाल ले जाओगे अगर cell reaction का आपको equilibrium constant पता है तो वहाँ से आप E0 cell निकाल ले जाओगे और इन पर best भीया question पूछे जाते है अब इसको और ज़्यादा simplify कर दूँ चलो भीया अगर हमने temperature ले लिया 298 298 Kelvin कितना ले लिया 298 Kelvin ले लिया तो हमें पता होता है कि 298 Kelvin पर ये किसके बराबर होता है ये होता है 0.059 ये इसी के तो बराबर होता है पहले से पढ़े आ रहे हैं भीया log K हो जाएगा और यहाँ पर लिखा जाएगा E0 cell देखे फाइनल फॉर्मूला हमने बना दिया है E0 cell और K के बारे में बोलिए एक भी चीज ऐसी है जो समझ में नहीं आ रही है सब कुछ एक दूसरे से रिलेटेड है थोड़े थोड़े फैक्ट हमने कहां सुठा है थर्मो डानिमिक से और यहाँ लाके चिपका दिया और आपका मामला बन चुका है आपका काम बन चुका है आई ये अगले पर आजाते हैं आप देखे लिखा धान सुना इस लाइन को इस वाले में हम नर्स्ट एक्वेशन अप्लाई कर देते हैं क्या नर्स्ट एक्वेशन अप्लाई कर देते हैं लेकिन मेरे को ना एक्लिब्रियम कॉंस्टेंट चाहिए भाई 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 एक्लिब्रियम की होनी चाहिए equilibrium की condition में equilibrium की condition में यहाँ पर ऐसे लिखते हैं at equilibrium at equilibrium क्या होता है delta g की value 0 होती है पहले से पढ़ रखाईए delta g की value 0 होती है और अगर यह 0 होगी तो minus nf e cell में आप बताईए क्या 0 होगा आप कोगे sir e cell ही 0 होगा क्योंकि n और f तो व्यार गिंती है constant ही तो है यह counting है just गिंती है कुछ numbers है अच्छा अगर ऐसी बात है तो sir e cell 0 हो जाएगा yes तो बोलोगे at equilibrium क्या होगा e cell e cell is equal to 0 होगा यह ncrt वो direct लिख दिया है इसलिए बच्चे को समस्या होती है बात मानने में तो देखलो भया equilibrium पे हमने पढ़ा था कहाँ पर thermodynamics में कि delta g is equal to क्या होगा equilibrium की condition में 0 होगा और यही होता है बराबर किसके किसके बराबर है भया minus nf e cell के तो e cell की value अगर आप calculate करो तो भया आगया 0 अच्छा जी अब देखो हम क्या करेंगे नर्स्ट equation लिखेंगे चलो भया काम आसान कर दिया है अब हम क्या करेंगे नर्स्ट equation लिखेंगे इसके लिए अगर हमें नर्स्ट equation लिखना है तो क्या लिखेंगे e cell is equal to e not cell minus 0.059 divide by n हमें नहीं पता ना कितने number of electronics निचे बीच में transfer हो रहा है अभी तो दिखतो रहा नहीं है तो देख लो भया हम यहाँ पर लिखेंगे n into लिख देंगे log और एक बात देखो पहले लिखते थे q पहले लिखते थे q एकदम सही है नर्स्ट equation के case में हम q लिखेंगे और अगर equilibrium कि condition पहले अगर equilibrium की condition पहले तो ये q जो होता है वो equilibrium constant k के बराबर हो जाता है equilibrium के time पर reaction efficient और ये k के जो होता वो बराबर हो जाता है तो इसका मतलब हुआ कि अगर हम equilibrium में आएं तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ at equilibrium at equilibrium e cell की value क्या रखनी होगी 0 is equal to E not cell E not cell minus 0.059 divide by N ये क्या हो जाएगा log Q क्या हो जाएगा log K हो जाएगा बहुए equilibrium constant Q के बराबर हो जाएगा equilibrium के time पे अब वही जो formula पढ़ाया था वही निकल के आ गया भीया ये वाली चीज़ आप यहां पे लेके आ जाओगे तो आपको मिलेगा E not cell is equal to 0.059 divide by N into log K तो देख लोगे ये वही वाला formula हमने यहां से भी निकाल के बता दिया पीछे मैंने thermodynamics को यूज़ करके बताया था यहां भी थोड़ा था thermodynamics का help लिया equilibrium की condition के लिए किसके लिए equilibrium की condition के लिए तो सायद आपको समझे बपूरी बात आ गई होगी आप कोई समस्या नहीं होगी इस formula में अगर हमें किसी का K पता चल जाए तो यह X हम यहां पता रख देंगे और हमें क्या निकल के आ जाएगा E not cell आ जाएगा आईए आपको कुछ questions के साथ रूबरू कराता हूँ जैसे यहां पर लिखा है equilibrium constant for the Daniel cell equilibrium constant for the Daniel cell यह हमारा Daniel cell और इस Daniel cell का E not cell यहां पर लिखा गया है कि 1.1 volt है ठीक है भई 1.1 volt इसका निकल के आता E not अच्छा यहां नहीं नहीं लिख भी रखा है कोई बात नहीं है यह देको भई ठीक है वैसे यहां पर अगर 1 molar है 1 molar है तो क्या है 1.1 है अब हमें देखो पता होता है अब हमें पता होता है अब हम जान चुके हैं कि इस reaction में N की value 2 ही आएगी कैसे आती है भईया अरे copper 2 प्लस 2 electron लेकर कि यह बना होगा और zinc जो है जब zinc 2 प्लस बनाएगा तो वो 2 electron अपने अंदर से निकाल देगा तो N की value तो 2 हो गई और E naught cell की बात करें तो E naught cell is equal to कितना दिया है 1.1 volt दिया निकालना क्या है आपको equilibrium constant निकालना है तो कैसे निकालोगे आजाओ भईया फर्मूला E naught cell is equal to क्या होगा बोलिएगा अरे लिखोगे minus नहीं नहीं माइनस नहीं होता गलत हो जाएगा minus नहीं होता था भईया यहाँ पर आप लिखोगे 0.06 ठीक है calculation का time है इसमझे लिए हमने 6 लिख दिया है और यहाँ परम नीची लिख देंगे 2 के लिए equilibrium constant मालों मैंने k माल जो आप यह reaction देख रहे हो ना इसके लिए equilibrium constant k है तो यह लिखा जाएगा formula अब हमें E naught cell की value पता है हम जा करेंगे E naught cell हाँ पर put कर देंगे आजाओ भी है E naught cell हाँ पर रखेंगे तो हो जाएगा 1.1 volt 1.1 volt तो यहाँ से आपको मिल जाएगा 1.1 multiplied by 2 नीचे लिखा जाएगा 0.06 is equal to log k क्या आएगा log k आएगा इसको जब आप calculate करेंगे तो यह हो जाएगा 2.2 अगर multiply करें तो यह करीब परीब आता है 37.2 something something आगे कुछ आएगा is equal to आएगा log k इसके multiplication से यह चीज़ आएगी अब इसके बाद हम क्या करतें देखेगा कभी-कभी paper में direct log k की ही value पूछा है अभी मैं आपको एक question कराऊँगा जिसमें log k की ही उन्होंने value पूछ रखी है ठीक है लेकिन यहाँ पर अगर आप से k पूछा जाए तो क्या करोगे भाईया तो आप लिखोगे ऐसी condition में वो भाईया paper में mention करेंगे तभी तुम जबाब निकाल पाऊगे या वो antilog का table दें तो यही संभावना ही होती है या तो वो खुद लिख देते हैं अक्सर वो खुद लिख देंगे ठीक है तो डर की कोई बात नहीं है थोड़ा सा sense होना चीए कि जो point के पहले number लिखा है वो 10 की power में आ जाएगा तो 10 की power 37 multiplied by multiplied by antilog of point 2 तो उसके लिए जो कुछ भी आएगा मैं उसको x मान रहा हूँ आप एक बाद note से check कर लीजिएगा क्या आएगा ठीक है तो कुछ ऐसी values आ जाएगे ठीक है भाई यह आएगा कुछ digit होगा multiplied by 10 की power 37 is equal to k तो यह जो होगा यह है equilibrium constant for this cell this reaction जो कि क्या है Daniel तो इस तरकी से आप Daniel से का क्या-क्या निकाल ले गए बल्कि यह कहो कि Daniel cell का हमने अच्छा-कासा post-martem कर दिया अब हम हर कुछ जानते हैं उसका E cell जानते हैं E not cell निकालना जानते हैं हम उसके लिए के-की value निकाल चुके हैं reactions को समझते हैं बस इतनी ही बात हमें जाननी होती है आगे आ जाईए भाईया अब देखें अगले वाले पर अगला क्या है लिखा calculate delta G not and log kc log kc अलक्षी नहीं है वही है equilibrium constant देखो के बाल लॉक के form में ही इन्होंने पूछ दिया है इन्होंने लॉक के form में ही पूछ दिया है कब पूछा गया था ये cbsc 2019 में तीन नंबर का पूछा गया था for the following reaction यहाँ पर बस cadmium ले लिया और यह reaction लिखी गई अब आपको यार निकालना है delta G not तो हमें क्या चाहिए बताइए delta G not का formula हमने क्या पड़ा minus NF E not E not cell तो भया पहले इनको यूज करके तुम क्या निकालोगे E not cell निकालोगे तो चलो बताओ E not cell क्या होगा E not cell क्या होगा E not cell क्या होगा आप लिखोगे minus 0.403 volt minus of this ये वाला लिख देंगे आपको बस ये पता करना किसमे से घटाना है बाकि दूसरे वाले को तो घटा नहीं है उसको तो लिखते ही directly है 763 volt देख लीजे कृपया ये देख लीजे समझ में बात आ रही है क्या क्या आपको ये बात समझ में आ रही है क्या यहाँ पर क्या लिखेंगे यहाँ पर आप यह इसको plus कर लीजे ठीक है यह plus हो जाएगा तो अगर आप भटाएंगे तो आपको दिखेगा 3 और 6 ठीक है 3 6 यहाँ पर आएगा 0.36 volt अब देख लेजे एक बार यहाँ पर क्या आएगा 0.36 volt आएगा अच्छा जी यह सर 0.36 आ गया अब हम क्या करेंगे हम निकालेंगे N अब यार N देखो पता चली रहा है अब तो आदत सी हो गई है यही सब को देखते देखते जिंक किसमे जा रहा है जिंक 2 प्लस में तो 2 इलेक्टरॉन का ट्रांसफर है और कैडमियम किसमे जा रहा है भीया कैडमियम जा रहा है कैडमियम कैडमियम 2 प्लस जा रहा है कैडमियम में तो यहाँ पर भी 2 इलेक्टरॉन मतलब क्या हुआ सर आप ही कर दिया करो हर चेज अच्छा जी अच्छा भीया ऐसे नहीं होता भीया अगर युद्ध आपको लड़ना है तो आप अपने अस्त्रस्त्र तयार करिए उसमें धार लगाईए मैं बस थोड़ी सी क्या कर सकता हूं आपको दिसा देद सकता हूं कि भया ये युद्ध आपको इस तरीके से लड़ना है और ये कॉंसेप्ट आपको समझा सकता हूं अच्छा जी आईए यहाँ पर F की जगापर हम क्या लिखेंगे अगर आप कैलकुलेशन से बचना चाहते हैं तो निश्चे तरुप से 96500 रख लीजी एक्जैक्ट निकालना चाहते हैं तो जा होती आसान हो गया भाई मामला अरे बताओ क्या होगा अरे हमें पता है सर ई नॉट सल इस इकॉल टू होता है 0.06 डिवाइड बाई एन कितना होगा यहां पर एन क्या इन्वार्व हो रहा है यह तू लिखेंगे इन टू लिखेंगे लॉग अभी नोंने के सी का है तो लिख हमें निकालना क्या था हमें तो यही निकालना है हमें यह निकालना तो हम क्या करेंगे इन भाई साब लोगों को इधर मल्टिप्लाई कर देंगे और ई नॉट की वैलू तो हमें पता है 0.36 मल्टिप्लाइड बाई 2 यह वैलू मैं नियार कि 2 यहां और यह भाई साब को नी आगे बढ़ाया है एक कदम तुम भी आगे बढ़ो मजा आएगा आनन्द आएगा आपको चलिए यह क्या लिखा गया भी यह देखते हैं अगे बढ़ाया है अब अब लिखा है अब जो जो वो बात बोलेगा वो मुझे लिखना पड़ेगा कि concentration of copper 2 plus concentration of copper 2 plus क्या लिखा जाएगा मेरे भाई यह लिखा जाएगा 0.10 यह 0.1 molar है यह the concentration of the silver iron is not known यही नहीं पता है तो इसका मतलब पता करना होगा ठीक है भाई हमें नहीं पता हमें नहीं पता कि concentration of silver iron क्या है silver भया प्लस 1 बनाता है copper जो प्लस 2 बनाता है ठीक है आगे क्या है the cell potential when measured was this अब इन्होंने cell potential बता दिया मतलब e cell की value पता है e cell की value क्या दिया रखी है इन्होंने e cell की value है जिरो पॉइंट फूर फूर टू टू वूड अरे बात ठीक कह रहा हूं क्या यही तो है e cell की value हाँ determine the concentration आप में यहीं कह रहा तो आपको यहीं चीज पता करनी है कैसे पता करेंगे भया कुछ कठिन नहीं है आपको यहाँ पे simple सा नस्ट equation लगाना है क्योंकि नस्ट equation में ही आपको इसका concentration मिलेगा क्यों में लिखेगा ना भीया मिल जाएगा यस यस मिल जाएगा अच्छा अब बात यहाँ आती सर इन्होंने cell reaction तो दी नहीं और अगर cell reaction दी नहीं तो हम कैसे पता करें कौनसा कैथोड कौनसा एनोड है इस सवाल को मैंने चुनते वक्त यही लिखा था यही सोचा था कि भईया बच्चे को यह पता चले कि कैसे पता चलता है कौनसा कैथोड कौनसा एनोड वो बताने का तरीका है भईया इन्होंने य अब ध्यान से सुनेंगे तो मज़ा आएगा आपको यहां पर क्या लिखा एजी प्लस एजी में जा रहा है तो रेड़क्शन पोटेंशियल पॉइंट एट है और जब कॉपर 2 प्लस कॉपर में जा रहा है तो पॉइंट 3 है ज्यादा कोन है यह है इसका मतलब किसके अंदर य स्टेंडर्ड पोटेंशियल जादा है तो भाईया जिसका ध्यान रखना जिसका स्टेंडर्ड पोटेंशियल जादा होता है वही कैथोड होता है वही कैथोड होता है क्या बात कर रहे हैं आपको कैसे पता कैथोड होता है अरे यार कुछ नहीं कह रहा हूं है मैं कह रहा वही पर reduction होता है अब बात समझे हैं अब reduction कहां होता है कैथोड पर होता है इसलिए हम बोलेंगे कि जिसके लिए SRP value जादा होगी वहां reduction होगा अगर वहां reduction होगा तो निशीत रूप से वो कैथोड बोला जाएगा लाइन ग्लियर है यस सर आगली चीज जिसके लिए SRP value कम होगी भाई दो लोग दिये जाएंगे न सेल के लिए तो जिसके लिए SRP value कम होगी भाई साब के लिए वो भाई साब एनोड की तरह काम करेंगे क्योंकि वहां पर भाईया अब क्योंकि मेरे भाई इनका SRP value इनका reduction potential कम है अब यह खुद को reduce करना नहीं चाहते तो क्या करेंगे oxidize करेंगे क्योंकि यह भाई साब तो अपने आपको reduce करी रहें है सुपर डूपर clear अब में समझ में आया कि AG cathode होगा तो AG यहां लिए यह जी क्या होगा यहां पर AG cathode होगा और हमारा copper कैसा होगा हमारा copper anode होगा बोलो भाई मैंने इसी में से यह निकाला और यह जो concept जिखा रहा हूँ यह बहुत important यह अपने आप में एक सवाल है अपने आप में एक सवाल है जितना भी सीखाना में वो अपने आप में ही एक सवाल है भाई अब मतलब एक question यह बन चुका है तुमारा अब आते हैं आगे के तरफ अच्छा सवाल था मजा आ रहा है इसको करने में आईए करवाते हैं अब हम पता कर चुके हैं तो हम E not cell निकालने देखो E cell तो पता चल चुका है हम क्या कर सकते हैं E not cell निकालने E not cell का मतलब क्या cathode मेंसे एनोड को घटा दें तो cathode भाई साब है मेंसे एनोड को घटा दें तो कितना है 0.80 कैथोड भाई साब यही तो है मेंसे एनोड घटा दोगे तो क्या हो जाएगा minus 0.34 volt बोलो बात ठीक है क्या बोलो भईया बात ठीक है क्या तो कहोगे 0.46 volt हो जाएगा क्या हो जाएगा भईया 4.46 volt हो जाएगा 4 आप जोड़ दोगे तो 5 हाँ ठीक है यह सही लग रहा है 0.46 volt हो जाएगा अब हमें E0 पता है E cell पता है E concentration पता है E G plus निकालना है आसान हो चुका है आसान हो चुका है भई अरे formula क्या था formula था E cell is equal to E not cell minus 0.059 की जगा पे मैं 6 लिख रहा हूँ और नीचे N की जगा पे क्या लिखोगे यह जरूरी चीज है जरूरी सूचना क्या है कि N की जगा पे लिखा जाएगा अब कैसे निकालोगी एक इलेक्टरोन खा रहा है मतलब वो एक इलेक्टरोन खा रहा है और यह क्या है अगला वाला copper है copper किसमे जा रहा है copper two plus में जा रहा है और 2 electron, वो निकाल रहा है, अब यार यहां पे 2 electron आ रहा है, अर यार ये कौन सा 2 है भाई, ये कौन सा 2 है, हटाइए थुड़ा इजद बख्षते हैं 2 को, क्या लिखा जाएगा, यहां पे 2 electron, अब यार देखो, यहां 2 electron है यहां 1 electron, बराबर करने के लिए हमें 2 से यहां पे multiply क करना पड़ेगा और जब दो से मल्टिप्लाई करोगे तो यह हो जागा टू इलेक्ट्रॉन यह भी टू एजी तो दो इलेक्ट्रॉन इसके साथ बहिया कट जाएगा अब तुम आराम से क्या लिख सकते हो सल की रेक्शन लिख सकते हो बहुत जरूरी है बिना सल रेक्शन से लिखोगे कैसे तो इसको लिखोगे आप टू टू एजी प्लस प्लस कॉपर कनवाइट हो के बना कॉपर टू प्लस प्लस यह क्या हो जाएगा टू टाइम एजी हो जाएगा क्या हो जाएगा टू टाइम एजी हो जाएगा टू टू टाइम एजी हो जाएगा तो यह है हमा log log of क्या लिखते हो अरे ये लिखते हो मेरे भाई product product क्या है copper 2 plus copper 2 plus और इधर लिखा है 2 Ag तो जो Ag है वो तो solid है ये Ag तो भाई साब solid है और ये copper क्या aqueous condition में है तो उपर आप लिखोगे concentration of copper 2 plus नीचे क्या लिखोगे नीचे लिखोगे concentration of Ag plus लेकिन उसका square square हमने क्यों किया क्योंकि ag plus के आगे आगे आपको देखो यह इस documentary 2 दिख रही है तो इसी को आप खोपड़ी पे लगा देते हो यह लिखते हैं वक्त कोई दिक्कत तो नहीं है और हमें निकालना यही है बाकी सारी चीज़े दी गई है देख लीजे E not cell दिया गया है यहाँ पर रखिएगा E cell की value यहाँ रखिएगा copper 2 plus की value यहाँ रखिएगा इसके बाद आप यह calculate करने की कोसिस करिएगा और अगर नहीं कर पाएंगे तो कृपया notes को prefer करें जाएं वहाँ पर देख लें calculation करके आराम से आपको दिखाया गया है मेरा मक्षद है आपको यह कहानी समझाना और यह कहानी आपको बखू भी आ रही है मुझे पूरा भरूसा है अब आजाते हैं next पर next लिखा write the formulation for the galvanic cell in which the reaction takes place identify identify the cathode and anode reaction unit इसमें आपको cathode और anode बताना है अभी तो बताया है अभी बताया है वही सवाल आ गया है बस आया कितमे ताज जनी 2010 में तीन नंबर का आया था यह तीन नंबर का नहीं था ना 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 यह देखो पहला पार्ट है यह पहला पार्ट है भई इतना चोटा सवाल तीन नंबर का थोड़ी देगा या है ना आप देखो सिंपल जबाद reduction किसका reduction AG का जिसका reduction होगा वही तो cathode होगा तो भईया यह हो गया cathode और यह भाई साब क्या हो जाएंगे that's it मामला खत्म that's it मामला खत्म है ना आप यह लिख दो cathode की reaction में AG plus से किसमें जा रहा है AG में anode की reaction में इसमें जा रहा है आप ही बता दिया है तो बताने के दुबारा ज़रूत नहीं है इस सवाल में आते हैं मतलब उसी सवाल का दूसरा पार्ट था कि write the nurse equation and calculate the EMF of the following cell इसका आपको EMF निकालना है और उसके लिए nurse equation भी कह रहा है लिख दो यार अच्छा जी यहाँ पर आपको यह cell दी गई है हमें क्या लिखना चाहिए पहले half cells लिखने चाहिए चलो भाई चलो लिखना सुरू करते हैं बहुत यासान सी चीज होती है पहले लिखते हम यह cathode आदद के हिसाब से हम पहले cathode लिखेंगे फिर हम क्या लिखेंगे अच्छा जी अगर हम cathode की बात करें तो cathode कहा होता है बोलो राइट सैड में होता है तो यहाँ पर आप देखोगे कोई दिख्कत की बात नहीं है यह लिखने के बाद आप अनोड लिखें अनोड पर क्या हो रहा है लिखो Sn किस में जा रहा है? तो क्या लिखोगे? Sn जा रहा है Sn प्लस 2 में लिख सकते हो क्या? एक दम बख्यू भी लिखें अब इसके बाद आप इनको जोडेंगे, लेकिन आप यहाँ पर क्या लिखोगे, यहाँ पर लिखोगे 2H+, 2 electron, तभी तो H2 मिलेगा, और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी 2 electron होगा, अब यह 2 electron, 2 electron कट जाएंगे, और हमें cell reaction मिलेगी, 2H+, aqueous, plus SN solid, यह convert हो रहा होगा, H2 case, at 1 bar pressure, प्लस, यह लिखा जाएगा, SN+, 2 aqueous, बलो भाई, बात रिदम सही जा रही है क्या, खोपड़ी में पूरी-पूरी बात उतर रही है क्या, अगर हाँ, तो comment में भरना, कि सरखोपड़ी खुली थी, आपने सब उसके अंदर fit कर दिया है, याद हो गई है सारी चीज, बात ठीक लग रही है, yes, अब हमें क्या लिखना था भी यह, बोलो भई, इधर को क्या बोलते हैं, right-left, right-left पढ़ते थे, तो right-side में कहों है, अरे राइट-left कहो चाहें, बोलो कैथोड में से एनोड घटा दिया, दोनों एक ही बात है, अब अगर हम यहां की बात करें, तो यहां पर आप क्या लिखोगे, अब लिखोगे, आप पहले इधर लिखोगे, तब यह वाली चीज़ लिखी जाती है, अब लिखोगे, आप E0 Sn प्लस 2, 2 Sn, बोलो यह बात लिखी जानी चाहिए, क्या, एक दम बखु भी लिखिए, सही है, अब एक बात बताओ, इसकी value क्या होती है, आप कहोगे, सर, यहा यह 0 होगा, और बोलो आया क्या, आया क्या गिए 0 होगा, कौन कह रहा था, आयूपेसी बाबा ने इसको ही तो standard माना था, तो 0 minus, आप इसको लिखो, यह भाई साब कहा है, यह, यह है 0.14 volt, ठीक है, तो यहाँ पर 0 को अटा देते, 0 को अटा देते, डारेकली वो क्या बन जा हाली नहीं, हमने e0 cell की value निकाल रखी है, अच्छा, e0 cell निकल गया, अब हमें q की value निकाल नहीं, तो q चलो, और डारेकली लिख दूँगा, मैं, डारेकली लिख दूँगा, क्या निखूँगे, e cell is equal to, e0 cell, e0 cell कितना है भई, e cell is equal to e0 cell मेरा भई, e0 cell, कई बार बोल रहा ह होता है कि आप खुद समझेंगे, यहाँ पर क्यों लिख रहा हूं, यहाँ पर क्या होता है, e0 cell, minus of 0.059 लिख सकते हूं, बट, calculation के time पे, मैं यहीं लिख करके solve करूँगा, तो यहाँ पर लिखेंगे 2, यह दो हमने यहाँ पर चाप दिया, yes, log में क्या लिखोगी, q लिख का square, क्या concentration of H+, का square, इतने बार ठीक है क्या, yes sir, अचा एक चीज और बता दूँ, यह जो लिखा न, कि H2 gas 1 bar, इसको भी मैं सम्झा देता हूं, यह क्या होता है, यह product side में है, तो यार H2 के लिए, अब तुम न, gas के लिए तुम यह नहीं लिखोगी, यहाँ पे इसकी concentration इतनी है, gas के लिए क्या सब्दी यूज होता है, प्रसर यूज होता है, तुम लिख सकते हो, कि यहाँ पर लिख सकते हो, प्रसर of H2, multiplied by pressure of H2, अरे sir, क्या नहीं बार बता, अरे जरूरी है, यह हम लिखते हैं actually, लेकिन actually देखो क्या लिखा है, 1 bar, तो यहाँ पर 1 put कर देंगे, त कोई दिक्कत तो नहीं है, नहीं होने चाहिए, ध्यान रखिएगा, आप चाहिए तो यहाँ पर यह लिख दीजिए, प्रसर of H2, बाद में 1 रख दीजिएगा, तो यह कहानी यहां से हट जाएगे, अब finally आपको यही करना, concentration of H+, कितना दिया हो, देखो गई, concentration of H+, अचा स्क क्यों किया, समझ में आया है, यह इस documentary 2 थी, तो इसलिए नीचे square किया है, और वहाँ पर तो 1 थी, इसलिए डारेक्ली वही लिखा है, अब H+, की जगा पर क्या लिखिए, यहां पर आप लिखेंगे 0.02, यहां पर 0.02, और भाई साब की जगा पर आप लिखेंगे 0.04, अब इसको solve करेंगे, बहुत ही आसान है solution करना इसका, आप देखो, इसको करोगे तो आप देख लेना क्या आएगा, मेरी समझ से कुछ दिक्कत नहीं होगी, इसका बस square करना है, square करना है और यह भाई साब 4-4 कुछ कुछ दिखेगा, को समझ में आ जाएगा, आप calculate करेंगे, electrochemical series, electrochemical series वो series है, जिससे आप बहुत सारी predictions कर सकते हो, अपने अंदर के बहुत सारे सक हटा सकते हो, जब तक आपने पढ़ा है, जिसमें आपको दिक्कते आई हैं, वो भी हट जाएगा, कि आखर कर यही है node क्यू है, आखर कर यही cathode क्यू है, उसको आपको कैसे पता चलेग without knowing standard reduction potential, standard reduction potential पता है, तब तो आपको पता ही है यार, कि किस तरीके से निकालेंगे, जिसका SRP value जादा होगा, वो cathode होगा, जिसका SRP value कम होगा, वो है node होगा, Electrochemical Series को समझने के लिए हमें कुछ terms आने चाहिए, जैसे Oxidizing Agents क्या होता है, Reducing Agents क्या होता है, Reducing Power क्या होती है, और Oxidizing Power क्या होती है, यह सारी चीज़ें हमने 11 में देख रखी है, लेकिन मैं आपको दुबारा अच्छे तरीके से आपे समझा दूँगा, इस chapter की पात में मैंने आपको Reducs के बारे में बताया था, उसी Reducs के Example से हम यह सारी चीज़ें समझ रहे होंगे, उस समय हमने Example लिया था कि Jink Solid, Copper 2 Plus के साथ जब reaction करता है, तो क्या बन जाता है, Jink 2 Plus बन जाता है, और Copper Solid बन जाता है, जहां पर Jink क्या हो रहा होता है, Oxidize हो रहा हो Jink 2 Plus का कितना आएगा, Plus 2 आएगा, तो Zero से Plus 2 जाना मतलब Oxidation नमबर का बढ़ना हो गया, इसी को हम क्या बोलते हैं, Oxidation बोलते हैं, और Copper 2 Plus कितने में है, Plus 2 Oxidation स्टेट में है, यह Change हो जाता है, Zero Oxidation स्टेट में, इसका मतलब यहां पर Copper 2 Plus का Reduction हो रहा है, तो हमने देखा ज अगर Jink जो है, Copper को Reduce कर रहा है, इसका मतलब है कि Jink के पास Reducing Power है, अगर Jink के पास Reducing Power है, तो जो Reducing Power रखेगा, हम उसको क्या बोलेंगे, Reducing Agent बोलेंगे, तो इस तरीके से हम कह सकते हैं, कि जो हमारा Jink है, वो एक Reducing Agent है इस Reaction के लिए, तो कोई भी ऐसा Substance, जो दूस Reducing Power है, लेकिन याद रख लीजिए, कि जो Oxidize होगा, उसी के पास Reducing Power होगा, क्योंकि Power का हम इस्तेमाल किस पर करते हैं, दूसरे पर करते हैं, और दूसरे पर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हम क्या करा रहे हैं, तो हम क्या करा रहे हैं, तो दूसरे को क्या करा रहे हैं, तो वो दूसरे को oxidize कराएगा, इसका मतलब उसके पास oxidizing power है, तो जिसके पास oxidizing power है, वही क्या है, oxidizing agent है, तो इस तरीके से हाँ पर copper 2 plus क्या होगा, oxidizing agent होगा, जो हमारा zinc होगा, वो क्या होगा, reducing agent होगा, तो I hope आपको ये चार चीजें समझ में आएं कि oxidizing power क्या है, reducing power क्या है, oxidizing agent क्या हो reducing agent क्या होता है हमारी अगली चर्चा जो है standard reduction potential पर है इसमें मैं reduction potential बोल रहा हूँ तो एक ऐसा potential जो चीजों को reduce कराने में help करता है उसको हम क्या बोलेंगे reduction potential बोलेंगे अगर वो standard condition में है तो उसको standard reduction potential बोलेंगे इसका अभी मैंने जो बात बोली उसको मैं example के तुरू आपको समझाऊंगा जैसे माल लीजिए मेरे पास reduction के तीन process है पहला process है F2 जो है F negative में जा रहा है दूसरा process है जिसमे H plus electron लेकर के H2 में जा रहा है और तीसरा process है जिसमे lithium plus electron लेकर के lithium बना रहा है फ्लोरीन वाले reaction के सामने लिखा है कि SRP वैलू इसका क्या है positive है H plus वाले के सामने लिखा है कि इसका SRP वैलू 0 है हमें पता है क्योंकि यह क्या है standard reduction potential of standard hydrogen electrode कितना होता है 0 होता है lithium वाले के सामने लिखा है कि इसका SRP value क्या है negative है तो हमें बताना यह है कि किसका reduction होने के chance जादा है reduction उसी का आसानी से होगा जिसका SRP value क्या होगी जादा होगी तो simple सी बात है जो हमारा F2 है वो F negative में जाना चाहेगा क्योंकि उसका SRP value क्या है positive है इसका मतलब उसका attitude positive है खुद को reduce कराने के respect में इस वजह से F2 जहां पर इसका oxidation number 0 था वो किस में चला जाएगा minus 1 में चला जाएगा और इस तरीके से 0 से minus 1 जाना reduction का process आसानी से हो जाएगा क्योंकि उसका SRP value क्या है positive है अब हम चर्चा करते है lithium positive की lithium positive कभी नहीं चाहेगा कि वो electron लेकर के lithium solid बन जाए मैं ऐसा क्यों बोल पा रहा हूँ क्योंकि लिखा हुआ है कि SRP value क्या है negative है इसका मतलब खुद को reduce कराने की जो tendency है उसकी वो negative है वो नहीं चाहता खुद को reduce करना इसी वज़ा से इसके सामने क्या लिखा गया है standard reduction potential negative लिखा गया है और जो हमारा lithium positive होगा वो कभी भी reduce हो करके lithium बनने की कोसिस नहीं करेगा यहाँ पर हमारा जो H plus है वो एक reference point है क्योंकि उसको हमने 0 ले रखा है तो इसका मतलब यह हुआ कि जो लोग positive SRP रखेंगे वो खुद को reduce करना चाहेंगे और जो लोग SRP value negative रखेंगे वो खुद को reduce कराना नहीं चाहेंगे दुबारा हम इस fluorine वाले reaction पर लोटते हैं जहां F2 F negative में खुद से जाना चाहता था देखो भाई F2 अगर खुद को reduce कराना चाहता है इसका मतलब वो दूसरे को क्या करा रहा होगा oxidize करा रहा होगा अगर वो दूसरे को oxidize करा रहा होगा इसका मतलब उसके पास क्या होगा oxidizing power होगा अगर उसके पास oxidizing power होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे oxidizing agent बोलेंगे तो इस तरीके हम बोल सकते हैं कि जो हमारा F2 है वो एक oxidizing agent है अगर मैं पूछू कि क्या lithium positive के पास oxidizing power है अच्छी खासी तो जबाब होना चाहिए नहीं क्योंकि जब वो reduce होना ही नहीं चाहता तो वो एक अच्छा oxidizing power रखने वाला कैसे बन सकता पूजटिव होगा वो एक अच्छा oxidizing agent होगा लेकिन जिसका SRP value negative होगा वो एक अच्छा oxidizing agent नहीं होगा इस पूरी कथा काहानी समने एक चीज़ सीखी कि जिसकी SRP value ज़्यादा होगी उसका oxidizing power अच्छा होगा इसका मतलब ये दोनों क्या होते हैं? प्रपोर्शनल होते हैं तो हम बोल सकते हैं कि oxidizing power is proportional to SRP value याद करना आसान है कि OP is proportional to RP जहाँ पर O क्या है? ऑक्सिडाइजिंग P क्या बता रहा है? पावर यहाँ पर R क्या बता रहा है? रिडक्शन और P क्या बता रहा है? पोटेंशियल अगर oxidizing power जो standard reduction potential के proportional है तो निश्चित रूप से reducing power जो होगा वो standard reduction potential के improportional होगा चलिए next fact पे चलते हैं next है कि अगर किसी का SRP value negative है तो उसका SOP value क्या होगी? positive होगी इस बात को याद रखिएगा कि अगर किसी का standard reduction potential क्या है? negative है तो उसका standard oxidation potential positive होगा values में कोई change नहीं आएगा values same रहेगा बस sign में negative से वो positive बन जाएगा जैसे अभी हमने lithium के बारे में देखा था कि lithium प्लस एक electron लेकर के जब lithium बनता है तो उसका reduction होता है और उसका SRP value क्या होती है? negative होती है यहाँ पर मैं उस reaction का उल्टा कर रहा हूँ यहाँ पर मैं lithium solid ले रहा हूँ उसको तोड़ दे रहा हूँ lithium प्लस में और electron वहाँ से निकाल के बाहर कर रहा हूँ तो देखो भाई lithium यहाँ पे किस oxidation state में है? 0 में lithium प्लस किस में है? plus 1 में तो 0 से plus 1 जाना क्या होता है? oxidation होता है अगर मैं इसके लिए SOP value लिखूँगा तो वो कैसा होगा? positive होगा क्योंकि मैंने पहले ही बोल रखा कि जिसका SRP value क्या होगा? negative होगा उसका SOP value क्या आएगा? positive आएगा इस electrochemical series को याद कराने के लिए हमारे पास एक फालतू सी कविता है उस फालतू सी कविता से ही हमें ये पूरा electrochemical series याद हो जाएगा इस कविता में हमारे पास कुछ character है कुछ कबीर सिंग स्टाइल के हमारे पास सरदार है एक काना है जिसकी एक आँख से दिखता है हमारे पास आलू है जो की पानी में है हमारे पास क्रो है जो की पैन पर फ्राई हो रहा है हमारे पास अन्मान जी का character है जो की phone पर बात कर रहे है और अगला character है जिसमें मम्मी जो है बच्चे को पीट रही है ये सारे character को मिला करके मैं पूरी कविता को आपको याद करा देता हूँ तो इस फालतू सी कविता का पहली लाइन हम पेस करते हैं जिसमें है लीथियम के बाबा सरदार लीथियम के बाबा सरदार में आपको कुछ इलेमेंट दिख रहे होंगे लीथियम से तो लीथियम दिख जाएगा क का मतलब हो गया पोटैसियम बाबा में बी अ का मतलब क्या हो गया बेरियम इसके बाद सरदार में होगा एस आर जो कि किसको बता रहा है इस ट्रॉंसियम को कभिता की सेकेंड लाइन है काना मागे आलू पानी में काना लिखेंगे तो C A मतलब कैलसियम ना मतलब हो गया N A मतलब सोडियम मागे में होगा M G मतलब मैगनीशियम आलू में होगा A L मतलब अल्मूनियम पानी का मतलब क्या होता है H2O और मे तो ऐसे ही फाल्तों में सेट किया गया है इस लाइन का मतलब यह हुआ कि हमारे पास एक काना महराज है उनके एक ही आँक से दिखता है और वो कहरे है कि हमें आलू तो चाहिए लेकिन हमें पानी में चाहिए कभी ताकि थर्ड लाइन पढ़ते हैं जहां पर लिखा है कि मैंने जिन्दा क्रो फ्राई कर दिया अगली लाइन है कोई नहीं सुना प्रभू हनुमान तो जो क्रो है जिसको हमने अभी जिन्दा फ्राई किया था वो जब स्वर्ग में पहुंसता है वो सीधा हनुमान जी को फोन लगाता है कि हे प्रभू हमारा हमा धर्ती पे किसी ने सुना ही नहीं हमें लोगों ने फ्राई कर दिया तो कोई नहीं सुना प्रभू हनुमान में आपको कुछ इलेमेंट दिख जाएंगे कोई में होगा CO मतलब कोबल्ट नहीं में NI मतलब निकल सुना में SN आता मतलब TIN प्रभू में PB मतलब क्या हो गया LED हनुमान में जो H है उससे क्या हो जागा हाइड्रोजन नेक्स्ट लाइन है फिर से आंटी ने कल ऑक्सीजन को पीटा बार बार मारके तो देखो भए हमारे पास एक आंटी जी है जो एक बच्चे को पकड़वा करके पीटे जा रही है कल से आंटी ने जो ये करिस्मा किया है उससे हमें ये पूरी लाइन याद हो जाएगी यहाँ पर भी आपको कुछ इलेमेंट्स दिख रहे होंगे नेक्स्ट है ऑक्सीजन ऑक्सीजन तो ओटू से रिप्रेजेंट किया जाएगा और को का यहाँ पर कोई सेंस नहीं बन रहा है पीटा में क्या आएगा पी और टी आएगा मतलब क्या प्लाटिनम हो जाएगा बार बार मतलब कैसे लिखोगे बी आर बी आर मतलब क्या बी आर टू मतलब ब्रुमीन मार के है तो मार मतलब होगे मरकरी और मरकरी को रिप्रेजन्ट करते हैं हजी से और के से हो जाएगा कॉपर और कॉपर को रिप्रिदेंट करते हैं सी यू से तो इस तरी के समय यह पूरी कभीता याद हो जाती है चलिए अब हम चलते हैं इलेक्टsomebab केमिकल सिरीज देख लेते हैं उस सामदाट ट्रिक को याद करके मज़ा तो आई गया हुआ क्या था लीथियम के बाबा सरदार काना मागे आलू पानी में इसके बाद क्या था मैंने जिन्दा क्रो फ्राई कर दिया कोई नहीं सुना प्रभु हनुमान कोई नहीं सुना प्रभु हनुमान इसके बाद हमने थोड़ा उल्टा याद कराया था क्या याद कराया था कि फिर आंटी फिर आंटी ने कल फिर आंटी ने कल सीयल मतलब कल ओक्सीजन को पीटा बार बार मार के मार के मतलब मार मतलब यहाँ पे क्या है वह या जस्ट बाद क्या आएगा copper 2 plus आएगा actually जो ये चीज है वो कहाएगी इसके नीचे आएगी copper 2 plus होगा इसके नीचे फिर HG होगा फिर BR2 फिर PT O2 करके आप ऐसे याद करोगे बट्रिक में इस तरीके से याद कराना आसान था इस वज़ा से मैंने वैसा रखा हुआ है अच्छा जी आप देखो ये सिरीज किस की थी मैंने बोला था standard reduction potential की सिरीज थी standard reduction potential की सिरीज थी ये जो lithium plus है इसका सबसे कम reduction potential होगा जो की होगा minus 3.05 सबसे कम है minus 3.05 किसका lithium का फिर देखिए minus में धीरे-दरे value घटती जाएगी minus में value घटती जाएगी और हम धीरे-धीरे कहां जाएगे zero की तरफ आएगे तो minus से अपन कम करते हुए values आएगे जीरो तक जाएगे तो minus से zero तक पहुँचेंगे अब फिर zero से चलते हुए यहां पर positive होगा यह पूरी belt positive है इसकी SRP value positive है यहाँ पर कम positive होगा यह ज़्यादा positive और positive और positive ऐसे करके F2 का सबसे ज़्यादा positive value आएगा F2 का सबसे ज़्यादा positive value आएगा देखो copper का कितना है इतना है यहाँ पर कितना है देखो F2 का कितना है इतना है याद नहीं करना है कुछ भी ये रटे नहीं मारने ये सब रटे नहीं मारने कुछ भी रटे नहीं मारने बस समझा रहा हूं कि जब हम यहाँ से सुरुवात करेंगे तो माइनस इनके आएंगे इनका भी माइनस रेडक्शन पोटेंशियल होगा इसका माइनस में रेडक्शन पोटेंशियल होगा और H-PLUS का जग जाहिर है आई उपेसी चिला के बोल चुका है कि भाया जीरो होगा फिर देखो copper 2 plus का कम होगा धीर धीर बढ़ते बढ़ते यहाँ पर बढ़ जाएगा इतनी बात सुपर डूपर clear है याद रख पाओगी यह बात अब बात यह आती है कि आखिरकर इनसे क्या फाइदा होगा सिरी याद तो कर लिया क्या फाइदा होगा बह बहुत सारे सवाल आपके हो जाएगे बहुत सारे problems हट जाएगे चीज़ें आपको समझ में यहाँ पर जादा आएगे अब आपको क्या करना है बस एक sequence याद रखना है और इस sequence को देख करके आप यह बता सकते हो कि कौन कैथोड है कौन एनोड है कौन ऐसा है जो दूसरे को हटा सकता है उसके salt के solution में कौन ऐसा है जो पानी में जानी के बाद H2 gas देगा ऐसे questions का जबा हम कहां से पाते हैं इस electrochemical series में पाते हैं अब मैं आपको कुछ चीजें बताऊंगा वो देखेगा lithium positive की SRP value क्या है minus में है कहने का मतलब है कि lithium plus जब electron लेगा और electron लेने के बाद ख खुद को lithium solid बनाएगा तो इस काम को करने में जो reduction potential आया जो standard reduction potential आया वो है माइनस 3.05 माइनस 3.05 इसका मतलब समझ रहे हो इसका मतलब यह है कि lithium plus खुद को reduce करना नहीं चाहता क्योंकि इसका reduction potential माइनस में आ रहा है बात में आ रही है इसका मतलब यही है कि भाया यह जो reaction नहीं चाहती यह reaction होना नहीं चाहती क्योंकि इसके लिए इसके लिए E की value क्या रही है negative और किसी के reaction को होने के लिए क्या चाहिए होती है positive चाहिए होती अगर वो अपने आप करवाना चाह रहे हूं तो इसका मतलब को मिला कि यह हुआ कि लीथियम प्लस electron पसंद नहीं करता और अपने आपको reduce करके लीथियम solid बनाना नहीं चाहता अच्छा जी फिर क्या करेगा वो समझना important है अगर मैं ध्यान से सुनिएगा अगर मैं इसी reaction को switch कर दूँ तो क्या बनेगा लीथियम solid निकलेगा लीथियम plus और साथ में होगा electron निकलेगा यहाँ पर लीथियम क्या ह क्या लिखोगे standard oxidation potential कितना होगा अरे इसी srp का बस positive होगा plus 3.05 अब समझना बहुत ही जिम्मेदारी से अगली line बूल रहा हूं कि वहिया जो यह standard reduction potential है न यह positive है positive है मतलब यह काम होना चाहता है लीथियम खुद को oxidize करना चाहता है और सबसे जादा अगर oxidizing यह srp की बात की जाए standard oxidizing power की बात स्वारी standard इसके लिए क्या बोलेंगे oxidation potential बोलेंगे ठीक है standard oxidation potential की बात करें तो सबसे जादा लीथियम की होती है अरे यार जिसका reduction potential minus में होगा उसी का तो standard oxidation potential positive होगा कोई दिक्कत की बात तो नहीं है नहीं होनी चाहिए इसका मतलब यह हुआ कि यह भाई साब जो लीथियम है यह खुद को क्या करना चाहते हैं oxidize करना चाहते हैं इनके अंदर सबसे जादा tendency है अगर यह खुद को oxidize करना चाहते हैं तो भाईया क्या होगा वो दूसरे को क्य करेंगे रिड्यूस करेंगे जब किसी रिड्यूस रियक्शन में लीथियम जाएगा तो ये खुद को क्या करेगा क्योंकि यार इसकी तो हमेसा टेंडनसी है खुद को क्या बनाने की लीथियम प्लस बनाने की ये खुद को ऑक्षिडाइज करेगा दूसरे को क्या करेगा रि यह reducing agent है और एक बात देखो इससे अच्छा कोई इससे अच्छा कोई ऐसा है नहीं जो electron दे दे इसका मतलब यह strongest इसका मतलब यह strongest reducing agent होगा यह पूरी स्रीज में इस पूरी स्रीज में सबसे सबसे कम reduction potential इसी का है तो सबसे ज़्यादा oxidation वाली potential इसी के पास है तो अगर oxidation करने की सबसे ज़्यादा potential इसके पास है उसी की सबसे ज़्यादा छमता है तो भाईया वो दूसरे को reduce भी अच्छे से करेगा अगर दूसरे को reduce करेगा तो वो एक अच्छा reducing agent होगा तो यहां reducing power लीथियम का reducing power सबसे ज़्यादा है सबसे ज़्यादा है कब जब उसकी SRP value सबसे minimum है SRP value minimum तो ध्यान दीजेगा ध्यान दीजेगा भीया इस proportional relation में है कौन-कौन से reducing power और SRP value मैं बस यही बताना चाह रहा था अच्छा अगली लाइन पर आईएगा अब देखो यार एक चीज़ और है यह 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 बीच में H प्लस यार H प्लस की तो reduction potential positive रखते हैं मतलब यह सारे के सारे लोग खुद को reduce कराना चाहते हैं अच्छा जी अगर ऐसी बात है तो F2 पर आईए F2 खुद को reduce करा के क्या बनाएगा F2 दो electron लेगा और अपने आपको 2F negative बनाएगा यह reaction favorable है क्यों क्यों कि यहाँ पर reduction हो रहा है फ्लोरीन का और वहाँ पर SRP value मतलब reduction करने की जो tendency है वो positive 2.87 है देख लो भी यह यह जो लिखा गया है इसमें आप reduction देखते हो और यह reduction easily favorable है चोंकि reduction potential यहाँ पर क्या दिकर है positive अब अपने आपको F2 अपने आपको reduce कराने की छमता रखता है खुद के अंदर अगर यह खुद को reduce कराना चाहता है कैसे पता थला SRP की value को देख करके बताया मैंने positive था इसका मतलब यह चाहता है कि मैं reduce हो जाओं अगर यह reduce हो रहा है तो सामने वाले को यह oxidize करेगा और अगर यह सामने वाले को oxidize करेगा तो भया यह एक oxidizing agent होगा और P block को पढ़ाते वक्त इसके example साथ को मिले थे कि F2 जो है कितना अच्छा oxidizing agent होता है अब मैं कहूंगा यह सबसे अच्छा strongest oxidizing agent है क्योंकि इन सब में ध्यान दीजिएगा इन सब में F2 ही वैसा है जिसका reduction potential सबसे जादा है अगर इसका reduction potential सबसे जादा है तो यह खुद को reduce करेगा सामने वाले को oxidize करेगा मतलब F2 के पास इस समय oxidizing power है क्या है oxidizing power है क्या है क्या है क्या है oxidizing oxidizing power है फ्लोरीन के पास सबसे जादा oxidizing power है यह बात कहां से निकल के आई है देख लो SRP से अगर किसी का SRP value जादा होगा तो उसका oxidizing power भी जादा होगा यह उल्टा लगता है बट होता है मेरे भाई समझा चुका हूँ कि oxidizing power किसी element का यह यहाँ पे फ्लोरीन का जादा इसलिए है क्योंकि उसका SRP value जादा है सुपर डुपर clear है क्या इतनी बात इसमें किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए यहाँ तक की बात को आप no down करें आपको एक और चीज में पढ़ाना चाहता हूँ एक सब्द आपके सामने लाओंगा जो कि है metal क्या metal आप से मैं कहूँगा कि एक बार बताई metal क्या होता है तो metal वो लोग होंगे जो easily electron देना चाहते हैं जो easily यह जो reaction लिखी गई है वो करना चाहते हैं वही लोग metals कहलाते हैं वही लोग क्या कहलाते हैं वही लोग metals कहलाते हैं metal का अपना character यह है कि वो जल्दी से electron देना चाहता है अगर metal electron देना चाहता है इसका मतलव है कि metal के पास reducing character है मेटल के पास reducing character अगर वो खुद का electron देगा तो उसके पास क्या है reducing character है दूसरे को reduce करेगा और अपने आपको oxidize करेगा इतनी बार ठीक है आप देखो एक बात मैं बताओं अच्छा यहां से ही देख लो कि जिसकी srp value जितनी कम होगी उसकी reducing power उतनी जादा होगी और metal के पास क्या होती है reducing power होती है वो खुद को oxidize करके सामने वाले को reduce कर देते हैं और reduce कैसे करेंगे वो ये electron दूसरे को थमा देंगे वो electron पाकरके उसका oxidation number कम हो जाएगा और इनका खुद का oxidation number बढ़ जाएगा तो बोला क्या जाएगा एक सांदार, एक active, एक बहतरीन metal वो होते हैं जिनके लिए srp value minimum होती है अगर किसी की srp value minimum है तभी वो जल्दी से electron देगा अगर किसी के लिए srp value minimum है तभी वो क्या करता है जल्दी electron देता है जल्दी electron देता है कह तो सकते ही है ना इसका मतलब ये हुआ कि भाई आ देखो ये जो पूरी बेल्ट दिख रही है न अलुमूनियम तक ये सबसे जाधा एक्टिव मेटल्स हैं इनको मैं बोलता हूँ super active metals क्या ये हैं हमारी super active metals ये जो देख रहे हो इस सब super active metals है क्यों क्यों कि इनके लिए standard reduction potential की value minus में है और बहुत ही कम है नदब minus में है overall और reduction potential के मामले में बहुत ही कम value रखते हैं क्योंकि वो minus में ज़्यादा है तीक है आप दिखें water के बाद के ये जो लोग दिख रहे हैं water के बाद के जो आपको ये लोग दिख रहे हैं ये लोग भी active हैं ये भाई साब लोग भी active हैं बट ये normal activity है ये बस active metals बोले जाते हैं ये बस normal active metals बोले जाते हैं hydrogen से लेकर के water के बीच के जितने भी metals हैं वो सिर्फ एक normal activity के पास reducing power ही होता है इसी वज़ा से वो super active metals कहला रही है और hydrogen के नीचे जो आपको ये metals दिख रही है ये बहुत बहुत कम बहुत बहुत कम activity रखते हैं क्यों metal की बात करो? BR2 अटा दो, O2 अटा दो, CL2 अटा दो जितने metals दिख रहे हैं वो metal very less active है क्या very less active है very less active है इनी में से अक्सर आपको noble metals भी मिल जाते हैं जैसे कि platinum होता है क्या आपको इतनी feeling आ गई है आपको समझ में आ गया है कि अच्छे metal की परिभासा क्या है कैसे उसको define करेंगी कैसे उसको standard reduction potential से relate करेंगे यसर आ चुका है बागे बढ़ जाईए यहाँ पर आईए यहाँ पर अगली line में देखिएगा दो चीजे मैं आपके सामने अधी से प्रस्तुत कर देता हूँ यह जो चीज है इसके बारे मैं आप जान चुके इसमें कोई आप बचा ही नहीं है मैं पढ़ा चुका हूँ कि H प्लस से ऊपर कौन है lithium प्लस दिख रहा नीचे कौन है F2 ऊपर हमने माइनस वालों को ले रखा है नीचे मैंने प्लस वालों को ले रखा है और यहीं से मैंने जबाब बनाया था कि lithium प्लस का जो है सबसे कम होता है SRP value लीथियम प्लस का SRP value सबसे कम है लीथियम प्लस का SRP value कम है इसी वज़ा से जो लीथियम है वो strongest reducing agent है कईयों के मन में हाईगा कि सर यह बताए लीथियम प्लस लिखना चाहीए लीथियम प्लस जो है एक reducing agent होना चाहीए आप कहरे हो lethium अरे मेरे भाई, लीथियम प्लस कैसे reducing agent हो सकता है, ये भाई साब पहले से ही ionized हैं तो ये अगर reaction करेंगे तो ये बना देंगे क्या बना देंगे, लीथियम बना देंगे तो यहां तो ये खुद को reduce कर रहें अगर ये खुद को reduce करेंगे तो सामने को कैसे oxidize करेंगे, इसका मतलब ये है कि आपको क्या लिखना चाहिए आपको क्या लिखना चाहिए, लीथियम लिखना चाहिए क्योंकि अगर आप लीथियम लिखोगे न तो भया लीथियम क्या करेंगा खुद का oxidation लीथियम खुद का oxidation करेंगा तो खुद का अगर Oxidation करेगा तो वो दूसरे का क्या कराएगा Reduction कराएगा Reduction कराएगा इसी वज़ा से Lithium क्या होगा एक Strongest Reducing Agents बोला जा रहा है और Strongest सब दिसलिए क्योंकि इसकी SRP Value सबसे कम होती है आईए अगली लाइन भी आप बस ऐसे पढ़ लीजिएगा आपको समझा दिया गया है पहले ही कि हमारा जो F2 है F2 का मन है कि वो दो इलेक्ट्रोन कहीं से पा जाए और आपको Reduce कराके 2F Negative उसका खुद का मन है कैसे पता चला हमने देखा SRP Value Negative है और यहाँ F2 Zero Oxidation State से माइनस 1 में जा रहा है खुद का Reduction करा रहा है खुद को Reduct कराने का जो तरीका है वो favorable होगा क्योंकि यहाँ पर Reduction Potential Positive है अगर यह खुद को Reduce करा सकते हैं अच्छे तरीके से तो यह दूसरे को Oxidize करेंगे तो यह strongest Oxidizing Agents बोले जाएंगे क्योंकि इन ही का सबसे ज़्यादा है Standard Reduction Potential आईए बात करते हैं अब हम Application Part of Series पे कि आखिरकर हमने क्या सीखा हम इस Series से क्या करने वाले हैं हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं दो Metals के बीच में कि कौन सा Metal अच्छा Reducing Agents है कौन सा Metal अच्छा Oxidizing Agents है यह प्रेडिक्ट कर सकते हैं बाई यूजिंग इस Series ठीक है बाई देख लिजे Example के तोरपे मैं आपको बताता हूँ हमने देखा कि हमारा जिंग कहा है उपर होता है और Copper कहा होता है नीचे होता है Copper कहा होता है नीचे होता है अच्छा जी जो लोग उपर है वो Active Metals हैं अगर वो Active Metals हैं तो Metal का अपना काम क्या है Metal का अपना काम है Electron देने का तो यह reaction favorable होगी उपर की तरफ बट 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 नीचे की तरफ यह reaction favorable नहीं है नीचे की तरफ ये वाली reaction favorable नहीं है बैए H plus की नीचे ये reaction favorable नहीं है उपर वालों के साथ आराम से ये favorable है तो जो लोग उपर रहेंगे ध्यान से सुनना जो लोग उपर रहेंगे वो खुद को oxidize कर देंगे और जो लोग नीचे रहेंगे उनकी tendency होगी खुद को reduce करते जाने की तो भया ये नहीं favor होगा बलकि क्या favor होगा बलकि ये favor होगा सुनिएगा भया क्या favor होगा copper 2 प्लस जो है दो electron लेकर के copper बनना चाहेगा नीचे ये reaction favorable है उपर वो वाली reaction favorable है यहाँ पर oxidation favorable है यहाँ पर reduction favorable है और इसी वज़ा से आपने देखा था Daniel cell के अंदर हमेशा आपका zinc zinc 2 प्लस में जाता है और copper 2 प्लस किस में जाता है copper में जाता है जब आप zinc और copper को एक साथ रखोगे तो zinc की tendency होगी oxidize होने की और copper की tendency होगी खुद को reduce करने की यह कैसे पता किया यह पता किया हमने electrochemical series में electrochemical series में हम lithium के बावा सरदार करके देखेंगे तो zinc उपर आएगा hydrogen बीच में और copper नीचे आ रहा होगा अब मैं आपसे पूछता हूँ कि बताईए इन दोनों में zinc और copper में reducing power किसके पास जादा है reducing power का मतलब क्या होता है reducing power का मतलब दूसरे को reduct करना है दूसरे को reduce कराएगा जो वो खुद को क्या कराएगा oxidize तो पताई यह खुद को oxidize कौन कराएगा उपर वाला इसका मतलब zinc का zinc का जो reducing power है zinc का जो reducing power है वो जादा होगा with respect to copper के होगा कि नहीं होगा एकदम सही है और अगर simple सी भासा में हम और जबाब दे तो हम देखो directly क्या लिखेंगे कि reducing power is improportional to srp value यही तो लिखोगे अरे भाई इससे उपर वालों का minus होता है तो minus होता है तो मतलब क्या होगा कम हुआ कम अगर हम नीचे रखेंगे तभी हमें एक अच्छा reducing power मिल रहा होगा तो यह improportional relation होता है तो ऐसे याद रखा करो कि rp जो होता है rp reducing power और srp यह improportional है rp versus srp लेकिन op ओ भई मेरा नाम कहां साधिया यह क्या है op op जो होता है वो standard reduction potential के proportional होता है क्या होता है proportional होता है यह ध्यान रखियेगा उल्टा कुछ नहीं है बहुत यह आसान सी बात है समझा भी दिया गया है आपको बता भी दिया गया है अगर कुछ बालक रटना चाहते हैं तो रटले लेकिन मैं तो यह कहूंगा इस chapter में कुछ रटने की कोसिस मत करना मेरी बात मान जाओ मेरे भाई अगली चीज जो लिखी गई है इसको समझना है भाईया क्या लिखा है कि metals which are higher in the series metals which are higher in the series मतलब जैसे zinc metals which are higher in the series can displace the ones at lower position from their salt solution यहाँ पे नीचे कौन है copper है तो copper का क्या ले लो salt ले लो यह salt solution है तो वो यह कहना चारे है कि अगर आपने उपर का कोई metal लिया मतलब जैसे zinc लिया उस series में उस series में अगर आपने उपर का कोई metal लिया तो नीचे के किसी metal की salt solution से उसको हटा करके उसकी जगा zinc ले लेगा इसमें कोई अलग बात नहीं बताईए देखो मैं बताता हूँ कैसे लिखाए कुछ नहीं है यह लिखो zinc plus अब copper sulfate का aqueous solution होगा पानी के अंदर copper sulfate क्या हो जागा तूट जाएगा तूटने पर क्या देगा copper two plus देगा और यहाँ पर क्या होगा बताईए डांस सुनिए भाई यही तो reaction होगी नहीं होगी चले देख लेजिए यह चीज़ देखे यह क्या बनाई गया है हमने zinc की rot डाल दिये कहाँ पर copper sulfate के अंदर तो अगर copper sulfate के अंदर two plus है copper sulfate के अंदर कि zinc और copper कभी भी आसपास आए तो zinc हमेशा अपने आपको oxidize करेगा अगर zinc खुद को oxidize करेगा तो वो क्या बनाएगा वो हमेशा zinc plus two बनाएगा और वो जो plus two बनाएगा तो जो दो electron निकलेंगे वो दोनों electron ये खा करके खुद को copper solid बना लेंगे देखरो ये बनेगा भाई ये बन गया ये रहा जबाब मतलब ये reaction क्या होगी आराम से हो जाएगी और यही line उपर लिखा गया है कि जो metals electrochemical series में उपर होते हैं वो नीचे वाले metal के salt solution से उसको हटा करके उसकी जगह ले लेते हैं मतलब हुआ copper जाएगा rod पर और zinc निकल के आएगा पानी के अंदर अगर और जब आप अच्छा करें तो देखो क्या होगा यहाँ sulfate iron होगा वो sulfate iron यहाँ बे इनके साथ होगा तो यह वाला sulfate iron यहाँ पे लिख दू तो लिखोगे जड़न असो 4 प्लस copper यह reaction है यह आपकी reaction है कि भाई zinc ने क्या किया zinc ने जगह ले लिया किसका copper का यही तो हुआ है zinc ने copper की जगह ले लिया और copper वहाँ से निकल के बाहर आ चुका है यह कहने का sense था अब मैं आपके सामने अगली चीज प्रस्तुत करता हूँ अगर मैं copper की rod ले लूँ और उसको जड़न SO4 में डाल दूँ मतलब वहाँ पर concentration of zinc 2 प्लस होगा तो बताए क्या यह reaction फेवरेबल है क्या यह reaction हो पाएगी इसको बताने के कई तरीके है जहां से अभी आप बता सकें अच्छी बात है ठीक है आप तो एक तो electrochemical series में बता दो रट्टे मत मारना इनको बुद्धी लगाओगे क्या बोलोगे यहाँ पे देखोगे copper कैसा था rod था मतलब solid zinc किसमे था पानी के अंदर था मतलब 2 प्लस क्या यह reaction favorable है क्या यह reaction हो पाएगी नहीं हो पाएगी भया copper कीतनी अवकात नहीं है कि इसको reduce करते copper कीतनी अवकात नहीं है कि reduce करते zinc को zinc की अवकात है क्योंकि यह रहता है उपर इसका reduction potential negative है वो reduce करना जानता है कौन अच्छे से zinc लेकिन उल्टा नहीं होगा ईल्टा नहीं होगा भया कॉपर तो हर बार चाहेगा 2 प्लस पाकर के अरे दो इलक्ट्रों पाकर के कॉपर बंजए लेकिन अगर तुमने कॉपर सॉलिड पहली ले लिया तो कोई रेक्शन नहीं होगी यह रेक्शन favorable नहीं है नीचे वाला उपर वाले को, आपके एलेक्रोखेमिकल स्रीज में नीचे वाला क्या था कॉपर? वो उपर वाले के salt solution से उसको नहीं हटा सकता लेकिन जो उपर वाला है क्योंकि वो powerful reducing event है तो नीचे वाले की धजियां उला देगा उसको बिमार कर देगा मार मार के बात एक दम सही है दिल तक पहुंची हो तो जरूर बताईएगा अगले सवाल करवा देता हूँ पहले की arrange the following metals in an increasing order of reducing power हमें reducing power बतानी है और उहोंने क्या दे रखा है SRP value दे रखा है यह तो काम बड़ा आसान कर दिया है देखके बस बता देओ पहले क्या करो SRP का order ले तो SRP का order जो आएगा उसका just opposite order किसका आता है अरे अभी तो पढ़ाया reducing power 1 by SRP होता है यही तो होता है तो आपको SRP order देखना है भाई यहां से देख लोगे कि जादा किसका है चलो देखते हैं जादा किसका है जादा कहां लिखा है यह लिखा गया है मतलब second का सबसे ज़्यादा SRP value होगा second का SRP value ज़्यादा होगा इसके बाद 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 यह आएगा copper बुलो आएगा सबसे ज़्यादा यह था फिर यह positive में है और कोई positive में है नहीं है इससे कम की तरफ जाएंगे तो कम की तरफ negative तो यह वाला मिलेगा V I मिलेगा क्योंकि minus में यह लिखा है और minus में और दाद जाओगे तो यह भाई साब मिलेगे है ना SRP value की बात करें तो इसके just पीछे आएगा इसके just पीछे आएगा V आएगा अब इससे पीछे जाएंगे minus में तो पहले यह आएगा IV आएगा और उसके बाद सबसे last में पहला आएगा सबसे last में पहला आएगा यह है SRP value अच्छा जी अब अगर हमें SRP पता है तो हम reducing power को इज़त से निकाल पाएंगे reducing power को इज़त से निकाल पाएंगे सुनिएगा भी यह कुछ नहीं करना यह वाली sign को बस उटा कर दो यह वाली sign को उटा कर दो क्योंकि SRP जो होती है वो reducing power के improportional relation में होती है जबाब मिल चुगा कितना आसान सा question है यार आगे आईगे application of series का एक और सवाल आता है हाँ यह क्या नहीं का metal placed above hydrogen can release H2 gas on reaction with dilute acid solution बहुत आसान कुछ कठी नहीं समझिएगा देखो यह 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 स्टेंडर्ड पोटेंशियल में इससे जो लोग उपर है जैसे कि आप लिए मैगनीशियम उपर आमने क्या लिया magnesium तो हम यह कह रहे हैं कि H plus का aqua solution है उसके अंदर अगर magnesium की rod डाल देना तो वहां से H2 gas निकलेगी क्यों क्योंकि mg जो होगा वो एक active metal है और active metal electron देने का काम करते हैं और वो जब electron देंगे तो वो electron H plus खा लेगा और खा के खुद को क्या बना देगा H2 बना देगा साइद बात समझ में नहीं आई है यहां से समझ में आ जाएगी यहां समझ में आ जाएगी क्या लिए magnesium को हमने हमें डाला तो यह क्या निकल रहा है यह हमें बुलबुले निकल रहे हैं यहां पर bubbles दिख रहे हैं जैसे ही magnesium को हम कहां डालेंगे कहां डालेंगे भी यह है यह है है यह HCL का solution है यह HCL का solution है अब आपको समझना है कि यहां पर क्या reaction हुई है क्या reaction हुई होगी कि यह बुलबुले निकल रहे हैं और क्यों निकल रहे हैं होगा क्या देखो जो magnesium है वो एक अच्छा metal है कैसे पता चला अरे भाई हाइड्रोजन के ऊपर रहता है magnesium कैसे पता च सरदार इसके बाद क्या था मागे मागे तो mg तो mg हो जाएगा और magnesium magnesium 2 प्लस में जाना चाहेगा और वो दो electron निकालना चाहेगा वो क्या चाहेगा 2 electron निकालना चाहेगा magnesium की अपनी tendency है ये वो चाहता है magnesium 2 plus देदू और 2 electron देदू तुम्हें ये उसकी खुद की tendency है क्योंकि वो ऊपर बैठा इसकी srp value minus में है अच्छा जी जैसे ही ये 2 electron निकलेगा इस solution के अंदर जो h plus present है 2 h plus तुरंट आ जाएंगे कहाँ पर इस 2 electron के पास और ये पाकर की neutral h2 gas बना देगे बोलिये बात समझना ही क्या magnesium की rod अंदर गई जाते ही वो magnesium 2 plus के form में अंदर चला गया और 2 electron वो अपने surface पे छोड़ जाएगा अब वो surface जो है इसी h plus के तो touch में है h plus के touch में है h plus जाएगा उसके साथ गड़ बंधन करेगा और जुड़ने के बाद h2 बनेगा और h2 gas वहाँ से निकल के भग जाएगा तो ध्यान रखिएगा सिर्फ और सिर्फ वो metals h2 gas निकाल सकते हैं sel के अंदर से जो लोग active हैं तो active metals metal placed above metal placed above का मतलब हुआ कि active metals क्या active metals जो लोग electron देना चाहते हैं क्योंकि यहाँ electron का खेल है अगर electron मिल गया h plus को h2 gas निकलेगा तो भईया electron कौन देगा active metals देगे बस इतनी सी बादचा आपका काम बन जाएगा आप यहाँ पे जबाब लिख सकते हो mgcl2 भाई यह chlorine cl negative के form में कहा जाएगा magnesium 2 plus से चिपकेगा तो यह बनेगा और जो यहाँ पे hydrogen होगा यहाँ पे दो लिखा जाएगा और यहाँ पे साथ में h2 gas उड़ जाएगा लेकिन अगर लेकिन अगर मैं मैं क्या ले लूँ copper डाल दूँ कहाँ पर hcl के अंदर तो बताईए hcl के अंदर अगर मैं copper की rod डाल दूँ तो क्या यहाँ से कोई बुलबुले निकलेंगे कोई bubble आएगा अरे नहीं आएगा क्योंकि यह जो copper है यह जो copper है यह active नहीं है यह अच्छा metal नहीं है कि वो खुद को oxidize कर सके इस वज़ा से यहाँ पे बुलबुले नहीं निकलेंगे तो भाई यह एच प्लस उपर है copper नीचे आता है यहाँ पर आपने पड़ा था copper यहाँ पर नीचे आता है क्योंकि copper का positive होगा 0.34 था ना भी देखा हमने इसका कितना था? 0 था 0 की नीचे आएगा copper इसका मतलब यह हुआ copper खुद को oxidize नहीं करेगा तो बुलबुले कहां से निकले होगे वाई? यह नहीं हो पाएगा अब हम electrochemistry के एक important point पर पहुँच चुके हैं जो की है conductance of electrolytic solution and its measurement इसका मतलब यह हुआ कि जो अभी तक हमने electrolyte पढ़े हैं electrolyte के अंदर जो ions होते हैं वो ions किस तरीके से conduction करते हैं किस तरीके से हम उनका conductance माप सकते हैं वही हमें यहाँ पर देखना है लेकिन electrolytic conduction की तरफ चलें उससे पहले मैं आपको metallic conductor से थोड़ा रूबरू कराऊंगा थोड़ा उसके बारे में समझाऊंगा ठीक है तो चलिए देखते हैं कुछ नए term होंगे जो कि metallic conductor से related होंगे हम बाद में उसको electrolytic solution से relate कर लेंगे तो हम पहला term देखते हैं जो कि है resistance resistance का मतलब होता है कि अगर current flow हो रहा है metallic conductor के अंदर तो जो character इस current को flow होने से रोकता है उसको हम resistance बोलते हैं ठीक है तो यह क्या होता है hindrance provided by एक conductor होता है जो कि current को pass होने देना नहीं चाहता तो देखिए जो resistance है वो किसका character है भाई वो character है metallic conductor का अगर वो conductor की length क्या होगी बहुत बड़ी होगी तो इसका मतलब क्या हुआ उसके अंदर resistance भी उसको बहुत ज़्यादा झेलना पड़ेगा तो resistance is directly proportional to length of conductor जो कि हमने यहाँ पे L ले रखा है इस metallic conductor में यह cross-sectional area जितना छोटा होगा उसको उतना ज़्यादा resistance यहाँ पर झेलना पड़ेगा इसका मतलब हुआ कि जो resistance होता है वो improportional relation में होता है cross-sectional area के तो हमने क्या देखा कि R is proportional to L and R is improportional to A इसका मतलब हुआ कि अगर हम दोनों को मिला दें तो हमें क्या मिलेगा R is proportional to L by A अब अगर इस proportionality constant लगाएं equal to लगा करके तो हमें क्या मिलता है rho मिलता है यहाँ पर यह रो क्या है proportionality constant है तो इस तरीके से में एक relation मिल रहा है यहाँ पर क्या मिल रहा है R is equal to rho L by A इसको हम याद रखेंगे ठीक है यह बहुत काम आने माली चीज है देखिए resistance का जो unit होता है उसको क्या बोलते है ओम बोलते है जो कि बहुत ही famous है represent करते है इसको इस तरीके से बनाते है और लिखेंगे ओम तो OHM लिखते है ठीक है यह क्या है resistance की unit है अब हम यहाँ देखते हैं कि जो यह rho था यह rho actually क्या है इसका क्या नाम रखा गया उसका नाम रखा जाता है resistivity इस rho को क्या बोलते है resistivity बोलते है ठीक है अब मैं resistivity का क्या बनाना है definition बनाना है और किसी चीज़ का definition बनाने के लिए हम क्या करेंगे L is equal to 1 put कर दें A is equal to 1 put कर दें तो यहां से क्या मिलेगा R is equal to rho इसका मतलब जब हम unit length ले रहे हूं और unit cross-sectional area ले रहे हूं तो जो resistance create होगा conductor के अंदर वही resistivity rho कहलाएगा तो चलिए इसका definition पढ़के एक बार देख लेते हैं लिखा है इस डिफाइंड है the resistance offered by a conductor of unit length unit cross-sectional area ठीक है अगर हमने a के ले लिए 1 meter square length लिए 1 meter तो rho is equal to क्या हो जाएगा R हो जाएगा तो इसका मतलब उस समय resistivity और resistance बराबर हो जाएगे अगर हम unit की बात करें तो rho is equal to पहले लिख लेते हैं क्या आएगा R into A divide by L देखो भई R का क्या होता है Ohm होता है Ohm लिख दिया और A मतलब कोई area हुआ area को हम क्या लिख सकते है meter square divide by length के लिए हम क्या लिखेंगे meter तो ये meter और ये cut जाएगा तो क्या बचा Ohm into meter तो देखिए Ohm meter क्या होगा इसका unit होगा किसका resistivity का अब हम बात करेंगे conductance की conductance जो होता है वो resistance का just टूल्टा होता है भाई जहाँ पे conductance होगा इसका मतलब क्या महाँ पे resistance बहुत ही का conductance सब्द का मतलब ही है कि महाँ पे flow of electron maintain होगे flow of आप iron भी कह सकते हो कि maintain होगे किसी conductor के अंदर अब तक जो हमने कथा कहानी पढ़ी है वो सारी कथा कहानी related थी metallic conductor से लेकिन अब हम same metallic conductor के concept को लगाएंगे electrolytic solutions के लिए ठीक है एक बात ध्यान दें जो जो rules आपका metallic conductor follow करता है उसी तरीके का rule या उसी तरीके का behavior electrolytic solution भी रखता है इस वज़ा से यहाँ भी resistance का term होगा यहाँ भी conductance होगा यहाँ पर भी कपा होगा और यहाँ पर भी rho होगा ठीक है अब आपके मन में सवाल होगा कि सर वहाँ पे L जो था वो तो length of conductor था जो area था वो cross-sectional area of metallic conductor था यहाँ पर L और A क्या होगा चलिए वही देख लेते हैं तो in case of conductance of a solution solution के case में हम length कैसे define करेंगे वो देख लेते हैं यहाँ पर जैकि L लिखा गया है क्या है length between the electrodes मतलब अगर हम दो electrode लें तो उन दोनों electrode के बीच में जितना gap होगा उसी gap को हम L बोल देंगे ठीक और इस electrode का जो आपको यह area दिख रहा है यह area क्या हो जाएगा A हो जाएगा तो ठीक है तो A क्या होगा cross-sectional area of electrode area जो होगा वो cross-sectional area of electrode हो जाएगा और इनके बीच की जो length solution के अंदर होगी उसको हम क्या बोलेंगे L बोलेंगे या उससे denote करेंगे तो electrolytic solution के लिए जो conductance होगा वो भी क्या होगा 1 by R होगा और क्या लिखा जाएगा kappa into A divide by L is equal to G होगा ठीक है and conductivity kappa is equal to 1 by rho होगा मतलब same rule same formula चलेंगे यहाँ पर भी लेकिन एक नया term आता है जो कि है cell constant क्योंकि यहाँ पे cell सब्द लगा हुआ है तो निशी दूरुप से यह solution के लिए ही बना होगा तो देखें cell constant क्या होता है L by A को क्या कहते है cell constant कहते है या आप इस तरीके से बोल सकते हो जो यह length है divide by यह area उसको हम क्या कहते है cell constant कहते है ठीक है याद रखेंगे cell constant यहाँ आपको नया term यहाँ पे मिलता है L by A and fourth point यहाँ पे लिखा हुआ है electrolytic solution follow owns law हम जानते हैं कि metallic conductors क्या करते है owns law follow करते है उसी तरीके से electrolytic solution भी follow करते है owns law actually होता क्या है V is equal to IR यह आपने देखा होगा कि voltage है यह क्या current है और यह resistance है ठीक है तो current और resistance का multiplication voltage के बराबर हो जाता है ठीक है अभी हम electrolytic solution पे चर्चा कर रहे थे अब हम आपको conductors कैसे निकालेंगे उसकी unit क्या होगी उन पे थोड़ा सा और ज़्यादा discussion कर देते हैं ठीक है जो जिस आसानी से वो flow होता है जिसकी वजह से वो आसानी आप आती है उस nature को प्रॉपर्टी को conductance कहते है ठीक है अरे यार जैसे resistance समझते हो तो भाई किसी wire में अगर wire की बात करें तो किसी wire में जो आपका current flow हो रहा है उसकी जो रुकावट है उसको resistance कहते है और जो लोग समर्थन कहते है वह यह तुम current flow हो लो उनको हम conductance कहते है simple भासा में तो इतना ही बोलते है इनको अच्छा जी अगर मैं आपसे बोलू कि वह यह conductance का क्या formula लिखेंगी तो आपको होगे सर resistance का just उल्टा कर दीजिए तो देखो भी यह conductance को जी से represent करते है तो लिखा जाएगा g is equal to 1 by r है ना क्योंकि resistance और conductance क्या होते है improportional relation में होते है just उल्टे होते है अच्छा जी और अभी हमने r के लिए formula पढ़ा था क्या पढ़ा था भाई r is equal to क्या पढ़ा था बताईए हमने पढ़ा था rho l divide by a तो मैं a को उपर लिख दे रहा हूँ ठीक है समझ रहे होना बात को r के जापे rho l by a लिखेंगे a को हमने उपर रख दिया आईए भाईया आगे देखते हैं यहाँ पे 1 by rho को हम एक नया नाम देंगे divide by L by a ठीक है भाई इसमें को दिखत तो नही है आप देखो जो यह 1 by rho है जो यह हमारा 1 by rho है इसमें बताईए रो क्या है पहले बताईए रो क्या चलिए चलिए बताईए रो क्या होता है रो होता है registrivity होता है अब तक प्रेक्टिस से हमने यही सिखा है तो 1 by rho क्या होगा अरे resistivity का just ultra क्या होगा conductivity क्या conductivity और conductivity को लिखा जाता है इस तरीके देखिए कपपा कैसे लिखा जाता है कपपा क्या अगर ना के लिखना है उसके पैर को थोड़ा फीच देना इस वाले को ठीक है तो ऐसा फैसन इसका रहता है थोड़ा सा क्या यह conductivity लिखा गया है कपा तो कपा is equal to 1 by rho होता है रो क्या है resistivity है इतनी बार समयने में को दिक्कत नहीं होगी और यहाँ पर आईए 1 by rho की जगा पर अगर हम कपा रख दें तो कपा A divide by L हो जाएगा समर्थन में यस अब मैं आपसे पूछता हूँ कि बताए यूनिट क्या होगा कंडक्टन्स का यूनिट क्या होगा आपको कुछ भी नहीं है सर अरे resistance का just उल्टाई तो है तो resistance को हम लिखते हैं ओम इसका मतलब यह होगा ओम इनवर्स और इसी ओम इनवर्स को लिखा जाता है साइमेन एस आई एम एन जिसको एस लिख करके रिप्रेजेंट किया जाता है तो यहाँ पर भी यह एस क्या है एस इस इस दर यूनिट ओफ conductance एस क्या है भी है साइमेन सुपर डूपर clear आगे आई यह आगे वही conductivity पर दुबारा चर्चा कर देते है थोड़ा सा conductivity क्या है भी है वही आपका कपपा है कपपा is equal to क्या लिखा जाएगा बोलो 1 by rho लिखा जाएगा अब मैं आपसे बोलो की rho बराबर क्या होगा तो आप क्या लिखोगे बताएगे rho बराबर कहां से लिखोगे अरे ये formula पढ़ा था न r is equal to r is equal to rho l by a यह पढ़ा था यही से हम rho की value निकाल लेंगे rho is equal to क्या हो जाएगा r a by l तो नीचे लिखोगे r a और उपर आप लिख रहे होंगे l तो यह लिखा गया r a by l अच्छा तो यहां से हमें क्या निकालना इसका unit निकालना किस क्या है unit निकालना u n i टिक ने चलो भया unit निकाल लेते आजाओ भई साब l का क्या होता है अगर हम centimeter ले तो l को लिख दिया हमने centimeter r को हम लिखते है ohm into लिख देंगे centimeter square यही तो लिखेंगे न cross-sectional area के लिए अब यहां पर आप लिखोगे कि यह centimeter इस square वाले पार्ट से कट जाएगा तो 1 by क्या हो गया यह ohm into centimeter one by में तो इसको कैसे लिखोगे ohm inverse centimeter inverse और ohm inverse को एक special नाम दिया गया था साइमन दें साइमन वापस जाओ यह हो जाएगा ऊपर और यह हो जाएगा साथ में तो यह हो गया भया conductivity का unit तो यह सारी चीदे पता होनी चाहिए यह रटना नहीं यह सिंपल दी बात है अगला topic है मेरे भाई molar conductivity अच्छा जी पहले इसको definition को अटाते हैं नहीं तो दर्द बन जाता है बच्चे रटनी में लग जाते हैं देखाने का रहें सर यह तो बड़ा सा है रटनी में दिक्कत करेगा कुछ नहीं होगा पहले बात तो रटना ही नहीं है molar सब्द कहीं लिखे कहीं दिखे तो लिखा जाता है one mole वह यह molar mass का मतलब क्या होता है एक mole जो भी आप ले रहें atom का mass जो होगा वो molar mass बोला जाएगा उसी तरीके से molar conductivity molar conductivity तो देखो क्या बोला जाएगा कि एक mole electrolyte एक mole electrolyte जितना conduction create करता है उसी को molar conductivity कहते है और उसको लिखा जाता है सिंबल में lambda m ये बड़ा वाला lambda है एक होता है छोटा lambda ये ठीक है ये भाई साब बड़े lambda है ठीक है तो ये हो जाता है इस तरीके से ठीक है तो ये लिखा जाएगा lambda m ये इनका सिंबल m4 यहाँ पर क्या है molar और ये जो lambda है ये बताता है conductivity को सुपर दूपर क्लियर है कोई दिक्कत तो नहीं है तो मैंने क्या बोला कि एक mole electrolyte जितना conduction create करता है जितना conduction लेकर के आता है उसी को molar conductivity कहते हैं लेकिन इसके साथ एक condition जोड़ दी जाती है कि भाईया जो वो electrode है न जहां पर आप ये कहते हो कि cross-sectional area A है उन cross-sectional area A रखने वाले electrode के बीच में जो gap होगा वो unity होगा 1 cm होगा सुपर दूपर clear है आईए अब आपको दिखाएंगे तो आपको मज़ा आएगा समझने में भी अच्छा यसा करते हैं कि एक बार ये figure भी देख लेजे नहीं तो आपको लगेगा कि क्या जी बजी बातें चल रही है ये हमारा क्या electrolytic solution है इसके अंदर electrolyte हमने डाल रखा है अब हम इसके अंदर क्या डाल रहें देखेगा ये हमने एक electrode ला दिया है जहाँ पर आप इसको देख रहे हो ये क्या है ये A cross-sectional area है उस electrode का एक दूसरा हम इसमें डाल देते हैं ये भी है हमारा एक electrode जिसका cross-sectional area A है और इनके definition के हिसाब से इनके बीच में जो दूरी है वो है L is equal to 1 cm यहाँ पर हमने unity ले रखा एकदम जरूर लीचेगा ठीक है इतनी बात हमें समझ में आ गई है क्या अब हम कह रहे हैं definition के अंदर कि यहाँ पर इस दोनो A के बीच में जितना solution है इस solution में अगर एक mole electrolyte है मेरे भाया तो वहाँ से जितना conduction आएगा उसको हम molar conductivity बोलेंगे अब तो बात का समर्फन कर सकते हो या अच्छा जी अब पढ़ लीजिए लिखा है It is the conductance of the solution Kept between Kept between the electrode at unit distance Kept between electrode at unit distance यहाँ पर लिखा L is equal to 1 cm apart And having an area of cross section Large enough to accommodate sufficient volume of the solution that contains 1 mole of the electrolyte कहने का मतलब यह है कि आप चाहूँ उस cross sectional area को बढ़ा लो घटा लो लेकिन उसके बीच में जो solution आएगा उसमें 1 mole electrolyte होना चाहिए और वो 1 mole electrolyte अगर 1 mole electrolyte जो जितना conduction create करेगा उसी को molar conductivity कहेंगे साउधानी बस इतनी है कि दोनों electrode के बीच में 1 cm का gap होना चाहिए आईए कुछ नहीं था भीया समझ में आ चुका है next चीज क्या है if V is the volume of the solution contains 1 mole electrolyte इसका मतलब पता है क्या कहना चाह रहे है इसका मतलब वो कहना चाह रहे है कि यहाँ पर length L है तो यहाँ पर देखेगा इन दोनों electrode के बीच में जो यह volume है यहाँ पर जो volume है इस volume को हम मान रहे हैं V यह जो volume है ना इनके बीच में उसको मान रहे हैं V तो एक बात बताईए volume V को हम क्या लिख सकते हैं हम लिखते है volume V is equal to अच्छा जे black नहीं ले सकते हैं यहाँ बे color change कर लेते हैं लिखेंगे volume V is equal to length multiplied by क्या होगा cross sectional area होगा length यहाँ पर 1 cm length महाँ पर 1 cm तो 1 multiplied A हो जाएगा तो इसका मतलब यह A हो जाएगा इसका मतलब समझ पा रहे हो क्या होगा कि volume और A दोनों बराबर हो गए हैं इस condition के लिए अच्छा ची अब एक बार इस line पर पढ़िए क्या लिखा है conductance लिखा है तो बता यह conductance का formula क्या होगा मैं क्या बोल रहा हूँ जहां से तुनिएगा मैं यह कह रहा हूँ कि यहां से जो conductance निकलेगा उसी को मैं molar बोलने वाला molar conductivity बोलने वाला इसके बाद क्या लिखते हो r is equal to rho a by l होता है तो rho a नीचे लिख दिया l उपर चला जाएगा अच्छा जी और यहां पर 1 by rho को हमने क्या बोला था कपा बोला था यह भी सही है multiplied by हो जाएगा l by a क्या हो जाएगा l by a यह बात देखो आपको समझ आ रही है क्या जो मैंने यहां पर लिखा है उतनी बाद ठीक है क्या कुछ उल्टा तो नहीं हो रहा है नहीं उल्टा हो रहा है यहां पर उल्टा होता हुआ दिख रहा है यहां पर उल्टा होता हुआ दिख रहा है तो लिखेंगे 1 by rho L और यहाँ पर A लिखा जाएगा यह लिखा गया और 1 by rho को हमने कपा बोल दिया तो multiplied by A by L हो जाएगा ओ यह तो बड़ा आसान था अच्छा जी यह भीया समझ में बात आ गई है कि यहाँ पर यह formula बनेगा लेकिन conditional है क्योंकि यह तो अभी conductance है इसको molar conductivity अगर तुम्हें बनाना है तो यह लगाना पड़ेगा condition यह वाली condition लगानी पड़ेगी कि भागया L क्या है 1 है अच्छा जी तो यह जो conductance है इसकी जगाँ पर अब मैं लिखूँगा molar conductivity conductance की जगाँ पर molar conductivity लिखूंगा और जो यहाँ पर condition दी गई है वो इसके अंदर डाल दूँगा तो च्या लिखूँगा भै या देखो कपा इन्टो फी यार सिंपल सी भासा में बोलू तो कुछ कठिनाई नहीं है यही कंड़क्टेंट जो है ना अगर कंडिशन लगा दी यह वाली तो यही कंड़क्टेंट स्मोलर कंड़क्टिविटी हो जाती है इतनी सी तो बात है है ना समझ में बात आ गई होगी फॉर्मूला हमें समझ में आ चुका है अब मैं आपसे यहीं एक चीज बोलता हूँ चलिए बताइए कंडिशन देता हूँ अगर मैं वॉल्यूम को बढ़ा दूँ अगर मैं यह वाला जो वॉल्यूम है उसको बढ़ा दूँ जबकि वहाँ पर वन कटिविटी पे किया सराएगा तो आप कहोगे लेंडा M की वैल्यू बढ़ जाएगी ध्यान दिजेगा वॉल्यूम के बढ़ने से लेंडा M की वैल्यू बढ़ जाएगी और वॉल्यूम को अभी तो dilution, dilution सब्द का मतलब है पानी डाल देना, और पानी जादा हो गया, तो भीजा number of electrolyte per volume क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे, इसका मतलब हम पे concentration कम हो जाएगा, तो ये सारी बाते एक दूसरे से related हैं समझ में आगई है, अच्छा, mathematically हम समझ चुके हैं, अब हम हमने इसमें, मान लीजी, कि one mole kaciel ले रखा है, क्यों हमने one mole ही क्यों लिया, क्यों हम मोल कंडक्टिविटी के बात करने हैं, ठीक है, तो one mole kaciel हमने लिया हुआ था, अब हमने इसमें पानी मिला दिया, तो वही one mole क्या होगा, इतने पूरे volume में फैल जाएगा, ठीक है, volume मे अगर वो फैल जाएगा तो k plus and c l negative क्या होंगे एक दूसरे से दूर चले जाएगे मान लो कि यहाँ पर k plus k बगल में c l negative हुआ करता था लेकिन अब क्या होगा उनके बीच में distance बढ़ जाएगा अगर distance बढ़ जाएगा तो k plus c l negative के उपर और c l negative k plus के उपर अपना attraction force नहीं ब घूम सकता है अगर आसानी से वो घूम सकता है तो वहाँ पर क्या होगी conductivity क्या होगी बढ़ जाएगी क्योंकि वहाँ पर उसकी mobility बढ़ जा रही हमारे आयंस की क्योंकि k plus और c l negative क्या करें एक दूसरे के उपर attraction force नहीं लगा पा रहे हुए आई होप आपको इतनी बास समझ में आ गई होगी अब ही हमने डाइलूशन के बारे में क्या सीखा हमने यह सीखा कि अगर आप डाइल्यूशन करते हैं अगर आप डाइलूशन करते हैं मतलब कि concentration को घटाते हैं dilution करते हैं या मैं बोलू concentration को घटाते हैं तो मेरे भईया lambda m की value बढ़ जाएगी क्योंकि electrolyte की जो दो opposite charges होंगे वो एक दूसरे से दूर जाएंगे dilution होने पर तो मेरे भईया एक दूसरे के force of attraction में नहीं होंगे तो easily free होंगे तो भईया अपना conductance वो इज़त से so कर पाएंगे इतना सा reason है कुछ कठिन बात नहीं है पढ़ लीजे क्या लिखा है कि this is because the total volume V of the solution containing one mole of the electrolyte increases on the dilution और volume के बढ़ने से हमने अभी mathematically भी देखा था क्या होता है lambda m की value बढ़ जाती है और अगर आप समझना चाहें तो ऐसे समझोगे कि अगर volume बढ़ जाएगा और अभी आपका electrolyte one mole ही है volume तो बढ़ गया इसका मतलब दो electrolyte के बीच का gap बढ़ जाएगा उनके ions दूर दूर हो जाएंगे तो वो जादा conduction create कर पाएंगे बात को पकड़ ले गए होंगे सायद है ना आईए आईए अब आपको एक चीज़ दिखाते हैं ये relation बड़ा important है ये relation बहुत जादा पूछा जाता है बलकि actually ये direct नहीं पूछा जाता है इन पर based questions आते हैं क्या लिखा है relation between lambda m and molarity m तो भाईया इसको मैं directly याद कराने के लिए लिखूंगा आप सीधा याद करेंगे lambda m is equal to कपा into thousand divide by molarity m ध्यान दीजिएगा हर एक चीज़ की unit को पकड़ना बड़ा जरूरी होता है unit पकड़ में आगी तो हमारा काम बन जाता है अच्छा जी यहाँ पर देखेगा यहाँ पर जो यह आपने कपा लिया है यह कपा आपको लेना है मैं कह रहा हूँ लेना है जब भी आप solve करें तो आपको यह कपा centimeter में ही लेना है मतलब जब भी लिखें तो यहाँ पर centimeter जरूर आना चाहिए सेंटीमीटर होता है क्या नहीं आप बताइए क्या होता है अरे एस सेंटीमीटर इनवर्स अभी तो पढ़ा था क्या पढ़ा था एस सेंटीमीटर इनवर्स साइमन यार एस मतलन यहाँ पे साइमन तो क्या लिखा जाएगा साइमन सेंटीमीटर सेंटीमीटर इनवर्स साइमन सेंटीमेटर इनवर्स अभी भी इसकी जदगर्ती हुई लग रही है क्योंकि C बेचारा छोटा सा बन गया था ठीक है तो इसकी जद को बढ़ाते हैं सेंटीमेटर इनवर्स कपा को आप S सेंटीमेटर इनवर्स में लिखेंगे और भाया ये मोलारेटी है आप मोलारेटी डा पर लीटर लिखा जाता है क्या एल आई टी आरी मोल पर लीटर लिखा जाता है बोलो भाईया लिखा जाता है कि यस लिखा जाता है अब इसी चीज को मैं चाहता हूं कि इसकी यूनिट निकालू तो भाईया इसको थोड़ा और अच्छे से खोलो था कि ये भी तो से संटिमेटर में कनमाट होगे तब भीर सेंटिमेटर क्यों बहταएगा यूनिट में तो कोई फर्क नहीं आरा तो क्या लिक्त को कि मोल divided by सेंटिमेटर क्यों यह एगे अच्छा आप सौल करलो अब सौल करलो बचा written by क्या हो जाएगा? मोल ही रहेगा. बोलो मोल ही रहेगा क्या? Yes. मोल रहेगा. अगर ऐसा होगा तो आप बताएगे क्या होगा? ये दोनों लोग भाई साब गटबंदन करेंगे. inverse और ये 3 से 2 हो जाएगा. तो मैं लिखूँगा क्या है यहाँ पर? मैं यहाँ पर लिखने वाला हूँ centimeter square s centimeter square और क्या हो जाएगा? mole नीचे था तो भया हो गया mole inverse तो this is the unit of lambda m मतलब molar conductivity बोलो कहीं दिक्कत, कोई समस्या, कोई परिशानी हो तो जरूर बताएं वस सावधानी यह रखना कि आप अपने कप्पा को भया s centimeter inverse में ही रखना वैसे में बताऊं तुम्हारे paper में s centimeter inverse में ही अक्सर दिया जाता है और नहीं दिया जाएगा तो यार इतने होनहार हो तुमकी इसो क्या करोगे? convert कर लो के बोलो बार ठीक है क्या? यह भाई चीज मैंने दिखाने की कोसिस करी दुबारा ठीक है? बात तो आपको समझ में आई गई होगी नहीं समझ में आई है dilution वाली बात दुबारा बता दूँ क्या? अरे भाई जब तुम पानी आइड कर दोगे तो पानी आइड करने से क्या होगा? जैसे मान लीजी के हमने KCL लिया तो K plus और CL negative पहले करीब परीब हुआ करते थे, अब आपने और पानी डाला और one more electrolyte to fix ही है तो दूर चले जाएंगे एक दूसरे से, जब वो दूर जाएंगे, actually दूर जाने का मतलब जानते हो क्या होता है? K plus के किनारे किनारे water की layer होगी, CL negative के किनारे किनारे water की layer होगी, फिर वो K plus CL negative को force of attraction से खीचेगा नहीं और जब नहीं खीचेगा तो freely घूमेगा और घूमेगा तो conduction तो होगा, यार आयन तो conduction करते ही है अच्छा, ये बात थी क्या सर, यस सर, ये देखेगा simple साधारन सी भासा में अगली रहिन बोलूँगा, पचा लेना भाईया, क्या बोलना चाहरा हो मैं? अगर मैं, अगर मैं इतना ज़ादा, ध्यान सुनिएगा, अगर मैं इतना ज़ादा dilution करते हूँ, मतलब हद से ज़ादा dilution करते हूँ, एक limit से अपर चला जाऊँ, तो भाईया उसको बोलते हैं, limiting molar conductivity, वो जो solution है, जहाँ पर आपने बहुत ज़ादा dilution कर दिया है, मतलब कि concentration को बहुत ही कम कर दिया है, उस समय जो molar conductivity निकलेगी, उसको limiting molar conductivity कहते हैं, नहीं समझ मैं आई बात, पहले समझाओंगा तब ये, इस सब बात की बाते हैं, पहले समझो, हमने क्या बोला, volume बढ़ेगा, volume बढ़ेगा, lambda m बढ़ेगा, हमने यही तो बोला था, अब मैं क्या कह बहुत बढ़ेगा, volume बहुत बढ़ेगा, मैं बहुत जादा पानी डालूँगा, बहुत जादा पानी डालूगा, पूरा tanker का पानी, पूरा tanker का पानी, एक one more electrolyte रखेगा, तो भईया वहाँ पर concentration बहुत ही कम हो जाएगी, क्योंकि volume वहाँ पर क्या होगा, जादा होगा, तो concentration बहुत ही कम हो जाएगी, क्या हो जाएगी, बहुत ही कम हो जाएगी, और ऐसी condition में आपका जो ये lambda M है न, वो अपने, अपने top पे चला जाएगा, भई, ये बढ़ेगा, तो भई साब भी बढ़ेंगे, और ये इतना बढ़ेंगे, कि भईया बहुत ही जादा हो जाए उससे जादा exceed करना कठिन होगा, तो इसको बोला जाता है, limiting molar conductivity lambda M not, यहाँ पर not बताता है, concentration को, कि concentration tends to zero है, concentration zero की तरफ जा रहा है, मतलब कि वहाँ पर बहुत जादा पानी है भाई, बहुत जादा पानी है, बात समझ में आई गया, ये line पकड़ना जरूरी है, अच्छा मैं आप से एक सवाल पूछता हूँ, इतना पूछने के बाद तो एक सवाल, इतना बताने के बाद एक सवाल पूछता हूँ, कि बताए, कि सी भी electrolyte के लिए lambda M, और lambda M not में बड़ा काउन होगा, बताए, इन दोनों में बड़ा काउन होगा, आप कहोगे, सर के, बुद्धी बन से lambda m की value बढ़ती है और यहाँ पर तो zero concentration हो रहा है इसका मतलब भया यह फार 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 ऐसे हो जाएगा तो यह है limiting यह limit पर चला जाएगा अपने molar conductivity की value अपनी limit पर चला जाएगा तो उसको limiting molar conductivity कहते हैं अरे सर समझ आ गया है पूरी तरह से समझ आ गया है अब आईए आगे आपको कुछ समझाता हूं और और कुछ समझाता हूं मेरे भाई यहां पर आईए क्या लिखा है पढ़ लिजीगा लिखा गया है कि when concentration tends to zero अब आपकी मन में सायथ सवाल होगा कि सर यह concentration zero कहने का मतलब क्या होता है तो इसको एक्जांपल के तौर पर आप ऐसे समझो कि एक बहुत बड़ा सा टैंक है उस टैंक में हमने सिर्फ वन मोल केसील ले रखा है और उस टैंक में पूरा पानी भर दिया गया तो अगर हम उस पूरे टैंक से एक ग्लास पानी निका लें तो उस एक ग्लास पानी में केसील के प्रजेंट होने का चांस कितना होगा करीब करीब जीरो होगा इसका मतलब हम आपके सामने इन-finite dilution सब्द भी आएगा infinite dilution का मतलब होता है कि हमने बहुत सारा पानी ले लिया इसका मतलब हमने concentration को zero की तरफ tend करा दिया infinite dilution सब्द को दिमाग में रख लें क्योंकि देखिए dilution और concentration improportional होते हैं अगर dilution जो होगा वो infinite होगा तो हमारा concentration क्या होगा zero होगा चले next point देखते हैं लिखा कि for strong electrolyte जैसे KCL lambda increases slowly with dilution and can be represented by DHO equation DHO equation क्या है D.Y. Huckel. Onsinger equation या तीन scientist जिन्होंने मिल करके एक equation दिया है जो कि limiting molar conductivity के production के बारे में बताता है तो यहाँ पर लिखा है कि lambda M is equal to lambda M not minus AC की power 1 by 2 यहाँ पर A क्या है constant है और C क्या है concentration of electrolyte lambda M को आप पहचानते होंगे इनसे भीट मुलाकात आपकी हो चुकी है जो की है molar conductivity and lambda M not क्या है limiting molar conductivity तो यह चीज़ आप याद रखेंगे D.Y. Huckel. Onsinger equation इस equation से अगर हम graph बनाएं तो हमें मिलेगा y is equal to c plus mx y mx plus c लगा देंगे इस graph में देखेंगे हमने x axis पर क्या लिया हुआ है under root c लिया हुआ है यहाँ पर और यहाँ पर लिखा है lambda M जब हम KCL की बात करेंगे तो हमें क्या मिलेगा एक straight line मिलेगा जिसमें slope नीचे की तरफ होगा ठीक है जहाँ पे slope कितना होगा माइनस A लेकिन जो यह equation दिया है यह किसी weak electrolyte पर set नहीं बैठता जैसे weak electrolyte हमने क्या लिया हुआ है CS3COOH मतलब acetic acid तो acetic acid में हमें ऐसा कुछ graph मिलता है तो इस point को आप याद रखना कि weak electrolyte का graph कुछ ऐसा होगा और strong electrolyte का graph इतना होगा अगर मैं आपसे पूछ हूँ कि जो यह point है इतना point है उसको आप क्या बोलोगे तो आप इसको बोलोगे lambda m naught क्यों बोलोगे क्योंकि इस graph का सबसे maximum point lambda m का कितना है lambda m naught ही होगा obvious सी बात है इससे हम रख करके देखेंगे तो यह क्या है इसका intercept आएगा अभी जो सीखा है उस पर बेज कुछ questions कर लेते हैं मेरे भाई देखो भया पहला question आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ क्या लिखा गया इसमें लिखा गया कि आपको lambda m की value दी जा रही है lambda m की value दी जा रही है lambda m is equal to दिया गया है 138.9 Simon centimeter square mole inverse ठीक है यह जरूर लिखा करो unit ताकि आपको जबाब देने में आगे आसानी पड़े और हमें पता है यार यह lambda m किसका ही unit होता है अच्छा जी lambda m दिया गया है यह क्या 1.5 molar solution of an electrolyte electrolytic solution का molarity क्या है molarity m is equal to dya है 1.5 molar ठीक है यह electrolytic solution के molarity हो जाएगी अच्छा जी calculate the conductivity और conductivity मतलब क्या होता है कपा, conductivity याद रखना बड़ आसान होता है, कपा and conductivity थोड़ा सा related सा फिल करते हैं तो conductivity क्या है कपा है, हमें कपा निकालना है यह तो बड़ा आसान सा फॉर्मूल है है ना, यह वही वाला फॉर्मूल है यह दोनों multiply कर देना और इस से divide कर देना अच्छा हमें कपा निकालना था हजार से multiply कर देना जब आप आजाएगा यार अब कर लोगे, कर लोगे, main काम तो यही है कि आपको पता चल जाए कि कैसे निकालना है गुणागड़ित तो आता होगा अरे सर हमें नहीं आता आप ही कर दिया करो अच्छा जी, फिर आप क्या करेंगे मानने वर यहाँ पर होगा भया, nine अच्छा, इसके बाद molarity कहाँ है, molarity है भया यह one point five फिर होगा भया divide by यहाँ पर thousand जब आप इसको solve करेंगी तो यह जो चीज मिलेगी साइमन सेंटिमेटर inverse में, किसमें साइमन सेंटिमेटर इनवर्स में इसको आराम से इज़त से अपने घर पे बैठके solve करें, नहीं यार, आपके notes में दिया गया, आप देख भी सकते हो, लेकिन पहले आप एक बार solve करके देखो, अगला सवाल देख लेते हैं, अगला सवाल है भीया कि दर resistance of this molar पहले ये लिक लो, molar solution at 25 degree is this, अच्छा, resistance दिया मतलब R की value दिया, R कितना है भीया 200 ohm भीया, मेरा नाम बार बार आ रहा है 200 ohm जपना पड़ेगा, भाई साथ आई ये, क्या हो जाएगा, R is equal to 200 ohm, उपर क्या है उपर M is equal to 0.0 M molar solution है यही तो electrolyte का concentration है, यार, अच्छा जी निकालना क्या है the cell constant of the conductivity is unity, अच्छा, ये भी बताई रहे ये कहरे, cell constant cell constant क्या होता है, cell constant होता है L by A cell constant cell constant is equal to L by A देखा भाई ये, cell constant is equal to L by A, हमें निकालना है molar conductivity molar conductivity of the solution molar conductivity मतलब lambda M, हमें lambda M नहीं पता है भाईया यही हमें निकाल के बता देना है अच्छा, अब देखा यार simple सी बात बोलू, तो lambda M is equal to क्या होता है, कप्पा हमें तो conductivity चाहिए पहले फिर उसको 1000 से multiply करके तब हम M से divide कर देंगे जबाब मिल चाहेगा, इसका मतलब जो ये resistance दिया है और cell constant दिया है कहीं ना कहीं, इससे हम क्या निकालने वाले हैं, कप्पा निकालने वाले हैं यहाँ पर क्या दिया है unity, तो भईया यह हमने ले लिया one और नीचे लिख देंगे centimeter inverse, यही तो होगा ना unit, cell constant का रहे यार L by A, centimeter नीचे centimeter square हो जाएगा centimeter inverse finally, okay, कैसे निकाला जाएगा भई, बताएगे, यह चीज हम कैसे calculate करें, हम कप्पा कहां से ले करके आएगे, बताएगे, डारेक्ट बता दे, डारेक्ट बता दे जबाब, निकाल ले जाओगे, छोड़ दे, नहीं सर बताया करो, हर चीज बताया करो हमें है न, चलो भईया, conductivity कप्पा, conductivity कह रहा हूँ है, यह है conductivity, conductivity क्या होता है, one by resistivity, जब जब याद ना आए, यही सब तरीका अपनाया करो, वो कह रहा है, conductivity चाहिए, तो लिखो कप्पा, उल्टा करोगे, रो, और वो वाला formula यार, तो दुनिया को याद हो चुका है, कि रो बराबर, र, ए, बाई, ल, रो, इक्वाल टू, आर, इ, बाई, यह तो ना, बहुत ज़्यादा पढ़ चुके होते हैं, फिजिक्स में भी हम पढ़ते हैं, तो यह वाली चीज़ हम यहाँ पे चाहपेंगे, चाहपेंगे, भाई, हमना कल्ची आदमी हो चुके हैं, आज का देख रहा हो तुम, यह multiplied, वन भाई, आर को लिख दिया, वन भाई, यहाँ पे 200, और एल भाई, एक को हम वन कहते थे, तो यहाँ पे हो जाएगा, वन, हो गया ना मज़े दार पास, तो यहाँ पर कपा क्या निकल के आएगा, यह निकल के आएगा, साइमन सेंटिमेटर, इन वर्स में, अब मेरे भ 1000, divided by, M क्या है, M कहां दिया, यह दिया है, यह कहां है, 10 की पावर, 10 की पावर माइनस 2, 2 मोलर, भ RNA, इस चीज को लिख रहा हूं है, 10 की पावर माइनस 2, लिखी सकता हूँ, शयद आपका आडिश होगा कि 10 की पावर माइनस 2 मोलरर लिख लिजिए, सर, कोई दिक्कत नीए, तो 10 की पावर माइनस 2 और इनको जवाब solve करेंगे तो आपको जवाब मिल चुका होगा कोई दिक्कत तो नहीं है भाई देख लो भाई कहीं दिक्कत नहीं calculation में जा रहे हम अपन तो यह जब नीचे लाएंगे तो क्या हो जाएगा 1000 multiplied यह देखो 2000 को नीचे लाओ और यह 200 को नीचे लाओ तो 200 यहाँ आ जाएगा multiply करोगे तो कितना आएगा यहाँ पर 0.2 आ जाएगा कितना आएज जाएगा 0.2 आ जाएगा और यहाँ से जब आप calculate करोगे तब आपको यहाँ पर 500 दिखेगा क्या दिखेगा 500 दिखेगा अच्छा यह multiply रएट टू आएगा 0.2 नहीं 0.2 0.2 यहाँ पर क्या आएगा नहीं 2.0 अरे यह 10 की पावर माइनस 2 यह तो है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा 2 तो मल्टिक यह तरीक देख ले ना 500 क्या आएगा भिया यह देखो इसके लिए क्या लिखते हो बोलो इसके लिए यूनिट क्या होगी सर लिखिए ना यह सेंटेमेटर स्क्वाइर मूल इन वर्स एक बार चेक कर ले ना सायद अंसर सही होगा कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी तो इतना करने पर देख रहो तीन नंबर मिल रहा है भाई कुछ भी कठिन नहीं है एक फॉर्मूला है यहीं तक आना है आने का तरीका आपको पता है अगर आप डारेक्ली फॉर्मूला ना याद कर पाओ ना डरिवेशन की दू-चार आपको निकालना होगा मैं तरीके बताऊंगा आपको ठीक है यह दिया हुआ है सोलेशन आप डायमीटर सब्सक्राइब कर रहे हैं इसका मतलब लग रहा है कि जो आपका इलेक्ट्रोड है ना वह या कैसा है इस स्पेरिकल नहीं सर्कुलर है कैसा है सर्कुलर है अच्छा इ इसलिए डायमीटर सब्सक्राइब कर रहे हैं यह की वन सेंटी मीटर है इसका मतलब हुआ कि यहां पे रेडियस आएगा जीरो पॉइंट फाइफ सेंटी मीटर तो यह हो गया आर की वैल्यू कौँसे आर की वैल्यू उस इलेक्ट्रोड का जो क्या है वो जो वैल्यू दिया गया है जो कि इस समय सर्कुलर है अचा सर्कुलर है तो एरिया निकालोगे कैसे निकलेगा बोलो सवाल बात में पढ़ लेते हैं पहले यह बताओ पाई एज उकल टू क्या हो जाएगा पाई आर स्कुरा है बचपन से पढ़ रहे हो यार यही होता है क्या सर 3.14 है ना कितना लिखेंगे 3.14 तो यह चाप देंगा है चलो भीया लिख दो 3.14 यह आर स्कुरार कह रहा है आर स्कुरार मतलब 0.5 का स्कुरार ठीक है भी या आप इपने घर पे बैठ के आराम से कर ले ना ही सम मल्टिप्लिकेशन बत कर आओ भई आसान आसान सी बात थोड देंहें आप कठी स्कूराइब मेरे वजया पर में किसको जाना है हमारे ही रोज सो जाना जू जाएंगे टिक ए में यह और यह धिलोग की जुका है हमने यह पहले क्यों पड़ाया कि निहां यह तर लिए पहले पर धाया मैं पाइंटर से में तक ह्याना तका इ動画 एका इसे सेम कलर नहीं थोड़ा सा कलरफु लिखते हैं यहाँ पर क्या होगा हम लेंगे यहाँ पर हम लेंगे लेंथ एल इजिक्वल टू कितना 50 50 cm एल हो गया 50 cm और यहाँ पर यह क्या दिया हुआ थाचा रजिस्टेंस है यह दिखो रजिस्टेंस दिया है यह आर की वैल्यू इन्ह होती है ठीक है इन्टू 10 की पावर 3 देखो भया मैंने सब बता दिया ए पता है एल पता है और आर पता है हमें निकालना है मोलर कंड़क्टिविटी रजिस्टिविटी कंड़क्टिविटी तो भया कर ले ना भी चीज फॉर्मूले में यहाँ लिख देता हूं फॉर्मूल क्टिविटी का मतलब क्या होताे है कvenes ड़ टी कड़क्टिविटी इस रोक अडर व्योंच्ट हो जाएगा सिर्फ कर। आरप अलंब निकालना आसाने इसके बाद हो जाएगा मोलर कंडुक्टिविटी एचिपहल आ सालमूज अमूलर है मूलर कंड़क्टिविटी मोलर अब एम की वैली उन्हों दे रखी होगी कहां दिया है यह रखा है एम की वैली तुम नीचे लाकर कि यह रख देना ठीक है और कपा को यहां से कैलकुलेट करना यहां पर कपा पूट करूँ तो कपा थाउजन डिवाइड बाई बस आपको एम बता देता हूं यह चीज जीरो जीरो फाइव्style कोईट कर झावा जाएगा यहां अरशी या कर लेना यार यसर हाजाएगा कोई दिखत की बात नहीं है आए आगे क्या सवाल दिया है तो क्या लिखा गया है कि औ resistance of a conductivity cell containing this solution at this is अच्छा इतना what is the cell constant? what is the cell constant? भईया, cell constant लिखो पहले है, चलो बताओ मैं कोई भी formula रटने को नहीं बोल रहा हूँ, हर चीज बिदिन second derivative हो सकती है क्योंकि इतना छोटा सा तो हिस्सा है यार conductivity वाला, है ना, ये होता है L by A, ये क्या होता है L by A, अच्छा हमें यही निकालना है ज्यान रखना, अच्छा जी दिया क्या क्या है, दिया है भईया, resistance R की value resistance R दिया हुआ है, देखलो पंदरा सो, कई बारना unit को देखके directly आप बोल सकते हो, या पर देखो ओम लिखा है तो आपको पता चल जाएगा, ये क्या है ओम के लिए क्या हो, अलग ओम क्या होता है resistance होता है, और यहां पर लिखा भी है the resistance अच्छा, बाकी कुछ दिया है क्या, यस जरूर देगा रहे तो निकले गई नहीं, conductivity क्या है भी है, कपप ये देखो, conductivity मतलब कपप इस दिस, तो लिख लो गई, 0.146 इंटू 10 की पावर माइनस 3 S सिंटिमेटर इनवर्ष, ओ गई कुछ भी नहीं है, बड़ा ही आसान है, बताइए कैसे लगाएंगे, फॉर्मूला कुछ याद आ रहा है, cell constant कहां आता है, L by A कुछ-कुछ दिमाग लगाएं कर पया निकाल ले जाओगे, मैं डारेक्ट लिख दूँ क्या, देखो, आप जब फॉर्मूली को थोड़ा सा घुमाओगे, फिराओगे तो पता चलेगा, कि पता चलेगा कि L by A is equal to होता है एक्चुली, रजिस्टेंस मल्टिप्लाइड बाई कपपा, थोड़ा सा घुमाओ फिराओ, थोड़ा सा घुमाओ फिराओ यार, तुमारे लिए छोड़ रहा हूँ, ये है बस मैंने लिख दिया इधर, आप तुम देख सकते हो कि कौन सी चीज़ कहा है, ये ही तो है सल कॉंस्टेंट यार, ये सल कॉंस्टेंट है, आपको रजिस्टेंस को किसके साथ मल्टिप्लाइ करना है, कंड़क्टिविटी की साथ मल्टिप्लाइ होते है, इसकी वैल्यू आ जाती है फॉर्मूले को आपने देख रखा है, एक्चुली मैं चाह रहा हूँ आपका दिमाग थोड़ा सा एक्सरसाइज करेनी, तो आदत में आ जाएगा हम जो पढ़ाएंगे, नोट करेगा, छोड़ देगा यह फॉर्मूले को थोड़ा सा त्याना मिड़ा करना मजा जाएगा, ठीक है, छोड़ रहा हूँ है ओके, अब आ जाते हैं, नेक्स्ट बहुत ही इंपोर्टेंट एक लाउ के बारे में कॉर्लाउसेस लाउ, यह जो लाउ है ना, यह लिमिटिंग वैल्यू ओफ मोलर कंड़क्टिविटी पे लगता है मतलब की, मतलब की, यह रिलेटेड है, रिलेटेड है लेमडा एम नॉट से यह lambda M not से related है यह lambda M not को calculate करने की method बताता है आपको super doper clear है लेकिन यह है क्या lambda M not यह not क्या बता रहा है zero concentration मतलब limiting value of molar conductivity आईए एक बार देख लीजिए क्या लिखा है इसको एक बार पढ़ लीजिए मैं अभी समझा दूँगा पढ़िए क्या लिखा है limiting molar conductivity of an electrolyte एक electrolyte का जो limiting value है वो highest molar conductivity की जो value है वो है represent किया जाएगा by the sum of individual contribution of the anion and the cation of the electrolyte simple tis line यार एक electrolyte में क्या होता है anion होता है anion होता है और दूसरा भीया यहाँ पे cation होता है anion और cation होता है यह कहबस इतना रही है कि यह जो आप electrolyte देख रहे हो इस electrolyte का अगर आपको limiting value of molar conductivity चाहिए तो मेरे भाईया दोनों ion के अलग-अलग को क्या करिए जोड़ दीजिए that's it मामला ने पढ़ चुका है दोनों के इन दोनों मतलब cation और anion के limiting molar conductivity को जोड़ दीजिए electrolyte का क्या निकल जाएगा limiting conductivity निकल जाएगा limiting molar conductivity निकल जाएगा simple सी बात मतलब क्या कहना चाह रहे है मतलब यह कहना चाह रहे है कि lambda of AB lambda not of AB is equal to मतलब electrolyte है AB AB electrolyte का जो molar conductivity है limiting पे जाकर के highest value पे जाकर के वो बराबर होगी A negative plus lambda of B positive with respect to बोलो बस क्या करना है दोनों को मतलब कैतायन और anion दोनों के क्या जोड़ देने है यह क्या रहा है भईया एक बार keep करते है भाई साब यह कहां से कहीं से touch हो गया होगा कोई बात नहीं कोई बात नहीं भाई साब होता रहता है होता रहता है जिन्दगी इसी का नाम है हमें प्यार से जीते रहना चाहिए तकलीफों का नाम ही एक्चुली तकलीफ और सुख दुख सम मिला करके तो जिन्दगी है आ जाओ भईया जो समझारे दो दुबारा बता देंगे कि देखो यार यह जो इलेक्ट्रोलाइट है ना उस इलेक्ट्रोलाइट का अगर हमें लिमिटिंग मोलर कंड़क्टिविटी चाहिए तो हम दोनों आयन के लिमिटिंग मोलर कंड़क्टिविटी को जोड़ देंगे उसका क्या मिल जाएगा आपको limiting molar conductivity of electrolyte मिल जाएगा सर ऐसे समझ नहीं आता example बताया करो अच्छा ये लोग है example NACL है NACL को पानी में डाल दिया और पानी में डालने के बाद इतना dilution किया कि वो पहुँच गया आपने limiting value of molar conductivity पे ठेक है भाई या बहुत जादा पानी आइड कर दिया है तो उस समय हम कैसे लिखेंगे lambda not of NACL lambda not of NACL is equal to lambda not of NACL lambda not of CL negative lambda not of CL negative यह है यही कहना चा रहे थे और हमने बता दिया है चलो आगे देख लेते simple सी बात हैं कुछ कठना ही नहीं है अब आई यह दूसरे वाले पर यह क्या था पहले मैं लिखके दिखा देता हूँ NACL है NACL टूटेगा तो क्या बनाएगा NACL negative बनाएगा बस इसी equation को देख करके लिखते हैं देखो NACL को इधर लिख दिया यह भाई साब यहां लिख दिया गई हाँ इसको भी कुछ इसी तरीके से लिखो क्या लिखा है AL2SO4 AL2SO4 थ्राइस अगर आप इसको तोड़ोगे तो क्या बनेगा देखो टू टाइम ऐल्मूनियम बस ऐल्मूनियम पे क्या होगा प्लस थ्री एंड सलफेट पे क्या होगा 2 negative SO4 2 negative बताये SO4 2 negative कितनी बार होगा तीन बार होगा तो ये तूटेगा तो ये ये बनाएगा अच्छा इस कंडिशन में ध्यान दीजिएगा इस कंडिशन में अगर limiting molar conductivity निकालना है न तो कुछ इस तरीके से लिखिए मेरे भाई देखिए देखिए कैसे लिखोगे लैम्डा नॉट ओफ ए एल टू SO4 थ्राइस एज एक्वल टू इसका molar conductivity limiting molar conductivity बराबर होगा 2 टाइम लैम्डा नॉट ओफ एलमूनियम प्लस 3 के सर ये 2 से मल्टिप्लाई क्यों किया अरे भाई जब हमारे पाद 2 एलमूनियम की आयन्स हैं तो दोनों आयन्स conduction सो करेंगे इसलिए हम इस तरीके से लिख रहे हैं और यहाँ पर अमरे पर 3 सल्फेट आयन है तो 3 सल्फेट आयन क्या करेंगे conductivity में participate करेंगे इस वज़ा से यहाँ पर आपको लिखना होगा प्लस 3 लेम्डा नौट आफ SO4 2 नेगेट इम बोले कोई समस्या है क्या नहीं होगी अब आजाएए आगे आगे क्या है for CS3COOH यहाँ पे भी कुछ खास कहानी नहीं है CS3COOH को अगर आप पानी में डाने और बहुत ज़्यादा dilution करा दे तो यह भाई साब भी तूट जाते हैं ठीक ठाक extend तक और तूट करके बनाते हैं H+, क्या इस तरीके से बनाते हैं H+, और अगर मैं कहूँ कि भाईया लिख दो इनके लिए lambda not of this CS3COOH तो भाईया लिखना आप क्या क्या लिखोगे बोलू lambda not of this CS3COOH N7 में लिखा जाएगा lambda not of H+, कितना आसान हैं अरे भाईया इतना आसान से चीज़ हैं बस कोरलाउसर लो क्या करता हैं किसी भी एलेक्ट्रोलाइट की molar conductivity को बताता है जो हाईयस्ट है जो लिमिटिंग है अच्छा अब आईए अगले पर सवाल करके ही बुद्धी खुलती है क्या लिखा है अब इन्होंने देना सुरू कर दिया values कुछ नहीं इससे आसान सवाल बनी नहीं सकता इसको तो जब हम बढ़ते थे हमें लगता था भगवान करे यही सवाल आई आपके साथ भी यहाँ होता होगा हम अक्सर एसस होते हैं यह वाला सवाल आता कितना मज़ा आजाता ठीक है तो यह उसी सवालों में से है जिसको बढ़ते हैं यह भगवान करे आजाए दो चीज जोडनी होती है और काम अपना बन जाता है क्योंकि सब लोग इसी बात के आदती होते हैं कम काम करें मज़े जादा आएं और आपके उमर में तो सबसे जादा ऐसे क्षाएं आती हैं अच्छा जी यहां के लिए अभी जो लिखा था एक बार लिख लेते हैं पहले लेमडा एम नॉट ओफ ए एल टू एस ओ फूर थ्राइस बोलो सही लिख रहाऊं क्या यास इस इक्वाल टू आप लिहो को टू टाइम लेमडा नॉट एलमूनियम प्लास थ्री फिर क्या लिख सकते हो प्लास थ्री लेमडा आभानो एम एस ओ फूर देखो मैं बार बार एम बूल रहा हूँ लेकिन लिखनी रहूं, आप चाओ लिखो नहीं लिखो वो मैटर आपके उपर है, यतना भी जरूरी नहीं है कि लिखना ही है, ठीक है थोड़ा आपको लिखके दिखा देता हूं, यहां पे, है ना, M लिखना जरूरी बहुत नहीं है, ठीक है, यह है हमारा, अब देखो क्या क्या यह दिया जा रहा है, बस मैं सीधा यहीं छाप दूँगा, ठीक है, अब क्या लिखा है, इसके लिए इन्होंने बोला ही इतना है, देखो क्या लिखा है, 858, 858 is equal to, देख लो भई है, इसकी जाब मैंने यह लिखा, और यह तो सबके लिए सेमी होगा, अब यह देखो 160, कितना 160, एक सलफेट आयन का, एक सलफेट आयन का यह आएगा, तो तीन के लिए आप मल्टिप्लाई करोगे, अच्छा, अब हमें निकालना क्या है, निश्ची रुप से दिख रहा है, हमें किसका निकालना है, अलमूनियम का निकालना, रे किसका निकालना होगा, अलमू करना है क्या करोगे इसको multiply करके इसमें से घटा देना दो से divide कर देना आपको answer मिल जाएगा नहीं कर पाओगे कैसी बाते कर रहे हो यार कर लेना यहाँ पर क्या लिखोगे 858 minus यहाँ पर आप क्या लिखोगे 480 लिखोगे क्या देख लो 480 लिखोगे minus में divide by 2 लिखोगे is equal to lambda not आप तो यार एक step आगे और पहुचा दिया है ना आप तो करी लोगे अच्छा अब आते हैं और थोड़ा सा आगे क्या है वहिया सवाल देखते हैं यह मैंने जानबुझ के सवाल लिया है इससे आप एक concept सीखोगे कि reaction के माध्यम से आप कैसे बताते हैं देखो वो सा और extend करें मजाएगा आईए क्या लिखा है लैमडा M not of acetic acid हमें calculate करना है हमें acetic acid का क्या निकालना है वहिया लैमडा M not निकालना है और हमें दिया किसका है अरे सरी तो बहुत फालतू-फालतू सी चीज़ दी गई है लिखा गया है यह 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 भला इससे कैसे निकालेंग बहुत ही आसान है देखो निकालना जिसका है ना उसको प्रोडक्साइड में लिख लो CS3COOH हमें इसका निकालना है अब हम यह बनाने की प्रक्रिया को समझेंगे simple सी बात है देखिएगा क्या होगा क्या क्या होगा यहां देखो होगा क्या यह आप salt लिखो CS3COOH यह आने के लिखा CS3COO negative यहां से हच प्लस ले लेगा CS3COOH और यह NA और CL मिलकर के साथ में NA CL बना देंगे अरे सर लगता है मुझे भी आ गया है इतना देखने के बाद तो मुझे भी समझ आ गया क्या लिखने वाले हुआ आप आगे आ गया ना यस जहाँ आप क्या लिखोगे इधर वाले के तो बराबर लेम्डा नोट ओफ CS3COOH प्लस लेम्डा नोट ओफ NA CL बहलो बाद का समर्थन पूरा है आईए आगे बढ़ जाते हैं आगे क्या भी है यह इसे चापना है कुछ नहीं है चापना भी नकल्ची प्राणी बरो यह क्या है 9191 प्लस इसका कितना ल लेम्डा नोट ओफ CS3COOH प्लस लेम्डा नोट ओफ NA CL क्या है यह रहा 1,2,6 अब यार इसको कैलुएट करके मैं तुम्हारी बेजती नहीं करूँगा ने कहोगे सबसे आसान आता तो आप कर लेते हूँ कठीन वाला कहते हूँ तुम कर लो ने भैया इसको भी तुम्ही न dissociation क्या degree of dissociation तो पहले हम concept पकड़ लेते समझने की कोशिस करना यह चीज हमने कहां पर सुनी हुई थी सुना हुआ है chemical equilibrium में degree of dissociation कुछ चीजे ऐसी होती है जो बैया किसी solvent में जाने के बाद पूरी तरह से नहीं तूटती जैसे की example के तौर पे लेलो acetic acid acetic acid को कम पानी में डालोगे तो यह बहुत ही बहुत ही कम जो है टूट पाता है मतलब इसको पानी के अंदर डालो तो बहुत ही कम टूटता है यह 100% टूट नहीं पाता यह completely इस तरीके से एक equilibrium रखता है क्या? एक equilibrium रखता है जैसे आप इस चीज को पानी में डालेंगे इन ions के बीच में और इन undissociated undissociated acid के बीच में एक equilibrium set हो जाता है undissociated मतलब क्या है जो टूटा नहीं है तो इस तरीके के acid का इस तरीके के ions के साथ क्या हो जाएगा equilibrium हो जाएगा और ऐसी होने की condition में ये दोनों भईया क्या करें गडबंदन करके पीछे भी आ सकते हैं और ये भाई साहब आगे भी आ सकते हैं तो इसी वज़ा से होता क्या है ये भाई साहब 100% dissociation so नहीं करते हैं 100% dissociation so नहीं करते जैसे समझना degree of dissociation का कि आखिरकर इसका dissociation कितना हुआ आप ही कह रहे हो कि 100 तो नहीं होगा तो कितना होगा उस चीज को निकालते हैं degree of dissociation alpha के माध्यम से बात समझ में आगी बात पकड में आगी यस सर अब यार देखो होता क्या मैं यहीं पे एक चीज़ समझाना चाहूँगा यहीं पे चीज़ समझाना चाहूँगा अगर मैं थोड़ा सा molar conductivity से relate करके यहां बोलूँ तो मैं क्या बोल सकता हूँ क्यार देखो जब volume कम होगा जब पानी कम होगा जब volume कम होगा ध्यान दीजेगा जब volume कम होगा तो हमने पढ़ा था किसके केस में strong electrolyte के केस में strong electrolyte यह सब जानते हो क्या strong electrolyte मतलब जैसे completely anionic part जिसके अंदर है जैसे anacian होगया इसको पानी के अंदर डालोगे तो यह करीब करीब 100% dissociation सोही कर देता है बट यह भाई साब 100% सोही नहीं करते हैं तो इनको क्या बोला जाता है इनको बोला जाता है weak electrolyte तो ऐसे electrolyte जो पानी में जाने के बाद 100% dissociation सोही करते हैं बलकि बहुत कम dissociation करते हैं अपना तो इसको क्या बोलते हैं weak electrolyte बोलते हैं यहाँ वाले condition में बहुत इसांदार चीज़ पढ़ा रहा हूँ confusion में मत रहे न यहाँ वाले condition में हम यह बोलते हैं कि volume के बढ़ाने से मतलब dilution के करने से हम पढ़ते हैं lambda m की value क्या होती है बढ़ जाती यह हम पढ़ते हैं और यहाँ पे reason क्या था यहाँ पे reason यह था कि यार volume जादा हो जाएगा तो यह na plus जो है cl negative से दूर चला जाएगा water की बीच में layers आ जाएगी तो इनके बीच में अच्छा force of attraction नहीं होगा तो यह जो reaction है वो reverse नहीं जाती है कभी यह reaction reverse जाती ही नहीं है कभी ठीक है भाई? यही पढ़ा था ना? यस लेकिन यहाँ की case में वो वाला logic इदम fit नहीं बैठने वाला है यहाँ का reason तो भाईया यह है कि यह भाई साब तो पूरा टूटते ही नहीं जब जब आपका अब आपका आप ऐसे मालो solvent कम था जब solvent कम था तो यह भाई साब तूटते ही नहीं है लेकिन होता क्या है जितना ज़ादा आप इसके अंदर solvent डालते जाएंगे जिसे पानी डालते जाएंगे जब इसके अंदर आप पानी डालेंगे तो भाईया यहाँ पर क्या होगा एक बहुत ही protective layers बनती जाएगी इसके किनारे किनारे water की लेयर बन जाएगी यहाँ पे भी लेयर बन जाएगी अब जैसे जैसे water की layers इस side बनती जाएंगी क्या होगा इनके reverse हो करके आने का chance करीब करीब कम ही हो जाएगा तो यह इसका मतलब क्या होगा अब ज्यादा dissociate हो रहे हैं तो इसका मतलब पता क्या हुआ अगर ये ज्यादा सुनिएगा आप ही बोल रहे हो कि यार जब इनका protection हो जाएगा ज्यादा पानी डालने की वज़ा से तो ये reverse नहीं आएंगे और reverse नहीं आएंगे मेरे भाईया तो अगर reverse नहीं आएंगे तो ये और ज्यादा dissociate होने लग गया ये चीज आगए बढ़ने लग गयी और आगे बढ़ने लग गयी मतलब इसका भाई साब का degree of dissociation ज्यादा होने लग गया ये ज्यादा जंदिल्दी तूट करके ये बढ़ना चाहेगा क्योंकि वो लगेगा उसको कि stable है पानी द्वारा कम से क मैं protected तो feel करूंगा इस वज़ा से भाग भाग के यह आगे जाएगा बासन में तो weak field और स्वारी weak field नहीं weak electrolyte के case में आपको यह बोलना होता है कि यहां पर degree of dissociation बढ़ जाता है तो भया molar conductivity बढ़ जाती है यहां simply बोलो कि volume के बढ़ने से बढ़ा है और यहां क्या बोलोगे degree of dissociation के बढ़ने से बढ़ता है super duper clear है मेरी समझ से तो बस इतनी सी line है यह अटा रहा हूं भाई मैं इसको note कर लिया करो तुरंत नहीं तो वीडियो को थोड़ा सा पीछे करोगे आपको आनन्दा आ जाएगा भया मैं अब इस चीज को हटा रहा हूं हटा रहा हूं आगे कुछ और सब्द पढ़ाने हैं सिखाने हैं ठीक है कि आकिर कर इस degree of dissociation को अपन कैसे निकाल पाएंगे उसको निकालने का तरीका देखे उसको निकालने का तरीका आपके सामने प्रस्तुत करता हो देखेगा वैसे यह लिख दिया मैंने for strong electrolyte strong electrolyte alpha की value 1 ह होती है मतलब कि यह 100% dissociation जो करता है 100% dissociation जो करता है 100% dissociation जो करता है कौन strong electrolyte जैसे कि आप क्या ले सकते हो ले लो example के तौर पे NACL या ले लो CACL2 जैसी कोई चीज़ लेकिन weak electrolyte के case में alpha की value हमेशा कम होती है 1 से weak electrolyte में कभी भी यह 100% टूटता ही नहीं है जितना टूटना चाहिए उससे बहुत ही कम ही टूटता रहता है जैसे कि आप ले लिजे cacetic acid cacetic acid cacetic acid super duper clear है क्या yes sir एकदम समझ में आ रहा है लग तो रहा यही है अच्छा जी अब अगली line पढ़िएगा यह line बस पढ़ लीजे समझा चुका हूं मैं समझा चुका हूं at higher concentration weak electrolyte have lower degree of dissociation obviously अगर concentration जादा है अभी मैंने क्या बताया अगर concentration जादा है तो degree of dissociation भी कम होगा लेकिन अगर तो इसमें पानी डालते जाओगे पानी डालते जाओगे तो यह जादा होके मतलब जादा तूटने लग जाएगा और पानी के डालने से देख लिख लेता हूं हो या on dilution on dilution in case of weak electrolyte alpha की value बढ़ती है और alpha की value अगर बढ़ेगी तो जादा ions मिलेंगे और अगर जादा ions मिलेंगे तो conductivity बढ़ेगी तो lambda m की value यहाँ पे बढ़ जाएगी तो dilution की वज़ा से alpha की value बढ़ेगी तो lambda m बढ़ जाएगा यह किस के लिए बोला जा रहा है यह weak electrolyte के लिए बोला जा रहा है confusion तो नहीं है मन में confusion तो नहीं है ना मन में देख लिए यह weak electrolyte के लिए मैंने line लिखी है आगे आईए आगे वाली line यह आप घर पे पढ़ेंगे आपको आराम से सब कुछ समझ में आ जाएगा मैंने पहले ही पढ़ा दिया सम्झा दिया है अच्छ is equal to lambda m divide by lambda m not किसी भी weak electrolyte का degree of dissociation निकालने के लिए आपको molar conductivity divide by limiting molar conductivity करना पड़ेगा यहाँ से जो value निकलेगी वो उस electrolyte का क्या होगी alpha होगी degree of dissociation होगी अच्छों क्या होता कभी कभी बच्चे भूल जाते हैं lambda m not को उपर लिख देते हैं या मत लिखना तो कि alpha की value हमें पता है कि एक से कम लानी है भाई weak electrolyte अरे alpha सब दही weak electrolyte के लिए होता है weak electrolyte ध्यान रखिएगा strong electrolyte में तो हमें पता है कि alpha 1 होता है alpha 1 होता है और alpha 1 होने का मतलब यह दोनों बरावर है फिर alpha 1 होने का मतलब बरावर है लेकिन कहां पर strong में लेकिन weak के के केस में क्या बोलोगे weak electrolyte LYT weak electrolyte के किस में alpha हमेशा एक से नीचे आएगा एक से नीचे आएगा तो ज्यादा value होगी ज्यादा value होगी उसको नीचे रहना पड़ेगा और हमें बता होता है यार lambda naught के value ज्यादा है इतनी बार बोल चुका हूँ कि अब तक दिमाग में चला ही गया होगा कोई समस्या नहीं हो रही होगी अब बढ़ जाओं क्या आगे बढ़ जाओं क्या भाई आगे question क्या दिया गया है देखिए भया क्या question दिया गया है यहाँ पर भया question में लिखा है calculate the degree of calculate the degree of dissociation of acetic acid at this given this निकाल ले जाओगे निकाल ले जाओगे या बता दूँ अले सर बताया जरूर करो भले हमारे लिए calculation छोड़ दिया करो यहाँ देखो लैमडा M की value दी गई है मेरे भया लैमडा M दिया गया है कितना आसान है यार अलपा इस उक्वाल टू लैमडा M divided by लैमडा M not आपको लैमडा M दिया गया है उपर वाली value दे दी गई है और इन नीचे वाली values से आपको क्या calculate करना है यह भया लैमडा M not calculate करना है कहानी खताम हो चुकी है कुछ नहीं है दिखिएगा CS3COOH जब टूटेगा तो यह बनाएगा CS3COO negative plus H plus इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह लैमडा M not of CS3COOH is equal to लैमडा M not of CS3COO negative plus लैमडा M not of H plus यही तो होगा आप दोनों को जोड़ दीजिए इन दोनों को जोड़ दीजिए भईया CS3COO negative में लिखा हुआ है यह 40.9 कितना 40.9 और यह लिखा है लैमडा not H plus भया यह यह यहाँ पे चाप लो 349.1 अच्छा इसको जोड़ लेना जोड़ लेना भई कितना आएगा जोड़ भईया कितना आया यह जोड़ोगे तो हो जाएगा 41 और 41 50 यहाँ पे कितना हो जाएगा भईया यह हो जाएगा 50 यह तो लग रहा है 390 आएगा यह भईया 390 आएगा है ना अरे यार यह 9.91 हो अब आपको यह मिल चुका है और कहां गया भाई साब यह गया यह तो रख दू यहां पर यार क्या लिखोगे 11.7 11.7 डिवाइड बाई यह भाई साब 390 जब आपको मिल जाएगा अलफा की value आप यहां पर calculate कर पाओगे कोई दिक्कत तो नहीं है आई अगले सवाल पर आजाते हैं अगले सवाल पर दर्शन कर लीजी एक बार क्या लिखा गया है लिखा गया है the conductivity of this smaller methanoic acid is this calculate its smaller conductivity and degree of dissociation अच्छा जी देखो भी आप क्या लिखा methanoic acid क्या होता है methanoic acid यह है जहां पर एक carbon हो और carboxyl acid हो यही हमारा methanoic acid है अब methanoic acid यह है टूटेगा एकदम वही वाली बात जो भी पुराना पढ़ा है पस उसी को दूसरे flavor मिला करके आपके सामने प्रस्तुत कर दिया गया है ठीक है भाई तो इसके लिए अगर conductivity of this is this अच्छा conductivity लिखा है इन्होंने लिखा है conductivity तो मैं यहां पर लिख देता हूँ conductivity मतलब हो गया कपा is equal to 5.25 into 10 की पावर माइनस 5 वह डेटा लिख लेना बड़ा जरूरी होता है है ना तो इसके बाद क्या हो जाएगा साइमन सेंटेमीटर इनवर्स तो यह हमने यहां से लिख लिख लिया बाकी मैं यहां से लिम्टिंग वैल्यू निकाल दे रहा हूं लिम्टिंग वैलू लिखो कि लेमडा एम मौट ऑफ एच सी डबल वो एच चु एक्वल तू एलिको गेना या यहां पर लिख लिख लोगे कम यह लिखुज़ नहीं तो कही चु़ज़न हो जाये ना धिमाल में लिख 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 सकते हिं क्या एक्डम डारेट नो लिखता हूं ठाइम डार्टल इलिख लिखता 50.5 plus H plus का तो भहिया 349.5 होगा ठीक अब इनको आप जोड़ोगे तो ये तो वही आ गया करीब करीब नहीं अब के बाद 400 आ रहा है ये जाएगा 350 50 जोड़के हो जाएगा 400 400 हो गया सही लिख रहा हूँ क्या मैं 400 इसके बाद क्या होगा S cm2 आयार and mole inverse बोलो बाठीक है हमने देखो क्या लिख दिया है ये लिख दिया है और के लिख दिया है अब हमें क्या निकालना है भी या हमें molarity भी तो दी गई थी ये रहा यार molarity आजाओ आजाओ भई ये तो बहुत ही आसान कर दिया है इन्होंने अब देखो क्या होगा सर गाना गाना तो अच्छे से गाओ क्या कर रहे हो अब हमें निकालना था molar conductivity मतलब जानते हो normal वाला molar conductivity limiting वाला तो हमने इधर निकाल दिया ये तो normal वाला कैसे निकालते हैं अरे कुछ नहीं सर कपा को 1000 से multiply करके divide कर दो M की value से ये रहा सारा कुछ हमाँ चाप देना चाप दो भईया चाप दो नहीं तो कपा ये है भईया 5.25 multiplied by 10 की power minus 5 10 की power minus 5 into 1000 into 1000 divide by M क्या है भईया ये 2.5 2.5 into 10 की power minus 4 अब कुछ करना ही नहीं है सब कामने पढ़ चुका lambda M को calculate करना ये lambda M not दिया हुआ है आपको alpha की value आराम से मिलेगी क्योंकि इन्होंने पूछा है भईया degree of dissociation तो alpha is equal to क्या लिखोगे lambda M लिखोगे उपर लीचे lambda M not लिखोगे तो यहां से जो value निकलेगी उसको ऊपर लिखना lambda M not मतलब इसको भईया नीचे लिख देना alpha की value यहां से calculate होकर कि आपको मिल जाएगी कोई दर्द, कोई परिशानी, कोई समस्या नहीं होगी आपको इलेक्ट्रोलिटिक से बारे में किसी भी chemical reaction को करवाने के लिए अगर हम बाहर से voltage लगा रहे हैं जबरदस्ती उस reaction को करवा रहे हैं इसका मतलब यह हुआ कि वो जो chemical reaction है वो non spontaneous reaction है अब non spontaneous reaction को thermodynamics में कैसे बोला जाएगा बोला जाएगा कि Gibbs free energy में जो change होगा वो positive होगा अगर Gibbs free energy के अंदर जो change है वो positive है तो जो e-cell की value होगी वो क्या आएगी negative आएगी इसका मतलब यह हुआ कि हमारे electrolytic cell के लिए जो e-cell होता है वो क्या होता है negative होता है battery को use करके electrolytic cell के अंदर जो यह reaction करवाई जाती है इसी चीज को हम electrolysis बोलते हैं इस process के अंदर हम cathode और anode को एक ही solution के अंदर क्या करते हैं dip कर देते हैं और उसको बाहर की एक battery से जोड़ देते हैं आगे हम electrolysis के बहुत सारी application देखेंगे लेकिन हम चलते हैं पहले यह समझें कि electrolysis की process को हम करवाते कैसे हैं अब हम electrolysis को बहुत बिस्तार से पढ़ना है बहुत अच्छे तरीके समय समझना है तो पहले देखते हैं इसका word meaning क्या है electro and lysis दो पार्ट इसका बनाते हैं electro का मतलब हो गया यहाँ पर electricity and lysis का यहाँ पर मतलब है to break apart किसको तोड़ने की यहाँ पर बात चल रही है electrolyte को तोड़ने की बात चल रही है वो आपका electrolyte जो है वो solution भी हो सकता है या molten state भी हो सकता है अब molten state के एक example को लेते हैं और आपको electrolysis के process को अच्छे से समझाते हैं इस electrolytic cell के अंदर हमने molten initial ले रखा है तो battery होगी तो एक तरफ positive terminal होगा तो दूसरी तरफ negative terminal होगा जिधर positive हम उसको क्या बोलेंगे anode और जिधर negative होगा उसको हम क्या बोलेंगे cathode अब एक बात समझेए जहाँ पर negative terminal होगा negative का मतलब है कि वहाँ पर electron number जादा है तो electron number जहाँ पर जादा है तो यह क्या करेगा positive charge को अपनी तरफ attract करेगा जो की molten state में present होगा तो molten state में क्या क्या present है na plus and cl negative तो positive कौन है na plus है तो वो na plus किस तरफ जाएगा cathode की तरफ जाएगा तो यह na plus क्या हाँ जाएगे cathode की तरफ और cathode उनको एक एक electron बांट देगा ठीक है अगर यह na plus जाएगा और वो एक electron पा जाएगा तो वो क्या बन जाएगा na solid बन जाएगा ठीक है और यह na solid इसके cathode के उपर क्या होगा चिपक जाएगा तो इस तरीके से cathode पर reduction का process भी हो रहा है क्योंकि हमने पहले से पढ़ रखा कि cathode पर हमेशा reduction होगा चाहे cell जो भी हो चाहे आप galvanic cell ले लो चाहे आप electrolytic cell लो हमेशा cathode पर reduction होगा ही तो यहाँ पर देखे reaction क्या होती है reduction की reaction होती है na plus क्या कर रहा है एक electron लेकर करके na solid बना दे रहा है अब हम बात करेंगे anode पर anode पर क्या होता है oxidation का process होता है oxidation देखे किसका हो रहा है यहाँ पर CL negative क्या करेगा इसके उपर जब जाएगा तो एक electron वो anode को दे देगा क्योंकि anode कैसा है positively charged है तो वो आसानी से electron receive कर लेगा और वो electron कहाँ flow करने लग जाएगे इस तरह flow करने लग जाएगे तो oxidation का process होगा anode पर जहाँ पर CL negative इसके उपर जाएगा और एक एक electron छोड़ देगा anode के उपर देखे क्या हो गया CL negative convert हो जाएगा half CL2 and one electron तो इस तरीके से CL negative जो है oxidize हो करके CL2 gas बना देता है इसका मतलब यहाँ से बाहर gas निकलता हुआ देखेगा तो reduction और oxidation की इस process को अगर हम मिला दें तो हमें एक redox reaction मिलेगी यह Na plus and CL negative मिलकर के क्या बना देगा NaCl melt हो जाएगा और यहाँ पर Na solid बना है और यहाँ पर CL2 का gas बन रहा है ठीक है यहाँ पर chlorine gas बाहर निकल रही है अगर मैं आपसे पूछूँ कि जो यह reaction दिया गया है जो यह redox reaction है यह spontaneous reaction है या non spontaneous reaction है तो आपका जबाब होना चाहिए non spontaneous reaction है क्योंकि हमने battery लगा करके जबरदस्ती इस reaction को करवाया है इसका मतलब यह अपने आपसे नहीं हो रहा होगा यह जबरदस्ती की वज़ा से बस हो गया अब खुछ सोचो कि हमारे पास अगर NaCl melt पड़ा हुआ है ठीक है तो क्या यह sodium में convert हो जाएगा क्या CL2 gas बन जाएगी अरे भाई अगर ऐसा हो पाता तो मानलो के कीचन से हमने नमक उठाया और उसको melt कर दिया तो क्या उस melt हुए salt से sodium बन जाएगा क्या वहाँ से chlorine gas के smell आनी सुरू हो जाएगी तो जबाब है नहीं इसका मतलब यह अगर अपने आप से नहीं हो सकता हम इसको जबरदस्ती करवा रहे हैं तो यह एक non spontaneous reaction है और मैं पता है कि electrolytic cell के अंदर एक non spontaneous reaction ही करवाई जाती है Electroplating का एक बहुत सांदार example है Silver spoon अगर हमें बनाना है जैसे मालीज हमारे पास कोई iron की spoon है और उसके उपर हमें silver की coating करनी है तो हम pure silver लेंगे उसका हम anode बना देंगे जो iron का spoon होगा उसको हम cathode बना देंगे ये बनाने के बाद same solution में हम लटका देंगे कि इसको anode और cathode को और उसको battery से connect कर देंगे जिस metal से coating करवानी है उस metal का salt solution लेंगे उसी का electrolyte बनाएंगे अब हम देखते हैं इसमें क्या होता है जब आप battery लगाते हो तो positive terminal जहां आपने लिख रखा है वहाँ पर क्या है एनोड है एनोड पर हमेशा क्या होता है oxidation हमेशा oxidation होता है एनोड पे तो वहाँ पर क्या होगा silver जो है silver plus बनाएगा silver को क्या बनाएगा silver plus और silver plus solution के अंदर आएगा तो वो जो silver plus solution के अंदर आया वो जाकर के deposit हो जाएगा कैथोड पे क्योंकि कैथोड इस समय कैसा है negatively charged है तो उसके पास electron है और ag plus को electron चाहिए तो वो कहा जाएगा negative के उपर जाकर के बैठ जाएगा तो इस तरीके से जो आपने iron का spoon लिया था उसके उपर ag जाकर के बैठ जाएगा है ठीक है इंपियोर्टी को दूर करके copper को अलग करने के लिए हम electrolysis का use करेंगे impurity को दूर करने के लिए हम impure copper से anode बनाते हैं pure copper से cathode बनाते हैं cathode और anode दोनों को एक ही solution के अंदर dip कर देते हैं cathode और anode को battery से connect कर देते हैं होता क्या है यह प्रोसस हमें समझना है, क्योंकि इंप्यॉर कॉपर से एनोड बना हुआ है, और एनोड पर क्योंकि हमेशा ऑक्सिडेशन होता है, तो जो कॉपर प्यॉर होगा, वो उस रॉड में से निकल करके कहां चला जाएगा, सॉलूशन के अंदर कॉपर 2 प्लस के फॉर्म में चला जाएगा, और जो आपका प्यॉर कॉपर का बना हुआ कैथोर्ड है, क्योंकि वो नेगटिबली चार्ज्ड है, तो उसके पास क्या होगा, इलेक्ट्रॉंस होंगे, तो इलेक्ट्रॉंस लेने के चक्कर में, कॉपर 2 प्लस क्या जाएगा, इलेक्ट्रॉंस के पास जाएगा, और वहीं सर्फेस पर निूट्रल हो जाएगा, तो जो आपका प्यॉर कॉपर का बना हुआ कैथोर्ड था, वो धीरे-धीरे मोटा होने लग जाता है, क्योंकि उस पर कॉपर आकर के डिपॉजिट होने लग जाएगा, और एनोड क्या हो जाएगा, डिजॉल होने लग जाएगा, तो पतला हो जाएगा, देखो, एनोड के अंदर जो प्यॉर कॉपर प्रजेंट था, वो cathode के pure copper पर जाकर के deposit हो गया तो इस तरीके से pure copper की quantity cathode पर बढ़ने लग जाती है और हमारा impure copper pure होने लग जाता है जो impurity है वो कहीं move नहीं कर पाएगी तो वो impurity anode के just नीचे पड़ी रहेगी उसी को हम anode mud या impurity बूल रहे होते हैं तो हम इस तरीके से एक impure copper से anode बना कर और pure copper का cathode बना कर हम copper को purify कर पाते हैं और इस process से copper की purity 99.9 प्लस बन जाती है अब हम electrolysis के एक बेहद important point पे पहुँच चुके हैं जो की है Faraday's law of electrolysis Faraday's law of electrolysis आप बोल सकते हैं कि electrolysis में एक क्रांती थी क्योंकि Faraday's law ने electrolysis के quantitative aspects को हमें समझाया आपके दिमाग में आयागा ये भारी-भारी सब्द क्या है quantitative aspects तो मैं आपको ऐसा समझा देता हूँ कि वहाँ पे उन्होंने quantity की बात की कि cathode के उपर कितना deposition होगा और ये बताया कि electrolysis के दोरान आप जितना current flow करते हो जितने time तक flow करते हो उसी हिसाब से हमें deposition मिलता है इस सारी कहानी को हम experiment से समझेंगे तो चलिए बात करते हैं कुछ experiment से जिस पर based Faraday के दो laws होंगे और वो दोनों laws हमें आसानी से समझ में आ जाएंगे तो चलिए experiment देख लेते हैं first experiment की बात करें तो उस experiment में हमने platinum के दो electrode लिये हैं और उसको ले जाके dip कर दिया nickel nitrate के electrolytic solution में platinum के electrode को connect कर दिया है हमने battery से एक तरफ positive terminal और एक तरफ negative terminal बन गए यहाँ पे जो negative terminal है उसको हम क्या बोलते हैं cathode बोल रहे होंगे और electrolyte के अंदर है वो कहा जाएगा negatively charged electrode के पास जाएगा तो nickel 2 प्लस जाएगा cathode के उपर और उससे electron मागेगा तो वहाँ पर nickel 2 प्लस दो electron लेगा और क्या बना देगा nickel solid बना देगा और यह nickel solid जो है platinum के electrode पर मतलब आपका जो cathode था उसके उपर जाकर के deposit हो जाएगा ऐसे बहुत सारे nickel क्या करेंगे जब तक current flow होते रहेंगे तब तक जाके cathode के उपर बैठते रहेंगे इस experiment के दोरान हम एक चीज़ देखते हैं कि अगर हमने current को बहुत कम रखा हुआ है और बहुत कम time तक current को flow कराया हुआ है तो जो nickel की quantity जो cathode के उपर जाकर के बैठती है वो बहुत ही कम होती है लेकिन अगर हम current की quantity बढ़ा दें और बहुत लंबे time तक उसको flow कराएं current को तो nickel जो जाकर deposit हो रहा था cathode पर उसकी बहुत quantity हमें मिलती है तो इसका मतलब हुआ कि अगर हम current को बढ़ा दें और क्या करें time को बढ़ा दें तो हमें W भी बढ़ता हुआ मिलेगा यहाँ पर मैंने W gram of nickel को consider किया हुआ है इस तरीके से हम यह बात कह सकते हैं कि nickel cathode के उपर उतना ही deposit होगा जितना की circuit के अंदर charge चलेगा और आपके battery ने वहाँ पर Q कूलम of charge दिया है तो W जो होगा वो Q के proportional होगा और इसी चीज़ को हम Faraday's first law कहते हैं अब हम Faraday के first law का statement देखेंगे जहाँ पर लिखा है the amount of chemical reaction which occur at any electrode during electrolysis by a current is proportional to the quantity of electricity passed through the electrolyte चाहे वो electrolyte कैसा हो solution हो या तो वो melt हो यहाँ पर कहने का यह मतलब है कि अगर हमने W gram of substance ले लिया और Q कूलम of the charge पास कर दिया तो W जो है Q के proportional हो जाएगा अब अगर W is proportional to Q है तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि W is equal to Z into Q जहाँ पर Z क्या है? proportionality constant है और Z की थोड़ा इज़द बढ़ाने के लिए उसका एक दूसरा नाम दिया गया है electrochemical equivalent क्या बोलते हैं? electrochemical equivalent तो इस तरीके से हमें एक formula मिल जाता है W is equal to Z into Q जहाँ पर W वो weight है जो जाके deposit होता है कैथोड के उपर Q वो charge है जो की flow होता है circuit के अंदर और Z जो है electrochemical equivalent है charge Q को हम I into T लिख सकते हैं जहाँ पर I current है और T जो है time है तो अगर हम formula में रखें तो क्या मिलेगा W is equal to Z I into T तो यह हमें एक formula मिल जाता है और इस formula में अगर हमें current के बारे में पता है time के बारे में पता है और Z के बारे में बता दिया गया है तो हम निश्चित रूप से वो weight निकाल सकते हैं जो जाके cathode के उपर deposit हो रहा है तो इस तरीके से हमें quantity के बारे में पता चल रहा है कि कितना metal जाकर के deposit होता है cathode के उपर by first law of faraday हम second experiment देखते हैं लेकिन second experiment पर जाएं उससे पहले हमें कुछ नए term से रूबरू होना होगा जैसी की equivalent weight equivalent weight को हमने redox chapter में 11th में ही पढ़ लिया था लेकिन मैं यहाँ पर जितनी जरूरत है उतना दुबारा बताऊंगा कि देखिए कि equivalent weight जो होता है वो atomic weight divide by valency factor होता है अब सरदर दिये कि यह valency factor क्या होता है तो अभी simply metal के लिए हम यह बोलेंगे कि एक metal ion जितना electron gain करता है वही electron का number उस metal के लिए valency factor होता है example के तोर पे आप यहाँ देख सकते हो कि zinc 2 प्लस अगर 2 electron लेता है तो zinc बना देता है अगर हमें मालो यहाँ पे equivalent weight निकालना है तो हम लिखेंगे equivalent weight is equal to atomic weight of zinc divide by 2 लिखेंगे 2 यहाँ पे हमने valency factor क्यों लिखा क्योंकि यहाँ zinc 2 प्लस 2 ही electron लेकर के neutral बन रहा है तो इस तरीके से equivalent weight of zinc कितना आ जाएगा 32.65 आ जाएगा similarly अगर हम ag plus की बात करें तो हम देखते हैं कि ag plus तो एक electron लेकर के ag बन जाता है इसका मतलब हुआ equivalent weight is equal to atomic weight of ag divide by 1 और हमें पता है कि atomic weight of ag कितना होता है 108 gram पर mole inverse होता है वो हम यहाँ पे put करेंगे तो हम equivalent weight of ag कितना मिलेगा 108 मिलेगा चलिए experiment वाला part देख लेते हैं इस experiment में हम दो electrolytic cell लेंगे पहले electrolytic cell में जो हमने electrolyte लिया हुआ है वो zinc SO4 है और दूसरे वाले में हमने ag NO3 as a electrolyte ले रखा है इन दोनो electrolytic cell को हम salt bridge के थूँ connect कर रहे हैं दोनो electrolytic cell को हमने एक series में connect कर दिया जब हम उसमें एक ही बैटरी लगाते हैं और दोनों को connect कर देते हैं इस तरीके से जो zinc वाला electrolytic cell है उसमें भी एक cathode और एक anode रहता है ag NO3 वाला जो electrolytic cell है उसमें भी एक cathode और दूसरा anode रहता है क्योंकि बैटरी हमने एक रखी है और हम series में इनको लगाए हुए है तो यहाँ पर जो current flow होगा वो दोनों के लिए same होगा मतलब बैटरी जो भी current चलाएगा वही current जिंक वाले compartment में जाएगा और वही current ag वाले compartment में भी जाएगा तो इस तरीके हम देख रहे हैं कि current i क्या है और अगर हमने current को t time तक flow कराया तो i into t से क्या आएगा charge तो दोनों में same charge flow होगा क्योंकि यहाँ पर charge q जो है वो same आ रहा है तो हम first law of ferrade लगा कर कि यह जरूर सोचेंगे कि जिंक के compartment में जिंक के cathode के उपर जितना जिंक जो है deposit होगा उतना ही agno3 के compartment में मेटल deposit हो रहे हैं दोनों के deposit की rate अलग होगी क्योंकि दोनों का character अलग है दोनों के metal के electron को accept करने की जो tendency है वो अलग अलग है इस तरीके से जिंक SO4 के अंदर जो जिंक deposit होगा उसका weight ag के deposit के weight के बराबर नहीं होगा तो क्या होगा तो क्या relation होगा इन दोनों के बीच में वो हम देख लेते हैं experiment के अंदर ये देखा जाता है कि जितना gram जिंक जो cathode के उपर deposit होता है वो proportional होता है equivalent weight of जिंक के और जितना gram ag जो है deposit होता है cathode of agno3 compartment में वो proportional होता है equivalent weight of ag के तो इस तरीके से हमें क्या मिलता है wzn is directly proportional to ezn ठीक है and second में क्या मिलता है w ag is directly proportional to e ag जहाँ पर e ag और ezn क्या बता रहे है equivalent weights of ag and zn बता रहे है अगर यहाँ पर इस तरीके से equivalent लिखा गया है तो हम उसको क्या लिख सकते है wzn divided by w ag is equal to ezn divided by e ag अगर हमें इन चारों में से तीन दे दिये जाएं तो हम चौथे चीज को आसानी से predict कर सकते हैं अभी जो हमने relation देखा वही फेराडे का second law कहलाता है तो चलिए देखते हैं फेराडे के second law के statement को statement दिया है the amount of the different substances liberated by the same quantity of electricity passing through the electrolytic solution are proportional to their chemical equivalent weights जहां पर w अगर हमने क्या ले लिया mass of substance deposited और e क्या लिया हुआ equivalent weight then w is directly proportional to e जिसको हम क्या लिखेंगे w1 by e1 is equal to w2 by e2 अभी जो आपने animation के माध्यम से सीखा है उसको और ज्यादा मैं थोड़ा सा clear करना चाहूंगा यहां पर यहां पर यहां पर हमने क्या लिया हुआ था यह negatively है तो बगल वाला positive होगा यह positive वाला दूसरे सब के negative के साथ connected होगा और यह भाई साब तो देख लो जबसे positive है तो यहां पर इस सब के लिए यहां के लिए आप बोलोगे इस compartment के लिए कि यह भाई साब क्या है यह भाई साब negatively charged है और यह भी हमारे negatively charged है अच्छा अच्छा जी इसके बाद क्या होगा देखे इसके बाद क्या होगा यहां पर यहां पर जो आपका negatively charged है वहीं और आकर के यह जिंक डिपॉजिट होगा जिंक यहां पर आकर इपहे फोगा देखेक गाउर देखेक़, यह क्या हो रहा है जिंक यहां पर आकर के डिपॉजिट हो रहा है और सिल Jacqueline Two양 आर हिसे Mr. लूपर रेडि ऊपर हो रहा है इस मैं इस वाले जो जिंक है जो आकर के deposit हुआ है मैं उसको मान रहा हूँ WZN मतलब weight of jink जो की यहाँ पर deposit हुआ है weight of jink जो की deposit हुआ यहाँ पर और यहाँ के लिए मैं बोलूँगा weight of AG जो की deposit हुआ है यहाँ पर ठीक है यह AG का हो गया और हमने देखो भया क्या लगाया हुआ है एक ही battery लगाई है और दोनों में same current flow करा रही है मतलब हमारा Q यहाँ पर same है मतलब charge same है I same है charge और I same है क्योंकि same time के लिए हम इसमें flow करा रहे है और अभी हमने एक चीज़ देखी कि जो यह weight होता है weight of जिंग जो की deposit हुआ यह proportional होता है equivalent weight of जिंग के यहाँ के लिए यहाँ के लिए हम लिखेंगे कि weight of AG is directly proportional to equivalent of AG जरूर लिख सकते हैं यस सर इसके बाद क्या करिए इन दोनों को अगर आप मिलाएंगे तो आपको क्या मिलेगा WZN मिलेगा WZN divide by लिख दीजिए WAG फिर मिलेगा is equal to WZN के बाद उपर क्या हो जाएगा इधर EZN और यहाँ पर क्या हो जाएगा वो है कि इस चीज को मैं उठा करके कहा ला रहा हूँ यहाँ ला रहा हूँ और यहाँ को उठा करके यहाँ ला रहा हूँ ऐसा तो करी सकते हैं आराम से इसको यहाँ लाईए उसको वहाँ ला दीजिए तो क्या हो जाएगा तो क्या हो जाएगा भी या हो जाएगा WZN divided by EZN is equal to WAG divided by EAG अच्छा इसको देखे कुछ याद आ रहा है कुछ याद आ रहा है weight divided by equivalent weight weight divided by equivalent weight equivalent weight अच्छा लगता है इसको हम number of equivalent बोल सकते क्या number of equivalent equivalent बोल सकते number of equivalence of Jink number of equivalence of Jink is equal to is equal to यहाँ पर क्या लिखोगे number of equivalent number of equivalence of of EG EG और Jink दोनों के number of equivalence क्या होंगे बराबर होंगे तो समझ में आगी बात यहाँ के पूरे कथा कहानी समय एक बात यह समझ में आई कि number of equivalence of Jink और number of equivalence of EG बराबर होंगे जब आप दोनों कमपार्टमेंट में same time तक current flow करेंगे और इस तरह के से series में जोड करके करेंगे सुपर डूपर क्लियर है यह सर क्लियर है कई बच्चों को यह नहीं समझ में आगा सर इसको number of equivalent कैसे बोल दिया यह बात लिए पची नहीं आचा जी हाँ यह बताइए number of moles क्या होता है formula बताइए number of moles is equal to weight divided by molecular weight यहाँ पर molecular weight है तब यहाँ होता number of moles यहाँ वाले में क्या होता है यह क्या है equivalent weight है तो equivalent weight के केस में होगा number of equivalent simple है ना relatable है समझ में भी आ रहा है तो एक line में बत बोल दो कि अगर इस तरीके से दो compartment को एक battery से जोडा जाए और इनको एक series में रख दिया जाए तो यहाँ पर यहाँ पर जो metal होगा जो deposit होगा उसका number of equivalent और यहाँ पर जो कोई भी metal deposit होगा उसका number of equivalent बराबर होगा I hope आपको इतनी बार समझ मैं यह हो अगले सवाल पर चलिए कूद पढ़ते हैं देखते हैं भी या क्या चीज है लिखा गया है कि a solution of copper sulfate is electrolyzed for 10 minutes with a current of 1.5 ampere तो देखते हैं भी या time t is equal to क्या लिखा 10 minute minute को आप second में कर लीजिए कैसे करेंगे 60 से multiply कर देंगे न भाई इसके लाम और क्या करेंगे भाई यहाँ पर क्या लिखेंगे second अच्छा लिखा करेंट कितना है 1.5 current i i is equal to 1.5 1.5 ampere यह भाई यह current है अच्छा जी what is the mass of the copper deposited at the cathode हमें क्या निकारना है mass of the copper deposited देखो copper sulfate का solution था उस sulfate के solution में क्या रहा होगा आप ऐसा समझे यहाँ पर copper two plus रहा होगा और यह two plus जाकर के deposit हो रहा होगा negatively charged electrode के उपर तो यहाँ पर क्या हो मिलेगा भी है यहाँ पर deposition मिलेगा copper का इसके उपर copper deposit होगा यहाँ पर copper deposit होगा और अगर हम बोलें अगर हम बोलें कि यहाँ पर जो mass है वो मालीजे mass m है तो बताईए यह mass m आप कैसे calculate करोगे अच्छा तो यहाँ के एक बार reaction लिखके देखो यहाँ पर एक बार reaction लिखके देखो क्या लिखोगे copper 2 प्लस जो है दो electron लेकर के copper बन रहा होगा बहुत ही simple way में समझाना चाहरा हूँ कुछ भी कठिना ही नहीं है copper 2 प्लस दो electron लेगा इस electrode से क्यों कि negatively charged है लेकर के अपने आपको क्या बना देगा भीया copper solid बना देगा यह copper solid बना देगा और यह क्या है एक कोस है अच्छा यह बात सर्फ पच रही लग रहा है कुछ कुछ अच्छा अब एक बार बताओ अगर मैं यह कहूँ अगर यह मैं कहूँ कि 1 mole 1 mole copper पाने के लिए 1 mole copper पाने के लिए हमें 2 mole of electron चाहिए तभी जो है copper 2 plus 2 mole को खाएगा और क्या बना देगा copper 1 mole बना देगा तो देखो भईया 1 mole of copper 1 mole of copper को पाने के लिए 1 mole of copper के deposition के लिए यहाँ पर deposit होगा 1 mole of copper के deposition के लिए हमें 2 mol किसका चाहिए 2 mol of electron चाहिए 2 mol of electron चाहिए अब मैं बताऊँ आपको तो आप तुरंट समझ जाएंगे कि भईया ये जो 2 mol of electron है ना इसके उपर कितना charge होगा? अरे 2 faraday का charge होगा कितनी का होगा? 2 faraday का charge होगा 2 faraday का charge होगा अरे भई, 1 faraday बराबर क्या होता है? 1 mol electron पर कितना charge है? बात पुनमारी है और यहाँ पर क्या बोला जा रहा है? कि अगर इसका हमें 1 mol deposit करवाना है तो हमें 2 mol electron चाहिए मतलब 2 faraday quantity का क्या चाहिए? हमें charge चाहिए तो यहाँ से हमें क्या पता चल रहा है? हमें पता चल रहा है कि 2 faraday या इसी को लिख लिजए 2 multiplied by 96500 coulomb यही होता है क्या? वह फैरaday के जाप यह लिख दिया तो इतना कुलम चार्ज जरूरत पड़ेगा जब आप 1 mol of copper को deposit करवाएंगे इसमें कोई दुख दर्द परेशानी तो नहीं है simple सी line ने simple सी भासा है अब हमें बस इतना बता देना है अब हमें बस इतना बता देना है कि अगर एक कुलम एक कुलम का चार्ज हम इसमें flow कराएंगे तो हमें कितना copper मिलेगा? तो आप लिखोगे 1 divided by 1 divided by this 2 multiplied by 96500 इतना mole of copper हमें मिलेगा एक कुलम से अगर मैं one mole of copper की जगा पर उसका atomic mass रख दूँ तो भाया gram में तो लिखा जा सकता है अरे ये भी नहीं आता क्या भाई साहब अरे यार copper के लिए अगर लिखा जाए कि उसका atomic mass कितना है उसको gram में आप लिखोगे तो क्या होता है वो actually जो आप atomic mass जो gram में लिखा जाता है वो होता है 1 mole copper का weight 1 mole copper का जो mass होता है वो उसका atomic mass होता है simple से line बोलूँ जो की होगा 63.5 ये क्या है 63.5 gram copper के अंदर 1 mole 1 mole copper के atoms present होंगे ये कहने का sense होता है atomic mass का तो यहाँ पर ये भी picture clear करती मैंने तो मैं क्या बोल रहा हूँ देखेगा super duper clear line कि वहाँ 1 कूलम से हमें कितना मिलेगा इतना gram copper मिलेगा क्योंकि mole को मैंने copper में लिख दिया अच्छा अरे sorry mole को मैंने gram में लिख दिया तो ये हमें मिलेगा कि 1 कूलम चार जब पास करोगे तो इतना gram को अपर deposit होगा सवाल में जाके ये चेक करो कितना कूलम दिया गया है तो q बराबर क्या होता है i into t मतलब हमें यहाँ से पहले q calculate करना चाहिए i into t ये देखो भई ये क्या होगा 1.5 multiplied by 600 1.5 by 600 ये हो जाएगा 900 कूलम देखलो भई इतनी बात पच रही है क्या एक बार देखो सवाल के हिसाब से इन्हों ने 10 मिनट तक 1.5 ampere की current flow कर आई थी इसका मतलब total charge कितना था कि वराबर it 1.5 multiplied 600 तो ये हो जाएगा भाई 900 कूलम चार्ज आपने पास कराया यार एक कूलम से इतना gram deposit होता है तो 900 से कितना होगा unity method लगा के बता रहा हूँ आसान सी बात है उससे concept की clarity बढ़ती है इस वज़ा से मैंने यही चीज योज की है तो यहाँ पर आप क्या करिए आप यहाँ पर आप multiply कर दीजे क्या लिखोगे 0.5 multiplied by 900 900 डिवाइड बाई देखिए 900 डिवाइड बाई आप लिखोगे 2 multiplied by 965 00 कूलम कूलम नहीं लिखेंगे यार कूलम तो इधर लिख रखा है इधर क्या लिखेंगे ग्राम लिखेंगे इधर क्या लिखेंगे ग्राम लिखेंगे तो इसको आप एक बार calculate करेंगे तो आपको value मिल जाएगी कि कितना आखिर कर copper यहाँ पर deposit हुआ जब आपने 1.5 ampere की current flow करी और कितने time तक करी है 600 second तक करी है तो यहाँ से आपको mass निकल जाएगा यह मेरे को यह concept बस clear करना था कि अगर आपको यह पता अच्छा आप शुरुवात कैसे करोगी यह बड़ा जानना जरूरी होता है शुरुवात हमेसा ऐसे सोचो कि तो कमारा copper 2 प्लस था वो कितने electron लेगा कि copper बन जाएगा दो electron लेगा अगर मेरे को एक mole copper को deposit करवाना है तो हमें दो mole electron चाहिए दो mole electron मतलब दो faraday का charge और दो faraday charge का मतलब हुआ 2 multiplied इतना जादा कूलम अच्छा इतने कूलम से एक mole copper deposit होगा मतलब कि 63.5 63.5 gram copper deposit होगा इतने से तो भया एक कूलम से कितना होगा इतना होगा तो भया जो दिया गया है उसको यहाँ पर रख दोगे तो आपको total gram पता चल जाएगा जो कि deposit होगा यह जानना बड़ा जरूरी था इसलिए यह सवाल करवाया गया है अच्छा जी अब आजाते हैं आगे आगे क्या है भया how many electrons flows through a metallic wire if current of 0.5 is passed for 2 hours दो घंटे तक अब की बार हमने पास करा है ओ भई इसमें क्या ही है इसमें क्या ही अभी जो बताया उसका एक छोटा सा पार्ट दे दिया इन्होंने ठीक है भई यहाँ पर actually ampere है यह ampere है तो 0.5 ampere multiplied by 2 hours है ना 2 multiply 60 multiply 60 सर यह क्या कर रहे हो अरे यार इसको second में बदल रहा हूँ यार hours को second में करना है तो पहले minute बाद में second कर लेना तो यह हो जाएगा तो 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 क्या हो जाएगा यहाँ पर यह आपको क्या मिलेगा यह charge q मिलेगा और charge q कितना मिलेगा multiply करके देखिए ये हो जायता है 36 और ये जुड़के 1 तो ये हो जायगा 3600 कूलम एक बार देख लिजे क्या आपको इतना समझ में आ रहा है कि ये कूलम कहां से आया है हमने क्या किया multiply क्या किया i को t से multiply कर दिया तो हमें q मिल जायेगा तो मिल भी रखा है यार अच्छा जी तो ये कहना कहा चाहर है how many electrons flow अब ये हमें पता करना कितने electrons flow हुए थे तो कितने electrons flow हुए तो कैसे पता चलेगा कैसे पता चलता है q बराबर n into e q बराबर n into e हमें q की value पता है 3600 0 n हमें निकालना है e पर कितना charge होता 1.6 into 10 की power minus 19 coulomb है ना simply बोले तो ये लिख दोगे तो n is equal to क्या हो जाएगा n is equal to क्या हो जाएगा तो ये हो जाएगा divide by 1.6 into 10 की power minus 19 coulomb ये देखो मैंने ऐसे formula लगा दिया वैसे formula कोई जरूरत नहीं है कोई जरूरत ही नहीं है क्या बात कर रहे हो sir 1.6 into 10 की power minus 19 coulomb एक electron के पास है एक electron के पास इतना charge होता है तो बताए एक coulomb कितना होगा एक coulomb बराबर कितने electron निकल के आएगे तो ये इतनी होगे 1.6 into 10 की power minus 19 अब मैं कहता हूँ हमारे पास दिया हुआ है 3.6 double 0 इतने coulomb से के अंदर मालो कितने electron का charge associated होगा तो आप क्या करोगे 3.6 double 0 यहाँ पर लिखोगे coulomb 1.6 into 10 की power minus 19 coulomb यहाँ से आपको जबाब मिल जागा यही चीज मैंने यहाँ लिख दिये पर थोड़ा सा और practice करा देता हूँ ता कि आपका दिमाग खुला रहे which reaction occur at anode and y आपको बताना है कौन सी reaction अच्छा बताया है पहले कि इसका जबाब देने में हमें second भर लगेगा देखो भया अनोड पर होगा oxidation oxidation को तभी favor करा जाएगा जब srp value होगी minimum सबसे कम srp value जिसकी होगी वही oxidation करवा पाएगा वही पर oxidation हो पाएगा और वो anode होगा बत देख लो ये भाई साब को देख लो इनका e naught value कम है ये तो जादा है जिसका e naught जादा होता है वो भाई साब क्या होते है cathode होते srp value के जादा होने का क्या मतलब है srp value के जादा होने का मतलब क्या है कि भाईया वो reduction को favor करता है अगर वो reduction को favor करता है तो निचे दुरूद से cathode होगा तो उपर वाला cathode बनना पसंद करेगा और नीचे वाला anode बनना पसंद करेगा अगर आपने इनको कपल कर दिया साथ रखा है तो I hope आपको बात समझ में आ गई हो कि यहाँ पर यह second वाली चीज सही होगी कि यहाँ पर anode यह भाई साफ बनना चाहेंगे क्योंकि इनका enode value कम है मज़दार सांदार सवाल था ना यह तो देखो भई मेरा मन नहीं है इसको बताने का इस्तना आसाने है How many electricity in terms of the Faradis is required to produce 20 gram of calcium from molten CaCl2 Actually क्या है? Actually क्या है? I'll tell you, something like this Okay, I'm not making another one Just here, I'll just explain one more Look, this is what molten CaCl2 को हमने इसके अंदर डाला और इसके हमने क्या सुरू करी? Electrolysis सुरू करी तो जो negatively charged होगा उसके ओपर calcium 2 plus जाकर की बैठेगा अब वो कह रहा है कि मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि तुम्हें 20 gram deposit करवाना है वो अपने तरफ से बता रहा है सवाल में ही कि यहाँ पर जो deposition होगा calcium का वो deposition होगा 20 gram का तो बताईए तो बताईए वहाँ पर कितनी electricity how much electricity in terms of faraday मतलब आपको charge बताना है charge बताना है बट faraday के माध्यम से बताना है क्या ही है इसमें देखो calcium 2 plus क्या कर रहा है दो electron को ले करके अपने आपको neutralize कर रहा है और calcium solid बना रहा है बोलो ये बात हो रही है क्या बोलो भाई ये बात हो रही है क्या एकदम हो रही है एकदम से हो रही भाई तो क्या बोलेंगे हम हम ये बोलेंगे कि अगर हमें one mole अगर हमें one mole calcium लाना है one mole calcium यहाँ पर deposit करना है या हम ये बोले कि 40 gram of calcium हमें अगर deposit करना है तो हमें भाईया 2 mol electron की जरूरत पड़ेगी और 2 mol electron का मतलब होता है 2 ferrati क्या 2 ferrati कितना simple है भाई अरे ये बोल रहा कि हमें 1 mol calcium लाना है deposit करवाना है अब 1 mol calcium को लिखते है 40 gram of calcium कैसे ये कैसे पता चला अरे atomic mass of calcium is 40 gram ठीक है भाई तो यहां पे 1 mol calcium का वेट कितना होगा 40 gram होगा है ना भाई अच्छा तो जब यार कितना आसान है भाई ये कि 40 gram calcium 2 ferrati से मिलता है तो एक एक gram calcium मिलेगा हम को 2 by इतने से तो बताईए बताईए हमें कितना दिया है 200 20 20 gram of calcium से मिलेगा 20 multiply 2 divide by यहां पर 1 ferrati charge की जरूरत पढ़ेगी तो एक ferrati का charge पास करके आप जो है मेरे भाईया 20 gram of calcium को deposit करा सकते हो molten CACl2 C I hope आपको मजाया होगा आनन्द आया होगा इस chapter को पढ़के मिलते हैं आपको अगली वीडियो में तक तक के लिए खुश रहिए प्रसंद रहिए बाकी जो chapter से वो भी आने वाले हैं वो भी सांदार मज़ेदार जिन्दा बाद होंगे मिलते हैं बाई बाई टेक केल